जरूरी सूचना है आप सभी स्टूडेंट्स के लिए, study for civil services का Android app Google Play Store में आ चुका है, उसको प्लीज तुरंत इंस्टॉल कर लीजिए। और अगर आप study for civil services के सिर्फ ऐप से कोई भी कोर्स, कोई भी पीडीएफ परचेस करते हैं तो उसमें अप्लाई कूपन अगर आप Gyan sir जो है आप उसमें अप्लाई करते हैं, ये कूपन कोड है, तो उसमें 20% फीस तुरंत माफ हो जाएगी, मतलब 20% डिस्काउंट तुरंत उसमें लग जाएगा। Gyan sir लिखना है, normally Gyan sir, small letter में है सब कुछ, कोई स्पेस नहीं, कोई कॉलम नहीं, सिर्फ Gyan sir, G Y A N S I R. इस तरह से अगर कूपन कोड लगाते हैं आप ऐप में बाई करने से पहले जो अप्लाई कूपन वाले में आता है, तो 20% का डिस्काउंट तुरंत मिलेगा। वीडियो देखिए। इस वाले वीडियो में पिछले 6 महीने का यूपी का, उत्तर प्रदेश का जितना करंट अफेयर सभी एग्जाम्स के लिए जरूरी है, सिर्फ उतना ही लिया गया है।
सबसे पहले अगर हम अवार्ड्स एंड ऑनर्स के बारे में बात करें तो ministry of social justice and empowerment के द्वारा अवार्ड्स दिए गए थे प्रेसिडेंट द्रौपदी मुर्मू के हाथों। National awards for the empowerment of person with disabilities, यानी दिव्यांगजन सशक्तिकरण के क्षेत्र में करीब मैंने बताया था 40 पुरस्कार दिए गए थे अलग अलग श्रेणियों में। तो उत्तर प्रदेश से तेजवीर को, गौतम बुद्ध नगर से जो है अभिनव चौधरी को और दिव्यांग डेवलपमेंट सोसाइटी जो कानपुर से है, इन, अ, मतलब इस ऑर्गेनाइजेशन को दो व्यक्तियों को सम्मानित किया गया है। गौतम बुद्ध नगर के तेजवीर सिंह को सम्मानित किया गया है इसमें श्रेष्ठ दिव्यांग जन की श्रेणी में, और, अ, गाजियाबाद के अभिनव चौधरी को कला और संस्कृति और समाज सेवा के क्षेत्र में उत्कृष्ट कार्य करने के लिए, अ, कानपुर स्थित एक एनजीओ है दिव्यांग डेवलपमेंट सोसाइटी, इसके द्वारा दी-, किए गए कार्यों को, अ, मान्यता देने के लिए पु-, पुनर्वास पेशेवरों के विकास में कार्यरत, अ, सर्वश्रेष्ठ संगठन की कैटेगरी में दिव्यांगजनों को सशक्त बनाने के लिए पुरस्कार ये दिया गया सामाजिक न्याय एवं अधिकारिता मंत्रालय के तत्वाधान में। तो ये इंपॉर्टेंट अवार्ड था, बस यही एक था। इसके बाद आ जाते हैं हम लोग डिफेंस सेक्शन पे। अयोध्या में डिफेंस सेक्टर एक्सपेंड करना चाहती है उत्तर प्रदेश सरकार। ब्रिटेन की एक कंपनी है जिसका नाम है, अ, ट्रफलगर स्क्वायर कैपिटल। उत्तर प्रदेश के अयोध्या में डिफेंस निर्माण की इकाइयाँ लगाने के लिए यहाँ पे स-, बातचीत चल रही है। 75,000 करोड़ रुपए का निवेश, निवेश यहाँ पे आ सकता है, ठीक है। तो जब आएगा तो हम इसको फाइनलाइज करेंगे, लेकिन अभी जो है ये आपको पता होना चाहिए कि अयोध्या में डिफेंस सेक्टर को एक्सपेंड करने को लेकर विचार किया जा रहा है। स्पोर्ट्स इवेंट्स में अगर हम दिसंबर में देखें तो उत्तर प्रदेश रूरल स्पोर्ट्स लीग, इसका आयोजन कहाँ पे हुआ था? गोरखपुर में इसका शुभारंभ किया गया था, ठीक है। कहाँ पे? गोरखपुर में। उत्तर प्रदेश में लास्ट ईयर अगर आपको याद हो, one district one sports scheme यहाँ पे शुरू की गई थी और एक कुछ डिस्ट्रिक्ट्स के कुछ स्पेशल स्पोर्ट्स यहाँ पे नामित किए गए थे जिनको प्रमोट करना था। तो किस जिले के लिए कौन सा स्पोर्ट्स है थोड़ा सा आपको जरूर, अ, देखना चाहिए। जैसे रेसलिंग के लिए कई सारे जिले हैं, एथलेटिक्स के लिए भी कई सारे जिले हैं, लेकिन कुछ स्पोर्ट्स ऐसे हैं जो एक जिले में एक ही जिनको, अ, असाइन किया गया है। जैसे पीलीभीत स्विमिंग के लिए, फुटबॉल के लिए हाथरस, और आर्चरी के लिए सोनभद्र ललितपुर, बॉक्सिंग के लिए बिल-, बुलंदशहर कुशीनगर, वेट लिफ्टिंग के लिए मिर्जापुर बिजनौर, टेबल टेनिस के लिए आगरा और कानपुर, बैडमिंटन के लिए अलीगढ़ गौतम बुद्ध नगर, शूटिंग के लिए बांदा और कबड्डी के लिए कन्नौज प्रयागराज, अ, मतलब कबड्डी के लिए कन्नौज और लॉन टेनिस के लिए प्रयागराज। तो ये आप ध्यान रखिएगा, खासकर जो जिस मतलब जिले में एक ही या दो स्पोर्ट्स आए हैं उसके बारे में जरूर ध्यान रखिएगा। मैचिंग में लगाने को आने की संभावना बन रही है कि एक तरफ जिला दिया होगा और एक तरफ उस जिले का स्पोर्ट जिसको असाइन किया गया वन डिस्ट्रिक्ट वन स्पोर्ट योजना के तहत।
अभी एमपीपीएससी का एग्जाम हुआ था आपका 17 दिसंबर 2023 को, उसमें पूछा मध्य प्रदेश राजनीति और योजना आयोग रिपोर्ट 2023 के अनुसार मध्य प्रदेश के किस जिले में बहुआयामी निर्धनता में सर्वाधिक सुधार देखा गया था। जब मैंने इस पर ज़्यादा रिसर्च की तो देखा कि उनके नीति आयोग या योजना आयोग ने कुछ भी एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी नहीं किया है। नीति आयोग का जो एमपीआई यानी मल्टी डायमेंशनल पॉवर्टी इंडेक्स जो आया था जुलाई मंथ में, उसी का डेटा इसे, उसी का डेटा लेकर के इसमें पूछा है सर्वाधिक कमी कहाँ पर दर्ज की गई, क्योंकि मल्टी डायमेंशनल पॉवर्टी इंडेक्स में ही इतना डिटेल डेटा हर राज्य और हर जिले का आया है। ठीक है, तो इसी हिसाब से हम उत्तर प्रदेश का भी थोड़ा सा देखने की कोशिश करते हैं कि उत्तर प्रदेश के किस जिले ने बहुआयामी गरीबी में सर्वाधिक सुधार किया है। तो नीति आयोग की रिपोर्ट है, उसी की पीडीएफ है एमपीआई प्रोग्रेस रिव्यू की। इसमें सारे राज्यों का इन्होंने दिया है कि एन एफ एच एस फोर की अवधि जो है 2015-16 और 2019 से 21 की, N F H S five की तो कितना यहाँ पे सुधार हुआ है और किस जिले में। अगर पूछे कि सर्वाधिक सुधार कहाँ पे देखने को मिल रहा है, सर्वाधिक सुधार इस तरीके से इन्होंने देखा है कि जो परसेंटेज ऑफ पॉपुलेशन जो मल्टी डायमेंशनली पुअर थी उसमें घटोतरी कितनी हुई है इन चार वर्षों में। तो सर्वाधिक घटोतरी यानी कि minus two minus twenty nine point six four people या percentage of multi dimensional poor कम हुए हैं महाराजगंज में। तो महाराजगंज में सर्वाधिक गरीबी कम हुई है, फिर गोंडा में, फिर बलरामपुर में, फिर कौशाम्बी में, फिर खीरी में, ठीक है, फिर श्रावस्ती में। तो इस तरीके से क्रम भी एक बार थोड़ा सा ध्यान रखिएगा। मान लीजिए क्रम से लगाने को आ जाए कि आप क्रम से लगाइए मल्टी डायमेंशनल पॉवर्टी इंडेक्स नीति आयोग की रिपोर्ट के हिसाब से कि सर्वाधिक कहाँ पे कम हुई है, फिर बाद में कहाँ, फिर बाद में, तो महाराजगंज पहले, फिर गोंडा, फिर बलरामपुर, बलरामपुर और फिर यहाँ पे कौशाम्बी और खीरी, इस तरीके से आप क्रम ध्यान रखिएगा। और सर्वाधिक कम कमी कहाँ पे देखी गई, ऑब्वियसली गौतम बुद्ध नगर में, क्योंकि इतनी ज़्यादा मल्टी डायमेंशनल पॉवर्टी वहाँ थी ही नहीं पहले से, ठीक है। अगर उत्तर प्रदेश में ये क्वेश्चन आ जाता है तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, महाराजगंज। महाराजगंज के बाद यहाँ पे सबसे कम गरीबी हुई है गोंडा में, और फिर यहाँ पे जैसे हमने बताया क्रम से। समिट्स इंपॉर्टेंट कॉन्फ्रेंसेस पे तो काशी तमिल संगमम का दूसरा चरण ये वाराणसी में हुआ, और पिछले साल 2022 के दिसंबर में भी वाराणसी में हुआ था पहला चरण, ये ध्यान रखिएगा, पहला चरण भी वाराणसी में हुआ था, ध्यान रखना है। और 1400 लोगों को सात समूह में इसमें बांटा गया और सातों समूह का नाम एक पवित्र नदी के नाम पर रखा गया, जैसे गंगा, यमुना, सरस्वती, सिंधु, नर्मदा, गोदावरी, कावेरी। और प्रधानमंत्री जी ने जो भाषण दिया था उसका अनुवाद किया गया था तमिल में एआई टूल भाषणी से। कार्यान्वयन एजेंसी दो है इसमें, आईआईटी मद्रास है और बीएचयू जो वाराणसी है वहाँ, वो है उत्तर प्रदेश की। नोडल मंत्रालय है शिक्षा मंत्रालय। आगे हम लोग बढ़ेंगे। वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम की मीटिंग में इनवाइट किया गया है मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ जी को, वो जब पार्टिसिपेट करेंगे 2024 में तो उत्तर प्रदेश से वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम में पार्टिसिपेट करने वाले पहले मुख्यमंत्री बन जाएंगे। बायो नेचर कॉन या बायो नेचर कॉन्फ्रेंस का आयोजन हुआ था गोरखपुर में। महायोगी गोरखनाथ विश्वविद्यालय में तीन दिवसीय राष्ट्रीय संगोष्ठी हुई थी बायो नेचर कॉन या बायो नेचर कॉन्फ्रेंस। इनमें यहाँ पर दो पुस्तकों का विमोचन भी किया गया था, प्राचीन भारत के राज्य कर्मचारी और नाथपंथ वर्तमान उपादेयता का ऐतिहासिक परिप्रेक्ष्य।
आ जाएंगे रैंक्स रिपोर्ट्स इंडेक्स पे। एस्पिरेशनल ब्लॉक प्रोग्राम जो अभी हाल में शुरू किया गया 2023 में, इसकी पहली डेल्टा रैंकिंग आ गई है। एस्पिरेशनल डिस्ट्रिक्ट प्रोग्राम ये कब शुरू किया गया था? एस्पिरेशनल डिस्ट्रिक्ट प्रोग्राम ये शुरू किया गया था 2018 जनवरी में। एस्पिरेशनल ब्लॉक प्रोग्राम में रैंकिंग में शीर्ष ब्लॉक जिसको नाम दिया गया कुमरम भीम ब्लॉक तमिलनाडु से पहला, कौशाम्बी ब्लॉक जो है उत्तर प्रदेश से, इसको ओवरऑल इंडिया में सेकंड स्थान पर रखा गया, ठीक है। तो एस्पिरेशनल ब्लॉक की रैंकिंग जोन वाइज आई है, तो जोन टू जिसमें उत्तर भारतीय राज्य शामिल है, उत्तर प्रदेश के बस्ती जिले के हरैया ब्लॉक ने पहला और गाजीपुर जिले के विरनो ब्लॉक ने दूसरा स्थान प्राप्त किया है जोन टू में। अगर बात करें, अगर हम ओवरऑल इंडिया की बात करें तो ओवरऑल इंडिया में कौशाम्बी का ब्लॉक जो है ये सेकंड पे आता है। ओवरऑल वाली रैंकिंग ही यहाँ पे मेजर ध्यान रखिएगा, जोन वाइज रैंकिंग पूछे जाने की संभावना कम है। एनसीआरबी ने भी एक रिकॉर्ड जारी की है, जैसे कई रिकॉर्ड्स आते रहते हैं एनसीआरबी के कि किस तरीके के अपराधों में कौन सा राज्य नंबर किस नंबर पे है। तो उत्तर प्रदेश पिछले तीन वर्षों में अपहरण और अपावर्तन यानी कि जबरन बंधक बनाने की या फिर भगा ले जाने की जो घटनाएं हैं उसमें वृद्धि दर्ज हुई है, ठीक है। तो इसमें क्या है, इस डेटा का कहीं प्रीलिम्स में नहीं काम पड़ेगा, लेकिन अब लॉ एंड ऑर्डर के बारे में उत्तर प्रदेश में लिखेंगे तो उस, ये आप आंकड़े मेंशन कर सकते हैं। उत्तर प्रदेश के बारे में एक बात तो तय है कि जैसे यहाँ पे कई सारे आंकड़े आएंगे आपको कि क्राइम सुलझाए जा रहे हैं, कन्विक्ट किया जा रहा है लोगों को, लेकिन उतने ही अपराध भी हो रहे हैं। तो इसका एक बड़ा कारण है उत्तर प्रदेश की जनसंख्या। आ जाएंगे हम लोग एमसीक्यू सेक्शन पे। एमसीक्यू सेक्शन पे आ जाएंगे। एमसीक्यू सबसे पहला है दो स्टेटमेंट वाला। इसमें कहा गया है कि सुहाग नगरी कहे जाने वाले फिरोजाबाद का नाम बदल करके चंद्रनगर किए जाने के लिए म्यूनिसिपल कॉर्पोरेशन की एग्जीक्यूटिव मीटिंग में प्रस्ताव पारित कर दिया गया है। तो फिरोजाबाद को अपने कांच की चूड़ी के उद्योग के कारण और किस नाम से जानते हैं? सुहाग नगरी, ठीक है। ये आ चुका है कई बार यूपी ट्रिपल एस सी के एग्जाम्स में। सेकंड स्टेटमेंट इसकी ज्योग्राफी से एसोसिएटेड कि Firozabad is situated on the bank of river Yamuna. दोनों ही स्टेटमेंट यहाँ पे सही हो रहे हैं, हमारा आंसर हो जाएगा इसमें C, both one and two correct, C. अगला सवाल है कि उत्तर प्रदेश के किस जिले के अंतर्गत एक अभियान चलाया गया था जिसमें 10 वर्षीय छात्रा वैष्णवी मिश्रा को ट्रैफिक इंस्पेक्टर एक दिन के लिए बनाया गया था। तो कई सारे ऐसे इनिशिएटिव आपने देखा होगा जिसमें स्टूडेंट बच्चों को एक दिन का ऑफिसर बनाते हैं और उनकी राय जानने की कोशिश करते हैं। तो ये इनिशिएटिव लिया गया था गोंडा डिस्ट्रिक्ट में, ऑप्शन नंबर बी गोंडा। तो उत्तर प्रदेश अंतर्देशीय जलमार्ग प्राधिकरण विधेयक 2023 के बारे में क्या सही? 9 नवंबर 2023 को विधानमंडल से पारित किए जाने के संबंधित प्रस्ताव को अनुमोदित किया गया। और फाइनली ये एक्ट कब बना, ये बहुत जरूरी है। फाइनली ये एक्ट बना था 7 दिसंबर 2023 को, राज्यपाल ने संस्तुति दी थी और इस तरीके से उत्तर प्रदेश अंतर्देशीय जलमार्ग प्राधिकरण अधिनियम बन गया। उत्तर प्रदेश के सरकारी गजट में छपा था कि उत्तर प्रदेश अंतर्देशीय जलमार्ग प्राधिकरण अधिनियम को अनुमोदित किया गया था, या फिर इसमें जो है 7 दिसंबर 2023 को ये एक्ट या ये बिल फाइनली एक्ट में परिवर्तित हुआ, क्योंकि गवर्नर ने इसी तारीख को अपना एसेंट या फिर अनुमति दी थी, ठीक है। और इसमें ये कहा गया है कि ये कब से लागू होगा उत्तर प्रदेश में, जब अधिनियमित किया जाए या फिर जब सूचना प्रकाशित की जाए राज्य सरकार के द्वारा। इस अधिनियम की धारा 3 में कहा गया कि राज्य सरकार सरकारी गजट में अधिसूचना द्वारा अधिनियम के प्रयोजन हेतु एक प्राधिकरण का गठन करेगी जिसे उत्तर प्रदेश अंतर्देशीय जलमार्ग प्राधिकरण कहा जाएगा। और इसमें कहा गया कि मुख्यमंत्री द्वारा नियुक्त या नाम निर्दिष्ट कोई विशेषज्ञ इसका अध्यक्ष बन, बनेगा।
25 दिसंबर 2023 को गुड गवर्नेंस डे के दिन उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी जी ने किन दो शहरों के बीच राज्य की पहली अंतर जिला हेलीकॉप्टर सर्विस शुरू की थी? तो आगरा ज़िले के बटेश्वर से मथुरा ज़िले के गोवर्धन तक ये इंटर state या इंटर डिस्ट्रिक्ट हेलीकॉप्टर सर्विस ये शुरू की गई थी। मतलब दो जिलों के बीच पहली बार उत्तर प्रदेश में हेलीकॉप्टर सर्विस शुरू की गई, आगरा से मथुरा के बीच, ऑप्शन नंबर ए। तेईस दिसंबर 2023 को उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ जी ने मुरादाबाद के बिलारी में पूर्व प्रधानमंत्री चौधरी चरण सिंह की जयंती पर उनकी इक्यावन फीट ऊँची प्रतिमा का अनावरण किया। आ, सही है। फिर अविनाश वरुण नामक स्टूडेंट जो है Institute of Technology and Management Gorakhpur के, इन्होंने green land mine alarm device बनाई है, जिससे कि एनिमल से क्रॉप को प्रोटेक्ट किया जा सके, जानवरों से फ़सलों की सुरक्षा के लिए। तो दोनों स्टेटमेंट सही है। हमसे पूछा है इनकरेक्ट कौन सा है, तो इनकरेक्ट कोई नहीं है, हमारा आंसर हो जाएगा neither one nor two, option number D. I S Durga Shankar Mishra जो उत्तर प्रदेश के मुख्य सचिव हैं यानी चीफ सेक्रेटरी हैं, इनको कितने ड्यूरेशन का सर्विस एक्सटेंशन दिया गया है? तो सर्विस एक्सटेंशन इनका अप्रूव किया गया है छः महीने के लिए, ऑप्शन नंबर ए यहाँ पे सही है। अठारह दिसंबर 2023 को उत्तर प्रदेश के वाराणसी के उमराहा में स्वर्वेद महामंदिर का उद्घाटन किसने किया? स्वर्वेद महामंदिर का उद्घाटन स्वयं पीएम जी ने किया था, ऑप्शन नंबर सी यहाँ पे सही है, नरेंद्र मोदी। अयोध्या जंक्शन और एयरपोर्ट के बारे में कौन सा स्टेटमेंट यहाँ पे करेक्ट है बताना है। उत्तर प्रदेश के अयोध्या रेलवे स्टेशन का नाम बदल करके अयोध्या धाम जंक्शन कर दिया गया है। उत्तर प्रदेश ने अयोध्या के अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डे का नाम जो बदल करके रखने का फैसला किया है, महर्षि वाल्मीकि अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा अयोध्या धाम, तो ये नाम रहेगा एयरपोर्ट का। तो दोनों स्टेटमेंट यहाँ पे करेक्ट है, आंसर सही हो जाएगा इसमें सी। सी यहाँ पे सही है, one and two both correct. दिसंबर 2023 में जारी एक रिपोर्ट के अनुसार उत्तर प्रदेश पंजीकृत निवेशकों की संख्या के मामले में किस राज्य से आगे निकल गया है? तो उत्तर प्रदेश गुजरात से आगे निकल गया है। Uttar Pradesh total number of registered investors के मामले में पूरे देश में अब सेकंड पर है, महाराष्ट्र के बाद। महाराष्ट्र फर्स्ट पर है, सेकंड पर यूपी है और थर्ड पर आ गया है Gujarat. Number of registered investors के मामले में सी यहाँ पे सही है। तीस दिसंबर 2023 को प्रधानमंत्री जी अयोध्या की यात्रा पर थे। उन्होंने रामनगरी अयोध्या में पुनर्विकसित रेलवे स्टेशन का उद्घाटन किया। दो नई अमृत भारत ट्रेन और छह नई वंदे भारत ट्रेन को हरी झंडी दिखाई थी, ये सही। सेकंड है अयोध्या धाम जंक्शन स्टेशन जो है डेवलप किया गया है 240 करोड़ रुपए की लागत से। उत्तर प्रदेश के इस रेलवे स्टेशन ने IGBC Indian green building council का सर्टिफिकेशन भी प्राप्त किया है ग्रीन बिल्डिंग या ग्रीन स्टेशन बिल्डिंग के लिए। हमारा आंसर इसमें हो जाएगा डी। तीनों स्टेटमेंट यहाँ पे सही हो रहे हैं। एक फैक्ट और ध्यान रखिएगा कि India first Amrit Bharat train जो कि चलाई गई है वो अयोध्या में चलाई गई, ध्यान रखिएगा। भारत की पहली अमृत भारत ट्रेन कहाँ से चलाई गई? अयोध्या में, और ये अयोध्या को सीतामढ़ी से कनेक्ट करेगी। अयोध्या को सीतामढ़ी बिहार से कनेक्ट करेगी। 18 दिसंबर 2023 को प्रधानमंत्री जी ने उत्तर प्रदेश के वाराणसी में दूसरी वंदे भारत एक्सप्रेस उत्तर प्रदेश की चलाई है। ठीक है, उत्तर प्रदेश की दूसरी वंदे भारत एक्सप्रेस है ये। ये कहाँ से कहाँ तक चलेगी? ये चलेगी Varanasi to Delhi, Varanasi to New Delhi, option number A यहाँ पे सही है, Varanasi to New Delhi A.
इसमें इनकरेक्ट स्टेटमेंट फाइंड करना है। तो चिकित्सा विज्ञान संस्थान बीएचयू में किडनी ट्रांसप्लांट के लिए ओपीडी की शुरुआत की जाएगी, ये सही है। इसके बाद अब 25 दिसंबर 2023 को पंडित मदन मदन मोहन मालवीय जी की एक जयंती के अवसर पर प्रधानमंत्री जी ने एक कार्यक्रम में पंडित मदन मोहन मालवीय की संकलित रचनाओं का ग्यारह खंड में एक श्रृंखला का विमोचन किया है। Eleven volumes of collected works of Pandit Madan Mohan Malviya in Delhi Delhi में किया गया ये इनाग्रेशन या फिर कह सकते हैं जो ये series है, ग्यारह वॉल्यूम्स ऑफ़ कलेक्टेड वर्क्स इसको शो किया गया था। तो दोनों यहाँ पे सही है C one and two both correct C. अब जल्दी से कमेंट करके बताइए कि पंडित मदन मोहन मालवीय जी निम्नलिखित में से किस अखबारों से जुड़े थे? लीडर, अभ्युदय हिंदुस्तान, ये आपके कोड है, इसके आंसर इसका आंसर आप कमेंट में लिख करके बताइए, क्योंकि ये हिस्ट्री के पर्सपेक्टिव से काफ़ी ज़रूरी फैक्ट है। निम्नलिखित में से उत्तर प्रदेश के किस शहर में स्विट्जरलैंड की तर्ज पर मनोरथा नामक एक नई गौशाला बनाई जाएगी? तो स्विट्जरलैंड की तर्ज पर मनोरथा नामक एक नई गौशाला राजधानी में बनाई जाएगी। ऑप्शन नंबर डी यहाँ पे सही है, लखनऊ में। लखनऊ के उत्तर धौना गाँव में ये दस हेक्टेयर भूमि पर गौशाला निर्मित की जाएगी। दिसंबर 2023 में उत्तर प्रदेश देश की दूसरी सबसे बड़ी अर्थव्यवस्था वाला राज्य बन गया है। सबसे बड़ी अर्थव्यवस्था वाला राज्य कौन सा है? तो ये अभी भी महाराष्ट्र ही है। सेकंड नंबर पर हालाँकि आ चुका है अब उत्तर प्रदेश। सेकंड नंबर पर उत्तर प्रदेश। 2020 में यूपी ने लीप्स एंड बाउंड यहाँ पे अपना स्थान ऊपर किया था ईज ऑफ़ डूइंग बिज़नेस में। चौदहवें स्थान से डायरेक्ट जो है सेकंड प्लेस पर आ गया था। ये कई बार योगी जी मेंशन करते हैं, तो इस वजह से पुराना डेटा भी पूछ सकते हैं। भले ही 2020 का है, लेकिन ये कई बार मेंशन किया जाता है, तो हमने यहाँ पे लिखा है। 19 दिसंबर 2023 को उत्तर प्रदेश की कैबिनेट बैठक में योगी आदित्यनाथ जी ने कितने जनपदों में साइबर क्राइम थाने स्थापित करने का निर्णय या फिर मंजूरी प्रदान कर दी है? तो ऑप्शन नंबर डी यहाँ पे सही, सत्तावन जनपदों में साइबर क्राइम थाने स्टैब्लिश किए जाएँगे। नया जो स्टार क्लासिफिकेशन है उसके बारे में बताना है। उत्तर प्रदेश के टूरिज़्म डिपार्टमेंट ने कहा है कि नया स्टार क्लासिफिकेशन सिस्टम ये लोग लाएँगे, जिससे होटल्स को क्लासीफाई किया जाता है, फाइव स्टार है कि थ्री स्टार है कि फोर स्टार है, इस तरीके से। तो ये सिस्टम टूरिज्म इंडस्ट्री को प्रमोट करने के लिए लाया गया है। तो ये अपना नया क्लासिफिकेशन लाने वाले हैं ओल्ड क्लासिफिकेशन के बदले। तो आंसर यहाँ पे सही हो जाएगा C, one and two both correct, C. तो पाँच क्लासिफिकेशन यहाँ पे होंगे, platinum, diamond, gold, silver, bronze. Uttar Pradesh में मछली पालन को बढ़ावा देने के लिए एशिया का दूसरा सबसे बड़ा फ़िश मार्केट कहाँ पे बनाया जा रहा है? एशिया का दूसरा सबसे बड़ा फ़िश मार्केट बनाया जा रहा है मुरादाबाद में। ऑप्शन नंबर बी यहाँ पे सही है, मुरादाबाद दूसरा सबसे बड़ा है और पहला भी एशिया का यहीं पर था सबसे बड़ा। एशिया का पहला अत्याधुनिक फ़िश मार्केट उत्तर प्रदेश के चंदौली ज़िले में बना था, चंदौली में। इकतीस दिसंबर 2023 को उत्तर प्रदेश के सीएम जी ने जनपद गोरखपुर में कितने हेल्थ एटीएम का अनावरण किया था? तो 19 हेल्थ एटीएम यहाँ पर समर्पित किए गए थे जनता को। ऑप्शन नंबर सी यहाँ पे सही है। नवंबर 2023 में जारी रैंकिंग के अनुसार सरकारी योजनाओं को लागू करने में निम्नलिखित में से किस ज़िले ने शीर्ष स्थान हासिल किया है? तो अंबेडकर नगर और मुजफ्फरनगर दोनों ने शीर्ष स्थान हासिल किया है, तो आंसर यहाँ पे हो जाएगा D. Both A and B यहाँ पर पहले स्थान पर है।
और एटा यहाँ पे तीसरे स्थान पर स्थान पर है सरकारी योजनाओं को लागू करने में। निम्नलिखित में से कौन सा कथन यहाँ पे सही है? दिसंबर 2023 में आईआईटी कानपुर के अर्थ साइंस विभाग के पीएचडी छात्र ने अंडमान निकोबार से एक सौ उनतालीस किलोमीटर दूर नारकोंडम द्वीप के पास तेल और गैस के संकेत प्राप्त किए हैं। तो ये सही है। इसके बाद दिसंबर 2023 में दिल्ली के बीकानेर हाउस में छठे टॉफ्ट वन्यजीव पर्यटन पुरस्कार में उत्कृष्ट प्रदर्शन के लिए उत्तर प्रदेश को तीन श्रेणी में पुरस्कार प्राप्त हुए ये भी सही है। इनमें से जो मोस्ट इंपॉर्टेंट या कह सकते हैं, जिसको याद रखना चाहिए आपको, पीलीभीत टाइगर रिजर्व को ट्रांसफॉर्मेटिव सस्टेनेबल टूरिज्म पोटेंशियल के लिए कैलाश सांखला पुरस्कार दिया गया है। तो कैलाश सांखला पुरस्कार किसे मिला है? पीलीभीत टाइगर रिजर्व उत्तर प्रदेश को इस अवार्ड में। तो दोनों ही यहाँ पे सही कथन है, आंसर सही हो जाएगा यहाँ पे one and two both correct C. दिसंबर दो हज़ार तेईस में नमो घाट का उद्घाटन कहाँ पे किया गया? आप बहुत आसानी से गेस कर सकते थे, ऑप्शन नंबर सी यहाँ पे सही है, वाराणसी। वाराणसी का ये नमो घाट खास इसलिए है क्योंकि ये फर्स्ट घाट है भारत का जहाँ पर transportation service land water sky तीनों के लिए अवेलेबल होंगी। जल, थल और नभ परिवहन की सेवा प्रदान करने वाला भारत का पहला घाट बन गया है नमो घाट वाराणसी का। कोठारी बंधुओं की स्मृति में बनने वाला एक बड़ा शौर्य भवन यानी धर्मशाला का शिलान्यास कहाँ पे किया गया था? ये किया गया था गोंडा में। ऑप्शन नंबर ए यहाँ पे सही है, गोंडा। इसके बाद तेईस वर्षीय sky diving sky diver Anamika Sharma ने तेरह हजार फीट की ऊंचाई पर भगवान श्री राम का ध्वज लहराकर इतिहास रचा है। अनामिका शर्मा उत्तर प्रदेश के किस नगर की निवासी हैं? तो Anamika Sharma sky diver belong करती हैं प्रयागराज को। ऑप्शन नंबर बी यहाँ पे सही है, प्रयागराज। बैंकॉक में स्काई डाइविंग करने के दौरान उन्होंने श्री राम ध्वज लहराया था इतने ऊंचाई से, ठीक है। आ जाएंगे हम लोग पंद्रह दिसंबर 2023 को मुख्यमंत्री जी ने अत्याधुनिक सुविधाओं से लैस क्रूज लेक क्वीन का लोकार्पण यहाँ पे किया है। लेक क्वीन का लोकार्पण किया गया है गोरखपुर के रामगढ़ ताल में। आंसर यहाँ पे सही हो जाएगा बी, गोरखपुर। गोरखपुर यहाँ पे सही है। उत्तर प्रदेश में बढ़ते साइबर अपराध पर अंकुश लगाने के लिए कितने थाने यहाँ पे बनाए जाएंगे? तो सत्तावन। तो ये हम ऊपर बता चुके हैं। दिसंबर 2023 में उत्तर प्रदेश की स्मिता श्रीवास्तव ने विश्व के सबसे लंबे बालों के साथ Guinness book of world record में नाम दर्ज किया है। तो स्मिता कहाँ के निवासी हैं? तो स्मिता बिलोंग करती हैं प्रयागराज से। इनके बालों की लंबाई सात फीट नौ इंच यहाँ पे मापी गई थी। चालीस वर्षीय स्मिता श्रीवास्तव जीवित व्यक्ति के सबसे लंबे बालों का इन्होंने विश्व रिकॉर्ड में नाम दर्ज किया है। इसके बाद उत्तर प्रदेश ऑनलाइन शिक्षण प्रशिक्षण के तहत कितने सरकारी कॉलेजों में ई बुक्स और ई लाइब्रेरी की सुविधा प्रदान की जाएगी? बानवे जगह पर ई बुक्स और ई लाइब्रेरी सर्विस अवेलेबल होगी। एग्रीमेंट सेक्शन इस बार खाली है, कुछ ज़्यादा एग्रीमेंट यहाँ पे हुए नहीं उत्तर प्रदेश में और सिग्निफिकेंट नहीं थे। तो अवार्ड्स एंड ऑनर्स यहाँ पर शुरू करेंगे। अर्जुन अवार्ड पुरस्कार अनाउंस किए गए थे, ये हमने वैसे मंथली करंट अफेयर में भी डिस्कस किया है, जो नेशनल इंटरनेशनल वाला बनता है। लेकिन हाईलाइटेड यहाँ पे जो उत्तर प्रदेश के जो प्लेयर्स थे या एथलीट्स हैं जिनको पुरस्कृत किया गया, उनमें दो हैं। मोहम्मद शमी क्रिकेटर लगातार वर्ल्ड कप में सुर्खियों में बढ़ रहे थे अपने अच्छे प्रदर्शन कारण।
2023 क्रिकेट विश्व कप फाइनल ऑस्ट्रेलिया और इंडिया के बीच हुआ था। ऑस्ट्रेलिया ने फाइनली जीता था, भारत रनर अप रहा था। वनडे क्रिकेट वर्ल्ड कप ये पूरी तरीके से इंडिया में हुआ था, ठीक है। अद्वितीय प्रदर्शन किया, 24 विकेट यहाँ पे निकाले थे। इसके अलावा एथलीट पारुल चौधरी को, पारुल चौधरी क्या है, मैराथन रनर हैं। 19वें एशियन गेम्स में 5000 मीटर की दौड़ में स्वर्ण पदक जीतने वाली पहली भारतीय महिला बनी थी। मेरठ को बिलोंग करती हैं। उत्तर प्रदेश सरकार ने इन्हें पुरस्कृत किया है और पुलिस पर डीएसपी नियुक्त किया है। साढ़े चार करोड़ रुपए भी यहाँ पे दिए गए हैं। और अभी आरओ पेपर जो हुआ था ग्यारह फेब को, उसमें ये पूछा भी गया था, जैसे प्रश्न आया था। तो इसमें आप देख सकते हैं, वैसे तो कई सारे लोगों का पूछा गया है, लेकिन पारुल चौधरी का तो आपको पता होना ही चाहिए था क्योंकि उत्तर प्रदेश का करंट अफेयर है। तो बी से आप इसमें सॉल्व कर सकते थे, है ना। बी का वन जहाँ पे है वो करेक्ट है और बी का वन एक ही में दिया हुआ है, तो इससे आप पूरा ये क्वेश्चन सॉल्व कर सकते थे। इसके बाद आ जाएंगे सुभाष चंद्र बोस आपदा प्रबंधन पुरस्कार। सुभाष चंद्र बोस की जयंती पर एक इंडिविजुअल लेवल पर पुरस्कार अनाउंस किया जाता है और एक कह सकते हैं इंस्टीट्यूशन के लेवल पे। तो पर सिक्सटी फील्ड पैराशूट हॉस्पिटल जो है उत्तर प्रदेश का जो है, उत्तर प्रदेश में जो है, इसको इंस्टीट्यूशनल कैटेगरी में यानी कि संस्थागत श्रेणी में पुरस्कार मिला है। सुभाष चंद्र बोस आपदा प्रबंधन पुरस्कार ये मिला है सिक्सटी पैराशूट फील्ड हॉस्पिटल को, जो उत्तर प्रदेश को बिलोंग करता है। उत्तर प्रदेश में कहाँ पर स्थित है कोई बता सकता है कमेंट करके? मैंने काफ़ी खोजा लेकिन वाकई में मिला नहीं कि ये कहाँ को बिलोंग करता है, ठीक है। ये आप कमेंट करके बता सकते हैं। और uppsc में इसके पूछे जाने की संभावनाएं बहुत ज़्यादा है, ठीक है। ये पूछा जा सकता है, बिल्कुल डायरेक्टली आ सकता है। Wings India awards 2024 ministry of civil aviation यानी कि नागरिक उड्डयन मंत्रालय की तरफ से दिया जाता है। उत्तर प्रदेश सरकार को विंग्स इंडिया अवार्ड्स 2024 में स्टेट चैंपियन चुना गया है, ठीक है। स्टेट चैंपियन का पुरस्कार मिला उत्तर प्रदेश सरकार को। कई सारे और भी अवार्ड्स हैं जो दिए गए अलग अलग कैटेगरीज में, लेकिन ये वाला अवार्ड ध्यान रखेंगे, स्टेट चैंपियन का पुरस्कार मिला उत्तर प्रदेश को विंग्स इंडिया 2024 में। विंग्स इंडिया का आयोजन वैसे कहाँ पे किया गया था? हैदराबाद में, ठीक है। डबल स्टेटमेंट वाले क्वेश्चंस के लिए तैयार रहें, स्टेटमेंट असर्शन वाले क्वेश्चन के लिए तैयार रहें। आपको डिटेल में पढ़ना पड़ता है, तभी थर्ड कॉलम थोड़ा बड़ा होता जा रहा है। फिर गैलेंट्री पुरस्कार में अगर देखें, वीरता पुरस्कार DG law and justice of Uttar Pradesh Prashant Kumar को और ये इंस्पेक्टर general मंजिल सैनी को, इन दो लोगों को मिला है। बहुत सारे पुरस्कार अनाउंस किए जाते हैं, देश भर के पुलिस वालों को मिलते हैं। तो उत्तर प्रदेश से जीता है आईजी मंजिल सैनी ने और प्रशांत कुमार ने। इसमें ये ध्यान रखिएगा, प्रशांत कुमार का जन्म बिहार में हुआ था, सीवान में, लेकिन उत्तर प्रदेश कैडर के आईपीएस हैं और काफ़ी उत्तर प्रदेश में उन्होंने सर्व किया है। इन्हें सिंघम के नाम से भी जाना जाता है और मंजिल सैनी को लेडी सिंघम के नाम से जाना जाता है। तो ये दो जो है पुलिस ऑफिसर्स को अवार्ड दिया गया है। गणतंत्र दिवस पर 2024 में उत्तर प्रदेश की सर्वश्रेष्ठ झांकी, मतलब उत्तर प्रदेश को सर्वश्रेष्ठ झांकी का पुरस्कार एक बार फिर से मिला है। इसमें ध्यान रखना है आपको कि दो तरीके से पुरस्कार अनाउंस किया गया था। एक तो जो पैनल बनता है, जो तीन लोगों का पैनल बनता है, उन्होंने अपनी अलग रैंकिंग निकाली है। माई गॉव की वेबसाइट पे ये वीडियो डाले गए थे और उसमें जिसके झांकी को सर्वाधिक अवार्ड्स मिले उसके हिसाब से भी पुरस्कार अनाउंस किए गए हैं। तो उत्तर प्रदेश को सेकंड नंबर पर रखा गया वोटिंग के माध्यम से विकसित भारत समृद्ध विरासत, जो थीम पर झांकी थी उत्तर प्रदेश की इस बार की, उसको सेकंड प्राइज यहाँ पे मिला है या फिर सेकंड पर इसको रखा गया है। फर्स्ट है यहाँ पे गुजरात। गुजरात में Dhordo global icon of Gujarat border tourism, इसको मिला है प्रथम पुरस्कार, ठीक है। तो फर्स्ट पर है यहाँ पर धोर्डो गुजरात की झांकी जो ये global icon of Gujarat border tourism theme पर आधारित थी। और फर्स्ट सेकंड पर है यहाँ पे उत्तर प्रदेश विकसित भारत समृद्ध विरासत नाम से जो झांकी थी इस थीम पर, तो उत्तर प्रदेश की झांकी थी। तो कुल मिलाकर बेस्ट डेब्यू के अवार्ड में उत्तर प्रदेश सेकंड पर है, गुजरात फर्स्ट पर है, ये ध्यान रखिएगा। ये थोड़ा सा करेक्शन भी है, जिन लोगों ने करंट अफेयर की पीडीएफ शायद बाई की होगी ऐप से, तो वहाँ पे करेक्शन कर लीजिएगा। अब आ जाएंगे हम लोग प्रधानमंत्री के राष्ट्रीय बाल पुरस्कार पर। इस वर्ष पुरस्कार विजेताओं में बहादुरी, विज्ञान और प्रौद्योगिकी नवाचार की श्रेणियों में से एक एक को, सामाजिक सेवा में से चार को, खेल की श्रेणी में पाँच को, कला संस्कृति में सात बच्चों को शामिल किया गया है। राष्ट्रीय स्तर पर पुरस्कार में उत्कृष्ट प्रतिभाओं की खोज के लिए पहली बार एआई यानी आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस का उपयोग भी किया गया था। कुल पुरस्कार विजेता बच्चे कितने हैं? उन्नीस। उत्तर प्रदेश से संबंधित बच्चे कितने हैं? दो। अनुष्का पाठक उत्तर प्रदेश से कला संस्कृति में और आदित्य यादव उत्तर प्रदेश से खेल के श्रेणी में चुने गए हैं, ठीक है। फिर हम आ जाते हैं राष्ट्रीय एक जिला एक उत्पाद पुरस्कार 2023 पर। तो राज्यों की श्रेणी में उत्तर प्रदेश ने यहाँ पर स्वर्ण पदक जीता है, ये एक चीज़ ध्यान रखेंगे। और जिला पुरस्कार गैर कृषि वाली श्रेणी में उत्तर प्रदेश ने यहाँ पर उत्तर प्रदेश के बांदा ने या फिर बांदा के one district one product Shajar stone craft ने सेकंड पुरस्कार यानी कि रजत पदक यहाँ पे जीता है। तो बांदा का वन डिस्ट्रिक्ट वन प्रोडक्ट भी शजर क्राफ्ट है, ये आगे पूछ सकते हैं क्योंकि ये इसको पुरस्कार भी मिला है, तो ये ध्यान रखिएगा। इसके बाद स्वच्छ सर्वेक्षण 2023 में जो है सर्वश्रेष्ठ गंगा शहरों में टॉप पर वाराणसी रहा है पूरे देश में और सेकंड पर प्रयागराज रहा है। ओवरऑल उत्तर प्रदेश का कौन सा नंबर है यहाँ पे? नवा स्थान है प्रदेशों की रैंकिंग में, ठीक है। ये बहुत जरूरी है, आ सकता है एग्जाम में क्योंकि ये कहीं ज़्यादा हाईलाइट नहीं किया गया है। उत्तर प्रदेश राज्य में एक लाख से अधिक जनसंख्या श्रेणी में पाँच स्टार रेटिंग वाले स्वच्छ शहर शामिल हैं। पाँच नहीं एक्चुअली ज़्यादा है, एक लाख से अधिक जनसंख्या में फाइव स्टार स्वच्छ रेटिंग किसको मिली है? नोएडा को मिली है, ध्यान रखिएगा। और लखनऊ, गोरखपुर, वाराणसी, कानपुर, गाजियाबाद, अलीगढ़, झांसी, फिरोजाबाद सहित आठ शहरों ने थ्री स्टार रेटिंग अर्जित की है, नोएडा ने फाइव स्टार रेटिंग अर्जित की है, ठीक है, ये ध्यान रखिएगा। ये जितना दिया है उत्तर प्रदेश का ये यहाँ पे है, बाकी मंथली करंट अफेयर में आप देख सकते हैं टॉप state कौन सा है, ठीक है, टॉप थ्री state कौन से हैं, ये सब देख सकते हैं उसमें। इसके बाद वीरता सेवा पदक 2024 में अगर देखें, वीरता के लिए राष्ट्रपति पदक दो लोगों को मिला है, जवान सांवला राम बिश्नोई को, शिशुपाल सिंह को मरणोपरांत, ठीक है। बाकी ज़्यादा कोई जरूरी नहीं है इसमें, आगे बढ़ते हैं हम लोग। पद्म पुरस्कार 2024, पद्म पुरस्कार जनवरी में अनाउंस किए जाते हैं, साल भर होने वाली परीक्षाओं में पूछे जाते रहते हैं। तो पद्म पुरस्कार देश के सर्वोच्च नागरिक पुरस्कारों में से शामिल होते हैं। पद्म विभूषण, पद्म भूषण, पद्मश्री, ये क्रम होता है। भारत रत्न सबसे बड़ा होता है, वो अलग होता है, ठीक है। पद्म विभूषण असाधारण और विशिष्ट सेवा प्रदान करने के लिए दिया जाता है। उच्च कोटि की विशिष्ट सेवा के लिए पद्म भूषण अलंकृत किया जाता है। इस बार 2024 में 132 पद्म पुरस्कार कुल मिलाकर दिए गए हैं। पाँच पद्म विभूषण, 17 पद्म भूषण, 110 पद्मश्री पुरस्कार इसमें शामिल हैं।
110 पद्मश्री इसमें दिए गए हैं। क्या हम सभी के नाम ध्यान रखेंगे? उत्तर है नहीं, लेकिन उत्तर प्रदेश से जितने भी अवार्डीज हैं, चाहे पद्म विभूषण में हो, चाहे पद्म भूषण में हो, चाहे पद्मश्री में, उनको हम देखेंगे, ठीक है। तो 12 कुल व्यक्तियों को सम्मानित किया गया है। खलील अहमद, सुश्री नसीम बानो, फिर रामचेत चौधरी, राधा कृष्ण धीमान, राजा राम जैन, गौरव खन्ना, श्री सुरेंद्र मोहन मिश्र, श्री राधे श्याम पारिक, नवजीवन रस्तोगी, गोदावरी सिंह, उर्मिला श्रीवास्तव, राम बाबू यादव। किस किस क्षेत्र से कोई आते हैं वो जरूर ध्यान रखिएगा, जैसे औषधि से, गौरव खन्ना खेल से, ये मिलाने को आ सकता है बिल्कुल आपके यूपीएससी के एग्जाम में। एक तरफ अवार्डीज और दूसरी तरफ वो किस क्षेत्र से बिलोंग करते हैं, मैचिंग में क्वेश्चन बन सकता है, इसको अच्छे से ध्यान रखिएगा। इंग्लिश मीडियम में भी आ सकता है, ध्यान रखिएगा। कुल मिलाकर कितने परसेंट को दिया गया पद्मश्री? बारह। फिर इसके बाद डिफेंस में आ जाएंगे, अभ्यास अयुत्या। अयुत्या जो है अभ्यास है किस किस कंट्री के बीच हुआ था? इंडिया की नौसेना ने रॉयल थाई, थाई नौसेना से किया था, तो इंडिया और थाईलैंड के बीच था ये युद्धाभ्यास अयुत्या। अब अयुत्या नाम है जो कि अयोध्या से जो कह सकते हैं थोड़ा सा मैच हो रहा है, तो भारत में अयोध्या, थाईलैंड में जो अयुत्या सिटी है, दोनों कुछ शेयर्ड कल्चरल हेरिटेज शेयर करते हैं, ठीक है, मतलब शेयर्ड कल्चरल हेरिटेज इन दोनों देशों के बीच और इन दोनों नगरों के बीच, तो ये थोड़ा सा हाईलाइट हुआ था तो उत्तर प्रदेश के संदर्भ में। बाकी ऐसा नहीं कि एक्सरसाइज अयोध्या उत्तर प्रदेश में हुआ था, नहीं, ठीक है, ये यहाँ पे नहीं हुआ था। ऑबिचुरीज पर देख लेते हैं। उस्ताद राशिद खान जो हिंदुस्तानी क्लासिकल सिंगर थे, ये नहीं रहे। राशिद खान का जन्म उत्तर प्रदेश के बदायूं में हुआ था, ये एक इन्फॉर्मेशन जरूरी हो सकती है। किस घराने से हैं ये बहुत जरूरी होता है। रामपुर सहसवान घराने को बिलोंग करते हैं। वर्ष 2006 में उन्हें पद्मश्री मिला था और संगीत नाटक अकेडमी पुरस्कार मिल चुका है। अब आ जाते हैं डॉक्टर प्रभा अत्रे पर। उत्तर प्रदेश के किराना घराने की मशहूर मशहूर शास्त्रीय गायिका ये नहीं रही, इनको पद्म भूषण तक मिल चुका है और 2022 में पद्म विभूषण तक मिला था, ठीक है। तो ये अवार्ड इनके जरूर देख लीजिएगा। हाईएस्ट इनको ऑनर क्या मिला है? पद्म विभूषण। मुनव्वर राणा ये फेमस उर्दू पोएट, ये नहीं रहे, रायबरेली में जन्मे थे और उनकी एक कविता है शाहदाबा, इनके लिए साहित्य अकादमी पुरस्कार इन्हें मिला था 2014 में। पंडित हरिराम द्विवेदी हिंदी और भोजपुरी के प्रख्यात कवि, गीतकार और साहित्यकार हैं। इनका जन्म हुआ था मिर्जापुर में, मिर्जापुर उत्तर प्रदेश में। इसके बाद समिट्स में इंडिया फूड एक्सपो 2023, इसका आयोजन लखनऊ में हुआ था। भागीदार देश इसमें वियतनाम था। इसको आयोजित किसने किया? डिपार्टमेंट ऑफ हॉर्टिकल्चर और फूड प्रोसेसिंग उत्तर प्रदेश सरकार ने और इंडियन इंडस्ट्रीज एसोसिएशन ने। आपको कभी-कभी लगता होगा कि हम क्यों बता रहे हैं, आजकल ये सब भी पूछे जाने लग रहा है, आपको पता होना चाहिए। इंडस फूड 2024 ये कहाँ पे हुआ था? ग्रेटर नोएडा में हुआ था। वाणिज्य विभाग के सहयोग से trade promotion council of India द्वारा मेगा फूड शो का आयोजन हुआ था इंडस 2024। इसका उद्घाटन किया था हमारे वाणिज्य मंत्री श्री पीयूष गोयल जी ने। तो इंडस फूड 2024 ये ग्रेटर नोएडा में और इंडिया फूड एक्सपो ये कहाँ पे हुआ था? लखनऊ में। ये एक जैसे मिलते जुलते नाम है, ये कंफ्यूज नहीं करिएगा इसमें। सत्ताईसवां नेशनल यूथ फेस्टिवल ये नासिक में हुआ था उत्तर प्रदेश से। बस इसका इतना लेना देना है कि राष्ट्रीय युवा उत्सव में उत्तर प्रदेश की प्रतिनिधित्व करते हुए सृष्टि दीक्षित ने कहानी लेखन प्रतियोगिता में प्रथम स्थान प्राप्त किया था। बस इसलिए उत्तर प्रदेश करंट अफेयर में इसको हमने लिया है। बाकी ये हुआ था नासिक महाराष्ट्र में और इसकी थीम थी।
इसकी थीम थी विकसित Bharat at the rate two zero four seven, युवा के लिए युवा के द्वारा, यानी कि for the youth by the youth. Ranks report index में राज्यों की स्टार्टअप रैंकिंग आई थी department of promotion of industries and internal trade के द्वारा। तो उत्तर प्रदेश को एक करोड़ जनसंख्या जनसंख्या से अधिक, अधिक वाले राज्यों की श्रेणी में उत्तर प्रदेश, आंध्र प्रदेश, असम और उत्तराखंड, मध्य प्रदेश के साथ लीडर की श्रेणी में रखा गया है। तो जैसे पूछें कि किस श्रेणी में उत्तर प्रदेश स्टार्टअप रैंकिंग 2023 में या फिर कह सकते हैं 2022 में जो अभी आई 2024 में लीडर श्रेणी में उत्तर प्रदेश को रखा गया है, ध्यान रखिएगा। इसमें कोई स्कोर वगैरह नहीं है, तो अदरवाइज हम स्कोर भी आपको बता देते हैं। स्कोर अलग अलग टाइप के हैं, एक कंसोलिडेटेड स्कोर नहीं है कोई स्टेट्स का, तो लीडर श्रेणी में उत्तर प्रदेश ध्यान रखिएगा। इसके बाद realty consulting firm CBRE South Asia की रिपोर्ट आई थी, इसमें कहा गया कि भारत में सबसे अधिक आबादी वाला राज्य उत्तर प्रदेश राष्ट्रीय एमएसएमई परिदृश्य में नौ परसेंट हिस्सेदारी रखता है, यानी कि जितना भी एमएसएमई लैंडस्केप है इसमें उत्तर प्रदेश की हिस्सेदारी कितनी है, नाइन परसेंट। ठीक है, तीन राज्यों में उल्लेखनीय स्थान प्राप्त किया है। ज़्यादातर एमएसएमई कहाँ से हैं? पूरे देश के उत्तर प्रदेश, तमिलनाडु, मध्य प्रदेश से, माफ कीजिए महाराष्ट्र से, महाराष्ट्र, तमिलनाडु, उत्तर प्रदेश। उत्तर प्रदेश के कई शहरों में एमएसएमई क्लस्टर बनाए गए हैं, जैसे कि आगरा है, कानपुर, वाराणसी, लखनऊ, मेरठ, गाजियाबाद, ये सब हैं। जैसे आपसे पूछे कहाँ पर एमएसएमई क्लस्टर नहीं है, तो इनके अलावा जो सिटीज हैं उसमें नहीं होंगे। इसके बाद climate trends and respire living science की रिपोर्ट आई थी। इसमें बताया गया कि पिछले पांच वर्षों में बहत्तर परसेंट कमी की है उत्तर प्रदेश के वाराणसी ने अपने पार्टिकुलेट मैटर के कंसंट्रेशन में। ठीक है, इसके बाद आगरा का नंबर आता है, तो इसमें कमी की गई है। नेशनल क्लीन एयर प्रोग्राम ये कब लॉन्च किया गया था? जनवरी में 2019 में किया गया था। पांच साल इसके पूरे हो गए हैं, ध्यान रखिएगा। कितने सिटी पूरे भारत से इसमें शामिल किए गए हैं? 131, जहां पर एयर क्वालिटी इंप्रूव होनी है। उत्तर प्रदेश के 17 शहरों को इसमें शामिल किया गया है, जिनके नाम यहाँ पे लिखे हुए हैं। कौन कौन से हैं? आगरा, इलाहाबाद, गाजियाबाद, कानपुर, लखनऊ और मेरठ, वाराणसी, अनपरा, बरेली, फिरोजाबाद, गजरौला, गोरखपुर, झांसी, खुर्जा, मुरादाबाद, नोएडा और रायबरेली, इनको शामिल किया गया है। ये ध्यान रखिएगा, सत्रह शहरों को कुल मिलाकर शामिल किया गया है। उत्तर प्रदेश फोकस पेपर 2024-25 ये नाबार्ड ने जारी किया उत्तर प्रदेश के लिए कि उत्तर प्रदेश को किस तरीके से अपना ऋण वगैरह देना होगा एमएसएमईज को कृषि के क्षेत्र में और अन्य क्षेत्र में, जिससे वन ट्रिलियन की अर्थव्यवस्था बनने का जो लक्ष्य है उत्तर प्रदेश का 2027 तक उसको हासिल किया जा सके। ठीक है, पहले लक्ष्य 2024 का था, लेकिन हम वन ट्रिलियन का लक्ष्य है 2027। ठीक है, ये ध्यान रखिएगा। इसके बाद multi dimensional poverty in India दो हज़ार पाँच छः से लेकर अब तक अगर देखें latest आंकड़ों के अनुसार तो सर्वाधिक लोगों को गरीबी रेखा से बाहर लाने में आगे कौन है राज्य? उत्तर प्रदेश है। ये आप मेंशन करेंगे जब भी उत्तर प्रदेश की कहीं ना कहीं आप ग्रोथ स्टोरी के बारे में मेंशन करेंगे, क्योंकि ये सब मेंस में आता है। प्रीलिम्स में भले ही ना आए लेकिन मेंस में आ सकता है कि उत्तर प्रदेश ने पावर्टी के लिए क्या काम किया। पावर्टी के इंपॉर्टेंट टॉपिक भी है उत्तर प्रदेश के सिलेबस में, पीसीएस में, तो आप ये मेंशन करेंगे कि सर्वाधिक लोगों को बहुआयामी निर्धनता से बाहर लाने में टॉप पर कौन है? उत्तर प्रदेश। पिछले पांच वर्षों में तीन दशमलव चार तीन करोड़ लोग बहुआयामी निर्धनता से बाहर आए हैं।
इसके बाद राम मंदिर अयोध्या में अलग से वीडियो भी हमने इसमें दिया था, आ, बाकी चीज़ें हम बता चुके हैं। एक बार कुछ चीज़ें आप लोग जरूर रिवाइज कर लीजिए। जैसे रामलला के प्रथम नेक्स्ट फ्रेंड कौन थे कोर्ट केस के दौरान, ये थे देवकी नंदन अग्रवाल। राम मंदिर की अनुमानित लागत ये है। राम, आ, इसका निर्माण किसने किया है? राम जन्मभूमि तीर्थ क्षेत्र ट्रस्ट के द्वारा कराया गया है। अध्यक्ष जिसके हैं नृत्य गोपाल दास। इसकी वास्तु के बारे में बात करें तो पांच चबूतरे और मंडप, कौन कौन से मंडप हैं उनके बारे में लिखा है। नृत्य मंडप, रंग मंडप, सभा मंडप, प्रार्थना मंडप, कीर्तन मंडप। आंतरिक भाग के मुख्य वास्तुकार कौन है? चंद्रकांत भाई सोमपुरा। इन्होंने नागर शैली की वास्तुकला की गुर्जर चालुक्य शैली में इसको डिजाइन किया है। ठीक है, नागर शैली की वास्तुकला की गुर्जर चालुक्य शैली में, ये बहुत जरूरी हो सकता है। राम मंदिर का निर्माण engineering and construction company Larsen and Toubro और टाटा समूह ने मिलकर के इसमें किया है। मंदिर के निर्माण के लिए राजस्थान के बंसी पहाड़पुर से पत्थरों का उपयोग यहाँ पे किया गया था। बाकी मूर्ति के बारे में बात करें तो दिव्य मूर्ति को मैसूर कर्नाटक के कारीगर अरुण योगी राज ने डिजाइन किया। इक्यावन इंच की मूर्ति है, पांच साल के बच्चे के रूप में रामलला का दृश्य यहाँ पे उकेरा गया पत्थर पे। कृष्ण शिला पर बनाया गया है, तो काले रंग की मूर्ति आपने सोशल मीडिया पर जरूर देखी होगी। खड़ी मुद्रा में है, ध्यान रखिएगा, हाथ में धनुष जरूर लिए हुए हैं, लेकिन भगवान राम की मूर्ति खड़ी मुद्रा में मानी जाएगी, धनुर्धारी मुद्रा में नहीं। नेपाल से अयोध्या तक दो शालिग्राम शिलाएं लाई गई थी, इससे भगवान राम और जानकी की मूर्ति का निर्माण किया गया था। रामलला की मूर्ति में दस अवतारों को दिखाया गया है। ठीक है, मूर्ति के दाहिने के पैर के पास भगवान हनुमान को उकेरा गया है, बाएं पैर के पास भगवान विष्णु की सवारी गरुड़ को दर्शाया गया है। रामलला के हाथ में धनुष बाण को दिखाया गया है और 200 किलो वजन की लगभग मूर्ति है। ये सब हमने इंग्लिश मीडियम में भी लिख रखा है, आप इसको इंग्लिश मीडियम वाले भी नोट कर सकते हैं। जो जो हाईलाइट्स हैं वो जरूर ध्यान रखिए। जैसे नेक्स्ट फ्रेंड जो कोर्ट केस के दौरान थे सबसे पहले, वो कौन थे, इनके बारे में देखिएगा। इसके बाद आ जाएंगे एमसीक्यू सेक्शन पे। तो पहला क्वेश्चन है इसमें, संविद गुरुकुलम गर्ल्स सैनिक स्कूल के संदर्भ में कौन सा एक कथन यहाँ पे गलत है? पहला कथन है कि 1 जनवरी 2024 को उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी जी ने मथुरा के वृंदावन में संविद गुरुकुलम सैनिक स्कूल का उद्घाटन किया था। ये स्टेटमेंट जो है आधा इनकरेक्ट है, क्योंकि बाकी डिटेल तो सही है, लेकिन इसका इनॉग्रेशन चीफ मिनिस्टर जी ने नहीं किया है, हमारे रक्षा मंत्री ने किया है। पहला स्टेटमेंट यहाँ पे रॉन्ग हो गया। सेकंड है, इसमें 870 गर्ल स्टूडेंट को यहाँ पे शिक्षा दी जाएगी, ये सही है। पहला स्टेटमेंट यहाँ पे रॉन्ग हो गया, हमारा आंसर इसमें हो जाएगा ओनली वन। भारत के पहले डीएनए बैंक के संबंध में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है? बीएचयू में उत्तर भारत का पहला मानव डीएनए बैंक बनाया जा रहा है। ज्ञानेश्वर लैब में ऑटोमेटेड डीएनए एक्सट्रैक्टर मशीन इसके लिए लगाई गई है। बीएचयू के जंतु विज्ञान विभाग में मेक इन इंडिया के तहत, तहत पूरी तरह इंडिजिनसली इसको डेवलप किया गया है, तो ये भी सही है। हमारा आंसर इसमें हो जाएगा D, all of the above यहाँ पे करेक्ट है, डी।
अयोध्या के राम मंदिर के निर्माण से निम्नलिखित में से किस ज़िले के पीतल के बर्तन उद्योग के लिए पुनरुत्थान को प्रोत्साहन मिला है? तो ये आपने क्वेश्चन देखा होगा, नॉर्थ इंडिया का फ़र्स्ट एस जो है वो भी मुरादाबाद में सेटअप किया गया था। ब्रास वेयर के लिए प्रसिद्ध है, कॉपर वेयर करके एक डबल स्टेटमेंट वाला question R O R O paper में आया था, तो फ़र्स्ट स्टेटमेंट उसका गलत था। तो हमारा आंसर इसमें क्या हो जाएगा? हमारा आंसर इसमें हो जाएगा मुरादाबाद, ऑप्शन नंबर बी यहाँ पे सही है, मुरादाबाद। राम मंदिर जब से बना है तो मिनिएचर रामलला की मूर्तियाँ खूब बिकेंगी, इस वजह से ब्रासवेयर की मूर्ति का उद्योग अब और यहाँ पे प्रोत्साहित होगा। इसके बाद आ जाते हैं नागरिक उड्डयन मंत्री ज्योतिरादित्य एम सिंधिया के अनुसार उत्तर प्रदेश के पाँच शहरों में जल्द ही पाँच नए हवाई अड्डे बनाए जाएँगे। कौन सा एक शहर इसमें शामिल नहीं है? उत्तर प्रदेश में पाँच नए हवाई अड्डे बनेंगे, आजमगढ़ में, अलीगढ़ में, मुरादाबाद में, चित्रकूट में और श्रावस्ती में। तो इसमें कौन शामिल नहीं है? मथुरा इसमें शामिल नहीं है, option number B. Uttar Pradesh की हेलीकॉप्टर सेवाओं के संबंध में क्या सही है? उत्तर प्रदेश सरकार ने लखनऊ, गोरखपुर, प्रयागराज, वाराणसी, आगरा, मथुरा से अयोध्या के लिए हेलीकॉप्टर सर्विसेज शुरू करने की घोषणा यहाँ पे की थी जनवरी 2024 में। मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ जी ने 19 जनवरी 2024 को लखनऊ के अयोध्या से हेलीकॉप्टर का उद्घाटन भी किया था। 19 जनवरी 2024 को लखनऊ से अयोध्या के लिए हेलीकॉप्टर सर्विस का उद्घाटन हो गया था, ये सही है। आंसर यहाँ पे हो जाएगा C, one and two both correct, C. Ramlala की कंसेक्रेशन सेरेमनी जो है, प्राण प्रतिष्ठा या अभिषेक समारोह सरयू तट पर किस रीति के साथ शुरू हुआ था? तो सबसे पहले रीति यहाँ पे किया गया था भगवान विष्णु की पूजा के साथ, ऑप्शन नंबर बी यहाँ पे सही है, बी। इसके बाद जनवरी 2024 में उत्तर प्रदेश की राजधानी लखनऊ में बहुजोखिम परिदृश्यों से निपटने के लिए पूर्व चेतावनी केंद्र यानी हजार्ड फोरकास्ट सेंटर ये जो खोला गया है, राहत वाणी केंद्र, डिजास्टर अर्ली वार्निंग सेंटर, राहत वाणी केंद्र लखनऊ में। तो राहत वाणी केंद्र कहाँ पे खोला गया? लखनऊ में। एक तो ये फैक्ट हो गया। किसने इनॉग्रेट किया था? चीफ सेक्रेटरी दुर्गा शंकर मिश्र ने। आंसर यहाँ पे हो जाएगा D, Durga Shankar Mishra, option number D. Lucknow के लालबाग में स्थित है ये। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है? जनवरी 2024 में उत्तर प्रदेश सरकार ने कवि गोस्वामी तुलसीदास जी के जन्म स्थान राजापुर गाँव को पर्यटन स्थल के रूप में विकसित करने की घोषणा की है। इसके संबंध में भी आरओ में एक क्वेश्चन आया था, इसमें बांदा दिया हुआ था, बांदा डिस्ट्रिक्ट में राजापुर पड़ता है, जो कि बुक्स में दिया हुआ है। अब ऑफिशियल सोर्सेज में चित्रकूट दिया हुआ है, आरओ के आंसर की आई नहीं है अभी, तो हम यहाँ पे इस क्वेश्चन में तो चित्रकूट को सही मान रहे हैं, लेकिन बांदा भी बुक्स में दिया हुआ है, तो जब आरओ की की आएगी तो उस हिसाब से देखना पड़ेगा इसको। फिलहाल फर्स्ट स्टेटमेंट करेक्ट है, ठीक है। जनवरी 2024 में उत्तर प्रदेश सरकार ने अनाउंस किया है कि राजापुर विलेज को पर्यटन स्थल के रूप में विकसित किया जाना है। 2024 में एक टारगेट सेट किया गया है कि गंगा एक्सप्रेसवे जो निर्माणाधीन है उसको कंप्लीट कर लिया जाए 2024 के अंत तक। इसकी आधारशिला पीएम मोदी जी ने रखी थी 18 दिसंबर 2021 को, और ये कितने जिलों से होकर गुजरने वाला है? उत्तर प्रदेश में 12 जिलों से होकर गुजरने वाला है, और पूरे देश का दूसरा सबसे बड़ा एक्सप्रेसवे भी बन जाएगा बनने पर। तो हमारा आंसर इसमें हो जाएगा both one and two correct, दोनों ही स्टेटमेंट यहाँ पे सही हैं।
उत्तर प्रदेश स्थापना दिवस के बारे में सही कथन का चुनाव करना है। उत्तर प्रदेश सरकार का पिछहत्तरवां स्थापना दिवस मनाया गया था चौबीस जनवरी 2024 को। तो कौन से नंबर पर मनाया गया था पिछहत्तरवां स्थापना दिवस? चौबीस जनवरी 2024 को। चौबीस जनवरी उन्नीस सौ पचास में यूनाइटेड प्रोविंस का नाम बदलकर क्या रखा गया था? संयुक्त प्रांत का उत्तर प्रदेश नाम रखा गया था। ये इनिशिएटिव किसने लिया था फाउंडेशन डे बनाने का? तो इसका आंसर हो जाएगा राम नाईक। यहाँ पे योगी आदित्यनाथ जी दिया तो ये इनकरेक्ट है। तो करेक्ट स्टेटमेंट क्या हो जाएंगे यहाँ पे? हमारा आंसर सही हो जाएगा इसमें ए, एक और दो यहाँ पे सही, थर्ड स्टेटमेंट यहाँ पे रॉन्ग है। ठीक है, आंसर ए हो जाएगा इसमें। उत्तर प्रदेश दिवस मनाने की पहल वर्ष 2018 में तत्कालीन राज्यपाल राम नाईक ने शुरू की थी। 2018 से प्रत्येक वर्ष तीन दिनों तक मनाया जाता है। उत्तर प्रदेश सरकार ने नाबालिग बच्चों को गाड़ी चलाने की अनुमति देने वाले माता पिता या गाड़ी मालिकों पर पच्चीस हज़ार रुपये के जुर्माने के साथ कितनी कैद की सजा के प्रावधान को सख्ती से लागू किया है? तो तीन साल की कैद उनको होती है जो अपने या तो बच्चों को या तो फिर कोई भी व्यक्ति किसी माइनर को गाड़ी चलाने के लिए देता है, तो उसको पच्चीस हज़ार रुपये जुर्माना और तीन साल की सजा यहाँ पर हो सकती है। अयोध्या में राम मंदिर के भगवान रामलला के लिए किस देश या फिर राज्य से महावीर जैन किस राज्य के महावीर मंदिर ट्रस्ट की ओर से सोने का धनुष और बाण अर्पित किया गया था? जो रामलला के हाथ में आप सोने का धनुष बाण देख रहे हैं वो दिया गया था महावीर मंदिर ट्रस्ट की तरफ से। ये कहाँ पर स्थित है? ये बिहार में स्थित है, option number A. Project Bhishma चर्चा में रहा था। भीष्म क्या है? बेसिकली एक क्यूब है। क्यूब यानी कि मोबाइल हॉस्पिटल है। जैसे वैन होती थी, ठीक है, तो वैन में लिमिटेड सुविधाएं होती थी, इसमें अस्पताल जितनी सुविधा, एक चलते फिरते मोबाइल कैब आप कह सकते हैं, बड़ी गाड़ी कह सकते हैं, या फिर मोबाइल हॉस्पिटल भी उसको कह सकते हैं। आरोग्य मैत्री का हिस्सा है, प्रोजेक्ट आरोग्य मैत्री के तहत इसको बनाया गया। भीष्म का फुल फॉर्म क्या है? भारत हेल्थ इनिशिएटिव फॉर सहयोग, हित एंड मैत्री। ठीक है, हमारा आंसर क्या हो जाएगा इसमें? आंसर हो जाएगा D, both one and two correct. Correct कौन सा है? One and two. Oscar award विजेता प्रसिद्ध डॉक्यूमेंट्री फिल्म स्माइल पिंकी में मुख्य भूमिका निभाने वाली पिंकी उत्तर प्रदेश के किस जिले में बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ के ब्रांड एम्बेसडर के रूप में नियुक्त की गई है? तो ये स्माइल पिंकी किरदार में जो पिंकी का किरदार जिसने निभाया था वो मिर्ज़ापुर से बिलोंग करती है। बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ का एम्बेसडर कर रही है, उसकी उसका प्रचार प्रसार करेगी। ये कहाँ से? मिर्ज़ापुर से। उत्तर प्रदेश सरकार द्वारा अयोध्या के ट्रांसफॉर्मेशन के लिए नव्य अयोध्या नामक एक परियोजना शुरू की है, नव्य अयोध्या, सही है। इसके बाद उपराष्ट्रपति जगदीप धनखड़ ने उत्तर प्रदेश की राजधानी लखनऊ में दो दिवसीय अटल स्वास्थ्य मेले का उद्घाटन किया था। तो ये स्वास्थ्य मेला वगैरह कोई भी फेस्टिवल है उत्तर प्रदेश में, उसमें बहुत पूछा जाता है। उद्घाटन किसने किया? तो ये उपराष्ट्रपति जी ने किया था। हमारे एग्जाम में आ, दे सकते हैं कि प्रधानमंत्री जी ने किया था। ठीक है, कल स्वास्थ्य परिवार कल्याण मंत्रालय के अनुसार 12 जनवरी 2024 तक उत्तर प्रदेश राज्य में सभी राज्यों में से सबसे अधिक आयुष्मान कार्ड बना के इशू कर दिए गए हैं। तो ये भी सही है। हमारा आंसर हो जाएगा इस पर डी। सारे कथन यहाँ पे सही हैं, तीनों कथन सही है। आयुष्मान कार्ड जारी करने के मामले में उत्तर प्रदेश टॉप पर है, फिर मध्य प्रदेश है, फिर महाराष्ट्र है, फिर गुजरात है।
उत्तर प्रदेश राज्य औद्योगिक विकास प्राधिकरण यूपी सीडा के अनुसार निम्नलिखित में से किस एक क्षेत्र में उत्तर प्रदेश सरकार द्वारा पाँच गाँवों में से पाँच गाँवों में एक फार्मा पार्क स्थापित किया जा रहा है? तो बुंदेलखंड रीजन में पाँच गाँवों में ये स्थापित किया जा रहा है। ललितपुर जिला जो बुंदेलखंड के अंतर्गत आता है, यहाँ पे पाँच गाँव है, सईदपुर, गोडो गोडली किला, लारगन, करौंदा और रामपुर। पाँच गाँवों में एक फार्मा पार्क बनाया जा रहा है। ये बन रहा है कहाँ पे? बुंदेलखंड में। ऑप्शन नंबर डी यहाँ पे सही है। जनवरी 2024 में उत्तर प्रदेश के अयोध्या में राम मंदिर के उद्घाटन दिवस पर अपने राज्य में शराब बिक्री पर एक दिन के लिए रोक लगाने वाला पहला राज्य कौन सा बना था? तो ड्राई डे सबसे पहले अनाउंस किया था छत्तीसगढ़ ने। ऑप्शन नंबर बी यहाँ पे सही है। उत्तर प्रदेश के संबंध में कौन सा कथन सही है? योगी आदित्यनाथ जी ने अनाउंस किया था कि उत्तर प्रदेश भारत की दूसरी सबसे बड़ी अर्थव्यवस्था वाला राज्य बन गया था। सबसे बड़ी अर्थव्यवस्था महाराष्ट्र की है, उसके बाद उत्तर प्रदेश आ चुका है। वन ट्रिलियन डॉलर की अर्थव्यवस्था बनना है उत्तर प्रदेश को कब तक? 2027 तक, जब भारत पाँच ट्रिलियन डॉलर की अर्थव्यवस्था बन रहा होगा, ठीक है। इसके बाद राज्य की कुल जीडीपी 2022-23 में इक्कीस दशमलव आठ पाँच लाख करोड़ रुपए से अधिक हो गई है। ये स्टेटमेंट रॉन्ग है। एग्जैक्ट फिगर क्या है? इंक्रीज टू मोर देन टू बाईस दशमलव पाँच आठ लाख करोड़ रुपए से ये इंक्रीज हुई है। तो आंसर इसमें क्या हो जाएगा? आंसर हो जाएगा इसमें one and two only, C. इसके बाद आ जाएँगे हम लोग। जनवरी 2024 में निम्नलिखित में से किसने उत्तर प्रदेश में 928 पीएम श्री स्कूलों का शुभारंभ किया है? तो संयुक्त रूप से शिक्षा मंत्री धर्मेंद्र प्रधान ने और उत्तर प्रदेश के सीएम जी ने इनॉग्रेट किया था इसको। बोथ ए एंड बी यहाँ पे ज्वाइंटली, यानी कि नौ सौ अट्ठाईस पीएम श्री स्कूलों का उद्घाटन राज्यपाल और माफ़ कीजिएगा शिक्षा मंत्री और हमारे मुख्यमंत्री ने किया है। अहमदाबाद से अयोध्या की डायरेक्ट फ्लाइट का वर्चुअल माध्यम से उद्घाटन किसने किया था? ए ग्यारह जनवरी 2024 को सीएम जी ने। ऑप्शन नंबर डी यहाँ पे सही है। दिव्य अयोध्या ऐप के बारे में क्या सही है? दिव्य अयोध्या पर्यटन मोबाइल ऐप और अयोध्या पुलिस की आधिकारिक वेबसाइट का शुभारंभ सीएम जी ने किया था, ये सही। इसके बाद दिव्य अयोध्या मोबाइल एप्लीकेशन ये अयोध्या डेवलपमेंट अथॉरिटी ने बनाया है, ये भी सही है। हमारा आंसर हो जाएगा इसमें C, one and two both correct, C. आगे बढ़ते हैं हम लोग। उत्तर प्रदेश सरकार ने जनवरी 2024 में निम्नलिखित में से किस औद्योगिक निकाय के विस्तार के लिए उनतीस हज़ार चालीस करोड़ रुपए की मंजूरी दी है? यूपी एक्सप्रेसवे औद्योगिक विकास प्राधिकरण, यूपी सीडा और यमुना एक्सप्रेसवे औद्योगिक विकास प्राधिकरण, तो तीनों के लिए ये बजट आया है। तो हमारा आंसर हो जाएगा इसमें डी, उपर्युक्त में से सभी यहाँ पे सही है, सभी। कुल मिलाकर औद्योगिक विस्तार के लिए आठ हज़ार करोड़ रुपए अलग यहाँ पे रखे गए थे बजट दो हज़ार तेईस चौबीस में, तो औद्योगिक विकास पर काफ़ी फोकस यहाँ पे उत्तर प्रदेश में किया जा रहा है। जनवरी 2024 में लखनऊ में आयोजित तीन दिवसीय नो योर आर्मी फेस्टिवल का उद्घाटन किसने किया था? लखनऊ में नो योर आर्मी फेस्टिवल का उद्घाटन किसने किया था? इसका उद्घाटन भी योगी आदित्यनाथ जी ने किया था। एग्जाम में आपको ये वाला ऑप्शन जरूर देंगे रक्षा मंत्री का, लेकिन इसको आप सही नहीं मानिएगा, ठीक है। योगी आदित्यनाथ जी ने इसका उद्घाटन किया था नो योर आर्मी फेस्टिवल का। इसके बाद उत्तर प्रदेश के पहले उन्नत बाल चिकित्सा केंद्र के बारे में गलत कथनों का यहाँ पे चयन करना है। तो पहला है कि उत्तर प्रदेश मंत्रिमंडल ने राज्य का पहला उन्नत बाल चिकित्सा केंद्र लखनऊ में स्थापित करने की अनुमति दे दी है। तो first states advanced paediatric centre जो है खुलेगा लखनऊ में, और ये कहाँ पे खुलेगा? संजय गांधी पीजीआई में, ठीक है, संजय गांधी पीजीआई में state का एडवांस लेवल का पीडियाट्रिक सेंटर खुलने वाला है। एस्टिमेटेड कॉस्ट इसकी रखी जाएगी करीब 200 करोड़ रुपए। तो ये भी सही है, तो हमारा आंसर इसमें हो जाएगा, तीनों कथन यहाँ पे सही है, तो नन ऑफ the above यहाँ पे सही है, उपर्युक्त में से कोई नहीं। आंसर हो जाएगा डी। उत्तर प्रदेश सरकार ने नोएडा को दिल्ली से जोड़ने के लिए कितने रुपए की रैपिड रेल परियोजना को मंजूरी प्रदान कर दी है? कितने हज़ार करोड़ रुपए की है? सोलह हज़ार करोड़ रुपए की। Option number C. Noida international airport जो जेवर में बन रहा है ग्रेटर नोएडा में, इसको दिल्ली के इंदिरा गांधी इंटरनेशनल एयरपोर्ट से जोड़ने की बहुत महत्वाकांक्षी परियोजना है। सोलह हज़ार करोड़ रुपए का ये रैपिड रेल कॉरिडोर यहाँ पे बनेगा। भगवान रामलला की मूर्ति पर एक सूर्य तिलक लगाया गया है, बहुत एडवांस लेवल का सिस्टम है, ठीक है। तो पहला स्टेटमेंट तो ये सही है कि रामलला की मूर्ति पर लगाया गया है। ये एक सिस्टम है जो डिज़ाइन किया गया है कि उनके फॉरहेड पर सनलाइट पड़े, उनके तिलक में सनलाइट पड़े। ये प्रोजेक्ट जो है बनाया है central building research institute C B R I के जो टीम ने बनाया है। ओडिशा के साइंटिस्ट सरोज कुमार ने इसको लीड किया था। इसमें किसी प्रकार की electricity electricity battery, iron, steel का प्रयोग नहीं किया गया है। सिंपली एक इंजीनियरिंग मार्वल है कि जो पहली सनलाइट है वो रामलला के माथे के तिलक पर पड़े। इसमें सिंपली एक मिरर और लेंस का उपयोग किया गया है जो इंश्योर करता है कि सन की रेस डायरेक्टली रामलला के फोरहेड पर पड़े, ठीक है, नून में, यानी कि दिन के समय में। तो हमारा आंसर इसमें हो जाएगा डी, सारे कथन यहाँ पे सही है, तीनों स्टेटमेंट यहाँ पे सही है। उत्तर प्रदेश के सीएम जी ने किस नदी पर यूपीएसटीडीसी द्वारा UPSTTC द्वारा संचालित राज्य के पहले फ्लोटिंग वातानुकूलित रेस्टोरेंट का उद्घाटन किया है? तो फ्लोटिंग एयर कंडीशन रेस्टोरेंट ये UPSDTC का ये बना है यमुना रिवर पर। उत्तर प्रदेश tourism development corporation, इसी को यहाँ पे बोला जा रहा है UPSDTC, Uttar Pradesh state tourism development corporation है। और अगर पूछे कहाँ पे किया गया था तो प्रयागराज में, तो प्रयागराज में बना है यमुना रिवर के ऊपर। ऑप्शन नंबर ए यहाँ पे सही है। 24 जनवरी 2024 को केंद्रीय स्वास्थ्य और परिवार कल्याण मंत्री डॉक्टर मनसुख मंडाविया ने उत्तर प्रदेश के गणेश शंकर शंकर विद्यार्थी मेमोरियल मेडिकल कॉलेज में एक सुपर स्पेशलिटी ब्लॉक का वर्चुअल उद्घाटन किया है। तो सुपर स्पेशलिटी ब्लॉक का उद्घाटन किया है तो आपको पता होना चाहिए जीएसवीएम है कहाँ। जीएसवीएम है कानपुर नगर में। ऑप्शन नंबर बी यहाँ पे सही है, कानपुर नगर में। कानपुर में All India Institute of Speech and Hearing satellite centre की भी आधारशिला यहाँ पे रखी गई है, यहाँ पे बनेगा और उत्तर भारत का पहला अत्याधुनिक केंद्र होगा जब ये बन जाएगा पूरा। तो काफ़ी सारे इवेंट्स हुए उत्तर प्रदेश में जनवरी मंथ में। उत्तर प्रदेश में कानपुर में मल्टी एजेंसी सेंटर खोला जाएगा जो I B, N I A, raw जैसी खुफिया एजेंसियों से अपना इंटेलिजेंस इनपुट साझा करने में सक्षम बनाएगा। तो स्टेटमेंट सही है। काशी रोपवे जो वाराणसी में बन रहा है ये लॉर्ड शिवा से इंस्पायर्ड है और अभी ये बन रहा है, तो देखते हैं कब तक ये तैयार होता है। डॉल्फिन सेंचुरी ये प्रपोज की गई है सहसोन नामक रीजन में जो कि चंबल वाइल्ड लाइफ सेंचुरी में पड़ता है। तो ये वन टू थ्री यहाँ पे सही हो जाएगा। ऑप्शन नंबर सी यहाँ पे सही है, वन टू थ्री।
ऑप्शन नंबर यहाँ पे सही है सी। जनवरी 2024 में उत्तर प्रदेश ने अयोध्या में सौर ऊर्जा से चलने वाली स्ट्रीट लाइट की सबसे लंबी लाइन स्थापित करके एक वर्ल्ड रिकॉर्ड बना दिया है। इससे पहले ये वर्ल्ड रिकॉर्ड किसके नाम था? तो इससे पहले ये वर्ल्ड रिकॉर्ड नाम था सऊदी अरब के, आ, लेकिन अब ये रिकॉर्ड भारत में बना लिया गया उत्तर प्रदेश में अयोध्या में सबसे लंबी लाइन यहाँ पे स्ट्रीट लाइटों की सबसे लंबी पंक्ति जो सौर ऊर्जा से संचालित हो। दस दशमलव दो किलोमीटर का जो स्ट्रेच है गुप्तार घाट से लक्ष्मण घाट तक, उसके बीच यहाँ पे लगाई गई थी लाइटिंग। 18 जनवरी 2024 को प्रधानमंत्री जी ने अयोध्या के राम मंदिर पर छह विशेष डाक टिकट स्मारक और विश्व भर से भगवान राम को समर्पित डाक टिकटों वाली एक बुकलेट का अनावरण किया है। तो मुझे बताना है कि ये जो कमेमोरेटिव स्टाम्प है सिक्स, इसमें किसको नहीं दर्शाया गया है? तो इसमें नहीं दर्शाया गया है लॉर्ड गरुड़ को, यानी भगवान गरुड़ को। ऑप्शन नंबर सी यहाँ पे सही है। राम मंदिर को, भगवान गणेश को, भगवान हनुमान को, जटायु, वे केवटराज माँ शबरी को दिखाया गया है इसमें। आंसर यहाँ पे सी सही होगा। इसके बाद ऊर्जा सक्षम ई बोट के बारे में क्या सही है? भारत की पहली ऊर्जा सक्षम इलेक्ट्रिक बोट है। सरयू नदी में इसको जो है लॉन्च किया गया है। पहला स्टेटमेंट सही है। इस बोट को किसने डेवलप किया है? Uttar Pradesh new and renewable energy agency UP NEDA ने। तो उत्तर प्रदेश की एजेंसी है। India first solar powered enabled boat है जो सरयू रिवर में छोड़ी गई है। यूपी नेडा ने अयोध्या में सरयू रिवर पर इस सौर ऊर्जा संचालित नाव सेवा के नियमित संचालन की योजना की रूपरेखा तैयार कर ली है। तो रेगुलर चलेगी। तो हमारा आंसर इसमें हो जाएगा डी। सभी कथन यहाँ पे सही है, डी यहाँ पे सही है। उत्तर प्रदेश सरकार ने वृद्धाश्रम में आश्रय हासिल करने में बेघर बुजुर्गों की मदद करने के लिए जो एल्डर लाइन शुरू की है उसका नंबर क्या है? तो एल्डर लाइन का नंबर शुरू किया है one four five six seven, one four five six seven, option number A. Bharat का पहला केंद्र वित्त पोषित गौ अभ्यारण्य के बारे में क्या सही है? भारत का पहला केंद्र वित्त पोषित गाय अभ्यारण्य उत्तर प्रदेश के मुजफ्फरपुर मुजफ्फरनगर जिले में, माफ कीजिएगा, तैयार हो चुका है। मुजफ्फरपुर बिहार में, मुजफ्फरनगर उत्तर प्रदेश में। हमेशा ध्यान रखिए, कभी कभी मैं कंफ्यूज होता हूँ बोलने में, आप लोग नहीं होइएगा। सेंचुरी ये बिल्ड की गई है पचास एकड़ में, चौसठ करोड़ रुपए राष्ट्रीय गोकुल मिशन के अंतर्गत इसमें खर्च किए गए हैं। राष्ट्रीय गोकुल मिशन किसके अंतर्गत काम करता है? Ministry of fisheries, animal husbandry और डेयरिंग के अंतर्गत। पहला स्टेटमेंट सही, दूसरा सही, तीसरा सही। आंसर यहाँ पे हो जाएगा डी। मस्जिद मोहम्मद बिन अब्दुल्ला के बारे में गलत कथनों का चयन करना है। तो गलत कथन यहाँ पे ढूंढना है। मस्जिद का निर्माण अयोध्या से 25 किलोमीटर दूर धन्नीपुर विलेज में किया जाना है, जहाँ पर जमीन अलॉट की गई थी राम मंदिर फैसला आने पर। सही। इंडो इस्लामिक कल्चरल फाउंडेशन इसका कंस्ट्रक्शन स्टार्ट स्टार्ट करेगा मई 2024 से। प्रॉफिट मोहम्मद के नाम पर इसका नाम रखा जाएगा मस्जिद का। सही। तो तीनों स्टेटमेंट सही है, तो कोई भी इनकरेक्ट नहीं है। आंसर यहाँ पे हो जाएगा डी। राम मंदिर के लिए बहुत सारी चीजें अनेक लोगों ने अपनी तरफ से अर्पित की है। तो वर्ल्ड्स लार्जेस्ट लॉक ये किसने अर्पित किया? अलीगढ़ से। अलीगढ़ के एक लोहार है, उन्होंने अर्पित किया है 400 किलो का ताला। ऑप्शन नंबर सी यहाँ पे सही है। इसकी चाबी का वजन जो है 30 किलोग्राम है।
निम्नलिखित में से गलत कथन कौन सा है? आगरा के एसएन मेडिकल कॉलेज में जानवरों से मनुष्यों में फैलने वाली बीमारियों की जांच करने के लिए राष्ट्रीय रोग नियंत्रण केंद्र नई दिल्ली से समझौता इसका हुआ है, तो सही है। इसके बाद है बनारस हिंदू यूनिवर्सिटी ने एक अनोखा यहाँ पे रिकॉर्ड हासिल कर लिया है। गीता के उर्दू अनुवाद पर भारत में पहला रिसर्च यहाँ पे होने जा रहा है, सही। हमारा आंसर इसमें हो जाएगा C, one and two both correct. Actually ऊपर नॉट करेक्ट पूछा है तो आंसर डी होगा, none of the above, D. इसके बाद नेचर एंड बर्ड फेस्टिवल 2024 के लिए सही कथन का चयन करना है। Nature and bird festival Uttar Pradesh सरकार के नेतृत्व में 27 जनवरी से 2 फरवरी तक चला था। वर्ल्ड वेटलैंड डे पर बर्ड फेस्टिवल का आयोजन यहाँ पे किया गया था, सही। बर्ड फेस्टिवल का आयोजन कहाँ पे किया गया? चंद्रशेखर आजाद पक्षी विहार नवाबगंज उन्नाव में जो है वहाँ पे इसका आयोजन किया गया था। बर्ड फेस्टिवल का आयोजन वन विभाग के साथ अन्य विभागों एवं संस्थाओं यथा शैक्षणिक संस्थानों, वन्यजीव फोटोग्राफर आदि की सहभागिता इसमें देखी गई थी। हमारा आंसर क्या हो जाएगा? सी यहाँ पे सही है, तीनों स्टेटमेंट यहाँ पे सही है। वाराणसी अपने सभी वार्डों के लिए थ्री डी शहरी स्थानिक डिजिटल ट्विन्स विकसित करने वाला भारत का पहला शहर बनने की ओर अग्रसर है। ये इनिशिएटिव सबसे पहले कहाँ पे शुरू किया गया था? तो ये इनिशिएटिव सबसे पहले जयपुर में शुरू हुआ था, उसी की तर्ज पे वाराणसी अपने सभी वार्डों का एक three D urban spatial digital twin बनाने वाला है। अभी क्या चीज़ है ये मैं थोड़ा सा नहीं बताऊंगा, अभी आपको बाद में बताऊंगा, क्योंकि इसमें थोड़ा एक वीडियो ही बनाना पड़ सकता है। लाइडार का इसमें यूज होता है, light detection and ranging technique का, इसको बाद में बताएंगे, लेकिन ये कहाँ बन रहा है ये आपको पता होना चाहिए, ठीक है। ये वाराणसी में बन रहा है, इसको सबसे पहले हालांकि जयपुर में शुरू किया गया था, option number B. Uttar Pradesh interoperable criminal justice platform पर एंट्रीज दर्ज करने वाला पहले स्थान पर रहने वाला राज्य है लगातार कई वर्षों से, ठीक है, ये भी सही है। इसके बाद मल्टी इंस्टीट्यूशनल रिसर्चर्स की एक टीम ने जो आईआईटी से है, इसने एक ऐसा स्पेशल मेटल डेवलप किया है जो हाई एंट्रोपी मिश्र धातु है, जो कि ग्रीन हाइड्रोजन को पानी से अलग कर सकता है, यानी कि special metal high entropy alloy capable of separating green hydrogen from water, water से ग्रीन हाइड्रोजन सेपरेट कर सकता है। ये भी सही है, आंसर यहाँ पे हो जाएगा C, one and two both correct, C. Kanpur में उत्तर प्रदेश का पहला ग्रीन हाइड्रोजन प्लांट स्थापित किया गया है राष्ट्रीय शर्करा संस्थान में, नेशनल शुगर इंस्टीट्यूट में, ध्यान रखिएगा। इसके बाद जनवरी 2024 में पर्वतारोही और सेना से रिटायर्ड वीरेंद्र सिसोदिया ने गणतंत्र दिवस पर अफ्रीका के सबसे ऊंचे पर्वत किलिमंजारो पर चढ़ाई कर राम मंदिर का और राम मंदिर का जो मतलब झंडा है वो और तिरंगा झंडा लहराया। वीरेंद्र सिसोदिया उत्तर प्रदेश के किस नगर से बिलोंग करते हैं? वीरेंद्र सिसोदिया बिलोंग करते हैं लखनऊ से, ऑप्शन नंबर सी। उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री जी ने जनवरी 2024 में अयोध्या से आठ शहरों के लिए स्पाइस जेट की विमान सेवा शुरू की है। आठ शहरों में कौन सा शामिल नहीं है? तो इसमें अयोध्या नहीं शामिल है, ऑब्वियस सी बात है, अयोध्या से तो कनेक्ट ही कर रहे हैं। तो अयोध्या से लेकर कहाँ तक चलेगी फ्लाइटें? अभी फिलहाल दिल्ली, चेन्नई, पटना, जयपुर, दरभंगा, मुंबई, बेंगलुरु को कनेक्ट किया गया है। ऑप्शन नंबर ए यहाँ पे सही है। उत्तर प्रदेश सरकार ने निम्नलिखित में से किस शहर में पच्चीस हजार घरों में सौर छत यानी रूफटॉप सोलर पैनल्स लगाने की यहाँ पे घोषणा की है? तो पच्चीस हजार रूफटॉप सोलर पैनल्स लगाए जाएंगे वाराणसी में, ऑप्शन नंबर सी।
उत्तर प्रदेश सेमीकंडक्टर पॉलिसी करने वाला लागू करने वाला या चौथा राज्य है पूरे भारत में। कौन सा वो पहला state है जिसने पॉलिसी को अप्रूव किया था? तो सेमीकंडक्टर पॉलिसी सबसे पहले गुजरात लाया था, हमने मंथली करंट अफेयर वीडियो में बताया भी है। उत्तर प्रदेश का रैंक फोर्थ है सेमीकंडक्टर पॉलिसी लागू करने में। सेमीकंडक्टर पॉलिसी अप्रूव की गई है जनवरी 2024 में। इसके बाद हाल ही में चर्चा रहे येलो, ऑरेंज और ग्रीन अलर्ट के संबंध में कौन सा कथन सही है। येलो अलर्ट ये डिनोट करता है कि बैड वेदर कंडीशंस हैं और जो है और भी खराब हो सकता है वेदर, इस वजह से आप सतर्क रहें। ऑरेंज अलर्ट में ये होता है कि बहुत ही खराब वेदर एक्सपेक्ट किया जाता है और ट्रांसपोर्ट, रेल, रोड डिस्ट्रप्शन हो सकता है। ग्रीन अलर्ट का मतलब है कि वेदर इवेंट कोई ऐसा हो सकता है लेकिन कोई घबराने वाली बात नहीं है या फिर एडवाइजरी इशू करने की जरूरत नहीं है। तो ये तीनों स्टेटमेंट सही है। अभी बीच में मौसम खराब हुआ था उत्तर प्रदेश में काफ़ी, तो ये कुछ ऑरेंज अलर्ट कई जगह पर जारी किया गया था। तो हमारा आंसर क्या हो जाएगा इसमें? हमारा आंसर हो जाएगा यहाँ पे डी, सारे कथन यहाँ पे सही है। सबसे पहले अपॉइंटमेंट सेक्शन यानी कि नियुक्तियाँ। आईपीएस अधिकारी प्रशांत कुमार ये नए एक्टिंग डीजीपी बने हैं उत्तर प्रदेश के। उत्तर प्रदेश के डीजीपी विजय कुमार थे, ये नई अब पोस्ट पर हैं, इनको रिप्लेस किया गया है प्रशांत कुमार के द्वारा। प्रशांत कुमार का जो टेन्योर है ये मई 2025 तक रहने वाला है। क्रिकेटर दीप्ति शर्मा, दीप्ति शर्मा खेलती हैं इंडियन विमेंस क्रिकेट टीम से। उत्तर प्रदेश में इनको डीएसपी बनाया गया है। कई सारे राज्यों में ये प्रथा है स्पोर्ट्स में अच्छा करने वाले प्लेयर्स को विभिन्न एडमिनिस्ट्रेटिव पोस्ट देना, तो उसी क्रम में दीप्ति शर्मा को डीएसपी अभी यहाँ पे बनाया गया है। दीप्ति शर्मा जो है कहाँ के रेजिडेंट है? आगरा, उत्तर प्रदेश के। इसके बाद अवार्ड्स एंड ऑनर्स देख लेते हैं फेब मंथ के। भारत रत्न 2024, भारत रत्न पांच अवार्डीज को दिया गया था जनवरी में। चौधरी चरण सिंह उनमें से हैं जो उत्तर प्रदेश को बिलोंग करते हैं। L K Advani, M S Swaminathan, Karpoori Thakur, Narasimha Rao, ये अवार्डीज हैं, इनके नाम भी ध्यान रखना है आपको। चौधरी चरण सिंह का जन्म स्थान मेरठ है उत्तर प्रदेश में। पूर्व प्रधानमंत्री, गृह मंत्री रह चुके हैं उत्तर प्रदेश के, दो बार मुख्यमंत्री रह चुके हैं चौधरी चरण सिंह। भारत रत्न प्राप्त करने वाले उत्तर प्रदेश के बारहवें व्यक्ति हैं और उत्तर प्रदेश से प्रधानमंत्री बनने के बाद भारत रत्न पाने वाले छठे नेता ये बने हैं। इसके बाद रानी लक्ष्मी बाई पुरस्कार और लक्ष्मण पुरस्कार। रानी लक्ष्मी बाई पुरस्कार और लक्ष्मण पुरस्कार उत्तर प्रदेश सरकार के द्वारा स्पोर्ट्स एक्सीलेंस के लिए दिए जाते हैं, ध्यान रखना है, खिलाड़ियों को दिया जाता है। तो लक्ष्मण पुरस्कार मिलता है पुरुष वर्ग में अखिल श्योराण को शूटिंग के लिए, राजकुमार पाल को हॉकी के लिए, अजीत सिंह को पैरा एथलेटिक्स में ये दिया गया लक्ष्मण पुरस्कार। रानी लक्ष्मीबाई पुरस्कार महिला वर्ग में किरण बालियान को एथलेटिक्स में, सिमरन को पैरा एथलेटिक्स में और जैनब खातून को पावर लिफ्टिंग में। तो ये पुरस्कार हैं, तीनों अवार्डीज के नाम आपको दोनों ही कैटेगरीज में ध्यान रखना चाहिए। फिर उत्तर प्रदेश में कला विभूतियों को कई सारे सम्मान दिए गए थे संस्कृति विभाग के द्वारा। तो इसमें जैन संस्कृति संवर्धन पुरस्कार है, संत कबीर अकादमी पुरस्कार, बिरजू महाराज कथक सम्मान, बाबा योगेंद्र कला सम्मान, संगीत नाटक अकेडमी का आचार्य भरत मुनि सम्मान। तो इनके अवार्डीज के नाम एक बार देख सकते हैं। अभी तक इनमें पूछा नहीं गया है कुछ भी, लेकिन हम देखते हैं हर बार, हो सकता है मैचिंग में आ जाए अलग अलग अवार्डीज़ के नाम मिलाने को अवार्ड से। तो एक बार देख लीजिए इसको। उत्तर प्रदेश उत्तर प्रदेश लोक एवं जनजाति संस्कृति संस्थान लखनऊ का बिरसा मुंडा जनजाति सम्मान, अंतर्राष्ट्रीय बौद्ध संस्थान लखनऊ का बौद्ध संस्कृति संवर्धन सम्मान, ये सब देख लीजिएगा इसको। आगे बढ़ते हैं हम लोग। आगे है डिफेंस में फेब 2024 में एक इंपॉर्टेंट न्यूज़ आई है। अडानी ग्रुप ने इंडिया का फर्स्ट और साउथ एशिया का largest ammunition missile manufacturing complex यहाँ पे खोला है, साढ़ नामक जगह पर कानपुर में, उत्तर प्रदेश में। कानपुर के साढ़ नामक जगह पर largest ammunition missile manufacturing complex खोला है, जो पूरे साउथ एशिया का लार्जेस्ट है, भारत का पहला है। उत्तर प्रदेश defence industrial corridor जो एक कह सकते हैं महत्वाकांक्षी परियोजना है, इसमें छह नोड्स हैं। तो जैसे कानपुर नोड है तो कानपुर में इन्वेस्टमेंट यहाँ पे किया है अडानी ग्रुप ने। तो ऐसे ही कई जगह पर कई सारी चीज़ें यहाँ पे चलती हुई देखने को मिलेंगी। इसमें बेसिक आपको पता होना चाहिए कि उत्तर प्रदेश defence industrial corridor जो बन रहा है उसका नोड्स कहाँ कहाँ पे हैं, यानी कि कहाँ कहाँ पे कॉम्प्लेक्स बनेंगे। तो लखनऊ, कानपुर, अलीगढ़ ये इधर हो गए, आगरा इधर वेस्ट यूपी में, फिर झांसी यहाँ पे साउथ में, और चित्रकूट यहाँ पे। तो ये छः नोड है, इनमें से एक नोड जो कानपुर में बन रहा है, इसमें इन्वेस्टमेंट किया है अडानी ग्रुप ने। तो कानपुर में बेसिकली गोला बारूद और मिसाइलों का निर्माण किया जाएगा, दो बड़े प्लांट खोले जाएंगे। दक्षिण एशिया में अब तक का सबसे बड़ा रक्षा मैन्युफैक्चरिंग कॉम्प्लेक्स होगा। लगभग तीन हज़ार करोड़ रुपए का इन्वेस्टमेंट अडानी ग्रुप ने करने का इसमें फैसला किया है। आगे ये बनेगा, इसकी आधारशिला रखी गई है। समिट सेक्शन में देख लेते हैं ग्राउंड ब्रेकिंग समारोह। ग्राउंड ब्रेकिंग समारोह जो है इसमें होता क्या है बेसिकली, जो कई जगह से इन्वेस्टमेंट आता है उत्तर प्रदेश में, उसको एक्चुअल में ग्राउंड पे लाने की शुरुआत होती है, इसी को हम लोग ग्राउंड ब्रेकिंग सेरेमनी बोलते हैं। ठीक, ground breaking ceremony Uttar Pradesh ने पहले भी की है 2018 में और अभी ये latest किया है 19 से 21 फरवरी 2024 के बीच लखनऊ के इंदिरा गांधी प्रतिष्ठान में ग्राउंड ब्रेकिंग सेरेमनी का आयोजन यहाँ पे किया गया था। मोदी जी को बुलाया गया इसमें और कई सारे निवेश को धरातल पर लाने के लिए भूमि पूजन बेसिकली किया गया। अब ज़्यादा इसमें डिटेल में नहीं जाएंगे, लेकिन जो मेजर परियोजनाएं हैं जो बनने वाली, जैसे चंदौली में एक एकीकृत टाउनशिप बनेगी 333 एकड़ को कवर करने वाली। चंदौली में एक वर्ल्ड ट्रेड सेंटर का भी विकास किया जाना है। तो वर्ल्ड ट्रेड सेंटर कहाँ पे बनेगा? चंदौली में। नोएडा डेवलपमेंट कंपनी द्वारा जो है यहाँ पे बनाया जाएगा चंदौली में वर्ल्ड ट्रेड सेंटर। तो ये है कुल मिलाकर के दो major important aspect ground breaking ceremony के, इसको ध्यान रखिएगा। आगे यूपी भारत में विदेशी निवेश के लिए एक उभरता हुआ गंतव्य नाम से एक सम्मेलन हुआ था राजधानी लखनऊ में, 20 फेब को हुआ था इसी ग्राउंड ब्रेकिंग सेरेमनी के दौरान। UP an emerging destination for foreign investment in India in India conference.
अब जो ये आंकड़े हैं प्रीलिम्स के लिए तो बहुत ज़रूरी नहीं है, लेकिन मेंस के लिए ज़रूरी हो सकते हैं। उत्तर प्रदेश का जो ग्रोथ स्टोरी है उसके बारे में आप लिखेंगे या फिर उत्तर प्रदेश कैसे इन्वेस्टमेंट अट्रैक्ट कर रहा है उसके बारे में कोई फिगर आपको देना हो तो जो मुख्यमंत्री जी ने बताया है ये फिगर आप दे सकते हैं कि एफडीआई अमाउंट जो उत्तर प्रदेश में दो हज़ार में आती थी, सन 2000 में सत्रह सालों में ये चार गुना हो गई है, ठीक है, फोर टाइम्स यहाँ पे बढ़ा है। बीमारू जो state कहा जाता था, आशीष बोस जो डेमोग्राफर थे उन्होंने नाइनटीन एटीज़ में जो एक रिपोर्ट बनाई थी उसमें बीमारू state कहा था उत्तर प्रदेश को। यू से उत्तर प्रदेश है, आर से राजस्थान है, एम ए से मध्य प्रदेश है, ठीक है, और बी आई से बिहार है। तो ये बीमारू state कहे जाते थे, ठीक है, बिहार, मध्य प्रदेश, राजस्थान, उत्तर प्रदेश। तो बीमारू state की अपनी छवि को तोड़ने का काम किया उत्तर प्रदेश ने, ये सब कहा गया था मुख्यमंत्री जी के द्वारा। सड़सठवीं अखिल भारतीय पुलिस ड्यूटी मीट ये लखनऊ में हुई थी, रेलवे सुरक्षा बल द्वारा, आरपीएफ द्वारा आयोजित किया गया था इसको लखनऊ उत्तर प्रदेश में। बस इतना ध्यान रखना काफ़ी है। स्कीम्स कैंपेन में आ जाएंगे। फाइलेरिया उन्मूलन के लिए मिशन ये चलाया गया था उत्तर प्रदेश में, सत्रह जिलों में अभियान चलाया गया था। मेगा ड्रग एडमिनिस्ट्रेशन कैंपेन था ये बेसिकली एमडीए। इसमें फाइलेरिया की ड्रग्स के बारे में awareness क्रिएट की जाती है, वितरण भी किया जाता है कई जगह पर। फाइलेरिया को उत्तर प्रदेश कब तक उन्मूलन करना चाहता है? 2026 तक। केंद्र सरकार ने कब तक का लक्ष्य रखा है इसको एलिमिनेट करने का? 2027 तक, ठीक है, ये ध्यान रखिएगा। कन्या सुमंगला योजना में जो मौद्रिक लाभ दिया जाता है उसमें वृद्धि की गई है, मॉनेटरी बेनिफिट यहाँ पे बढ़ा दिया गया है। तो अप्रैल 2024 से पंद्रह हज़ार रुपये सालाना से बढ़ा करके पच्चीस हज़ार रुपये प्रति लाभार्थी सालाना यहाँ पे कर दिया गया है। अच्छा, कन्या सुमंगला की राशि एक बार में नहीं मिलती है, ये वन टाइम राशि नहीं होती है, ये विभिन्न स्टेजेस में गर्ल चाइल्ड जब जैसे जैसे बड़ी होती है उस हिसाब से दी जाती है। जैसे जन्म के समय, सारी वैक्सीनेशन पूरी होने के बाद, एडमिशन के समय, टेंथ ट्वेल्थ पास करते समय और शादी के समय, ये सब है। तो उत्तर प्रदेश के महिला कल्याण विभाग ने बहुआयामी उद्देश्यों से इसको शुरू किया था 2019 में। तो कन्या सुमंगला का बाद 2019 में, और ये बहुआयामी उद्देश्य बहुत इंपॉर्टेंट टर्म है क्योंकि इसके बारे में एसीएफ पेपर में आया था कि इसका उद्देश्य क्या है। इसका मल्टीफोल्ड ऑब्जेक्टिव है। इसका उद्देश्य कन्या भ्रूण हत्या का उन्मूलन, लैंगिक समानता का संवर्धन करना, बाल विवाह को रोकना, लड़कियों को के स्वास्थ्य और शिक्षा का संवर्धन करना, इस क्षेत्र में सुधार करना, आत्मनिर्भर बनाना लड़कियों को और लड़कियों के प्रति सकारात्मक सामाजिक धारणा विकसित करना। ये सब मल्टीफोल्ड ऑब्जेक्टिव हैं, सभी ऑब्जेक्टिव देख लीजिएगा, ठीक है। रैंक्स रिपोर्ट्स इंडेक्स पे आ जाते हैं। All India survey of higher education report आई थी हायर एजुकेशन डिपार्टमेंट की तरफ से। भारत में सबसे ज़्यादा विदेशी छात्र जिन राज्यों में पढ़ने आते हैं उसमें उत्तर प्रदेश का स्थान चौथा है और विदेशी छात्र यहाँ पर अध्ययन कर रहे हैं तैंतालीस सौ तेईस। State of India digital economy 2024 अंतर्राष्ट्रीय आर्थिक संबंधों पर भारतीय अनुसंधान परिषद यानी Indian Council for Research on International Economic Relations ने कहा है कि अर्थव्यवस्था के डिजिटलीकरण के मामले में उत्तर प्रदेश पूरे राज्य में बारहवें स्थान पर है, ट्वेल्थ पर है।
ईवी अवसंरचना विकास report bureau bureau of energy efficiency ने जारी की थी। इसमें कहा है कि number of registered electric vehicles के मामले में उत्तर प्रदेश जो है टॉप पर है। यहाँ पर 7.4 लाख इलेक्ट्रिक व्हीकल्स जो है रजिस्टर किए गए हैं। उसके बाद महाराष्ट्र का नंबर आता है, ये महाराष्ट्र काफ़ी पीछे है उत्तर प्रदेश से। यहाँ पर 4.15 लाख इलेक्ट्रिक व्हीकल्स चलते हैं। इलेक्ट्रिक व्हीकल्स की संख्या के मामले में उत्तर प्रदेश यहाँ पे टॉप पर है, लेकिन चार्जिंग स्टेशन की संख्या के मामले में कर्नाटक टॉप पर है। ये दोनों चीज़ें ध्यान रखिएगा। Most valuable company of Uttar Pradesh, international publishing group Hurun India के द्वारा यह रिपोर्ट आई थी कि राज्य की सबसे मूल्यवान कंपनी वाले शीर्ष जिले, यानी कि सबसे ज़्यादा कंपनीज कहाँ पे कार्यरत हैं, तो नोएडा में है, ऑब्वियस सी बात है, हमेशा से है, फिर दो कानपुर में, फिर गाजियाबाद में, फिर आगरा में। तो ये यहाँ पे रिपोर्ट थी। और उत्तर प्रदेश की सबसे मूल्यवान कंपनी के रूप में कौन सी है? H C L. H C L पहले स्थान पर है। इसके बाद आ जाएंगे यूपी हेल्थ रैंकिंग डैशबोर्ड। जनवरी 2024 का डैशबोर्ड आया था। इसमें स्वास्थ्य रैंकिंग में वाराणसी ने आठवीं बार शीर्ष स्थान इसमें बरकरार रखा है, ठीक है, यूपी हेल्थ रैंकिंग डैशबोर्ड में। फॉरेस्ट फायर रोकने के लिए उत्तर प्रदेश जो प्रयास कर रहा है उसके बारे में कौन सा कथन यहाँ पे सही है? उत्तर प्रदेश गवर्नमेंट ने स्ट्रैटेजिक इनिशिएटिव यहाँ पे अनाउंस किए हैं जिससे फॉरेस्ट फायर को समर सीजन में प्रिवेंट किया जा सके, ठीक है। समर सीजन में फॉरेस्ट फायर रोकने के लिए इनिशिएटिव लिया गया है। उत्तर प्रदेश की गवर्नमेंट ने एक फेब से सात फेब तक फायर सेफ्टी वीक यहाँ पे बनाया था सभी जिलों में, state में, और एक फायर कंट्रोल रूम भी सेटअप किया गया है principal chief conservator of forest के ऑफिस में लखनऊ में। तो तीनों ही स्टेटमेंट यहाँ पे सही है। वन टू थ्री आंसर यहाँ पे हो जाएगा all of the above correct, यानी कि डी। मेडिकल डिवाइस पार्क जो है Yamuna expressway industrial development authority के द्वारा कहाँ पे डेवलप किया जा रहा है? ये हमने बताया था, ये ग्रेटर नोएडा में बन रहा है medical device park. Basically greater Noida में जो जेवर अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा बन रहा है उसके पास ये बनेगा मेडिकल डिवाइस पार्क। इसमें एक विशिष्ट तरीके की गामा रेडिएशन फैसिलिटी भी अवेलेबल होगी कैंसर केयर के लिए, और अपने आप में बहुत इनोवेटिव मेडिकल डिवाइस पार्क ये बनाया जा रहा है। आगे बढ़ेंगे, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने कहाँ पर 23 फरवरी 2024 को उत्तर प्रदेश का पहला इंटरनेशनल शूटिंग रेंज का उद्घाटन किया था? इंटरनेशनल शूटिंग रेंज का उद्घाटन पीएम मोदी जी ने अपने संसदीय क्षेत्र में किया है, वाराणसी में। ऑप्शन नंबर ए यहाँ पे सही है। हैदराबाद और दिल्ली के एरो सिटीज़ की तरह उत्तर प्रदेश के किस शहर में 1500 एकड़ में एरो सिटी विकसित की जानी है? तो अगेन जे, जेवर इंटरनेशनल एयरपोर्ट के पास ग्रेटर नोएडा में ये एरो एरो सिटी बनेगी। एरो सिटी जो है तो लखनऊ में भी बनेगी एरो सिटी और ग्रेटर नोएडा में दो जगह बनेगी। तो ग्रेटर नोएडा प्लस लखनऊ, ये आपका सही आंसर हो जाएगा। ये हमारा आंसर यहाँ पे ए वाला सही हो जाएगा। ग्रेटर नोएडा और लखनऊ दोनों जगह यहाँ पर एरो सिटी बनने वाली है। लखनऊ में पहले बनेगी, यहाँ पे बाद में। तो इसको इस तरीके से लिख देंगे तो हमारा सही हो जाएगा। लखनऊ और ग्रेटर नोएडा दोनों जगह बनने वाली, ध्यान रखिएगा। अच्छा, एरो सिटी का कॉन्सेप्ट क्या है? सिंपल एरो सिटी का कॉन्सेप्ट ये है कि हवाई अड्डे के पास बसाया जाता है इसको, उसी को हम लोग एरो सिटी बोल देते हैं।
इसके बाद उत्तर प्रदेश सरकार ने बताया कि राज्य कुल कितने हवाई अड्डों के साथ 10 से अधिक प्रचालित यानी कि ऑपरेशनल एयरपोर्ट वाला भारत का पहला राज्य बन गया है। उत्तर प्रदेश में हो जाएंगे कुल मिलाकर 21 ऑपरेशनल एयरपोर्ट या एयर स्ट्रिप्स। तो इस तरीके से 21 हवाई अड्डे हो जाएंगे, 10 से अधिक हवाई अड्डों वाला पहला राज्य उत्तर प्रदेश बन जाएगा। वर्चुअल तौर पर पांच नवीन हवाई अड्डों का उद्घाटन पीएम मोदी जी ने किया था। मार्च 2024 में देश भर में हवाई अड्डों का उद्घाटन किया था, जिसमें पांच उत्तर प्रदेश के शामिल हैं। आजमगढ़, अलीगढ़, मुरादाबाद, श्रावस्ती, चित्रकूट में भी एक एक हवाई अड्डा इसमें शामिल है। तो ये ध्यान रखना है आपको। फरवरी 2024 में उत्तर प्रदेश सरकार ने राज्य के कितने शहरों को सौर शहरों यानी सोलर सिटीज़ के रूप में विकसित करने की योजना का अनावरण किया है? तो कुल मिलाकर 17 सोलर सिटीज़ उत्तर प्रदेश में बनेगा। पहला सोलर सिटी बन रहा है अयोध्या में, ठीक है। राज्य की पहली सोलर सिटी कहाँ बन रही है? अयोध्या में, और कुल मिलाकर 17 उत्तर प्रदेश सरकार बनाने वाली है। तो प्रमुख जो म्युनिसिपल कॉरपोरेशन सिटीज़ हैं और अयोध्या वाराणसी मिलाकर के कुल मिलाकर के 17 शहरों में सोलर सिटीज़ यहाँ पे सेटअप की जाएंगी। उत्तर प्रदेश में फर फरवरी 2024 में उत्तर प्रदेश विधानसभा ने निम्नलिखित में से कौन सा विधेयक पारित किया है? विधेयक नंबर एक पारित किया था लिफ्ट्स एंड एस्केलेटर्स बिल 2024, जो कि अब एक्ट बन चुका है। लिफ्ट्स एंड एस्केलेटर्स में काफ़ी ज़्यादा घटनाओं के बारे में आपने सुना होगा, खासकर नोएडा की जो सोसाइटीज़ हैं वहाँ पे आपने देखा होगा कि अब लिफ्ट जो है क्रैश कर जाती है, काफ़ी सारे लोग घायल हो जाते हैं, कई बार लोगों की मृत्यु भी हुई है। तो इसमें बेसिकली क्या है कि एस्केलेटर्स और लिफ्ट इंस्टॉल नहीं की जा सकेंगे इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंट के प्रायर अप्रूवल के, बाकायदा मेंटेनेंस वगैरह देखना पड़ेगा और जो एस्केलेटर लगाने वाली कंपनीज हैं उनको जिम्मेदार बनाया जाएगा कि वो रजिस्टर करें, रिन्यू करें और एस्केलेटर्स को मेंटेन भी करें। एस्केलेटर्स की चेकिंग होगी कि वो सही से काम कर रहे हैं कि नहीं। इसके बाद उत्तर प्रदेश लोकायुक्त और उप लोकायुक्त अमेंडमेंट बिल लाया गया है, इसको भी पारित कर दिया गया है, तो दोनों ही यहाँ पे सही है। लोकायुक्त और उप लोकायुक्त अमेंडमेंट बिल बहुत ज़रूरी है क्योंकि इसमें जो अमेंडमेंट किया गया है उप लोकायुक्त और लोकायुक्त का जो टेन्योर होता है ना उत्तर प्रदेश में, जो आठ साल हुआ करता था, अब उसको फिर से पाँच साल कर दिया गया है। आठ साल अब नहीं है, फिर से पाँच साल हो गया है। 2012 में एक्ट लाया गया था, देखिए यहाँ पे लिख भी दिया हमने, 2012 में अमेंडमेंट किया गया था इस एक्ट में और उत्तर प्रदेश के लोकायुक्त उप लोकायुक्त का कार्यकाल पाँच साल से बढ़ाकर आठ साल कर दिया था और ये भी कर दिया था कि आठ साल के बाद भी बने रह सकते हैं, लेकिन अब फिर से इस टेन्योर को वापस पाँच साल का कर दिया गया है। इसके बाद फरवरी 2024 में प्रधानमंत्री जी ने उत्तर प्रदेश के किस जिले में श्री कल्कि धाम मंदिर का शिलान्यास किया है? कल्कि धाम मंदिर बन रहा है संभल में, ऑप्शन नंबर ए संभल में। तो संभल में जो ये बन रहा है ये कंस्ट्रक्ट किया जा रहा है श्री कल्कि धाम निर्माण ट्रस्ट के द्वारा, जिसके प्रेसिडेंट हैं आचार्य प्रमोद कृष्णम।
सोलह फेब 2024 को उत्तर प्रदेश सरकार ने कितने माह के लिए राज्य के सभी सरकारी कर्मचारियों द्वारा की जाने वाली हड़ताल पर प्रतिबंध लगाकर आवश्यक सेवा अनुरक्षण अधिनियम यानी कि एसेंशियल कमोडिटीज या एसेंशियल सर्विसेज मेंटेनेंस एक्ट उन्नीस सौ अड़सठ को लागू करने का काम किया था। एस्मा एक्ट आहूत किया गया था छः महीने के लिए लगा दिया गया उत्तर प्रदेश में। इसमें बेसिकली क्या होता है कि जो एसेंशियल सर्विसेज से जुड़े लोग हैं वो स्ट्राइक नहीं कर सकते, उनको बैन किया जाता है, स्ट्राइक करने से रोका जाता है। तो एस्मा एक्ट में बेसिकली क्या है कि धारा तीन की उपधारा एक में राज्य सरकार छः महीने की अवधि के लिए हड़ताल पर रोक लगा सकती है। तो सिक्स मंथ के लिए गवर्नमेंट एम्प्लॉयज़ द्वारा जो प्रोटेस्ट और स्ट्राइक की जाती है उसको बैन किया जा सकता है और एक और बार उसको छः महीने से कम की अवधि के लिए अगर राज्य सरकार को लगता है तो बैन किया जा सकता है इस एक्ट के तहत। बढ़ते हम लोग आगे। फरवरी 2024 में उत्तर प्रदेश मेट्रो रेल कॉरपोरेशन ने जामा मस्जिद मेट्रो मेट्रो स्टेशन का नाम बदल करके मनकामेश्वर मंदिर मेट्रो स्टेशन कर दिया। ये कहाँ पे स्थित है स्टेशन? स्टेशन आगरा में स्थित है। ऑप्शन नंबर सी यहाँ पे सही है। केंद्रीय उद्यम सतलज जल विद्युत निगम लिमिटेड ने 23 फरवरी 2024 को उत्तर प्रदेश में अपने 50 मेगावाट के गुजराई सौर ऊर्जा स्टेशन का सफल वाणिज्यिक संचालन शुरू कर दिया है। गुजराई सौर ऊर्जा स्टेशन कहाँ पे अवस्थित है? गुजराई सौर ऊर्जा स्टेशन जो अवस्थित है ये है कानपुर देहात में। ऑप्शन नंबर ए यहाँ पे सही है। निम्नलिखित में से सही कथन का चुनाव करना है। उत्तर प्रदेश के जेवर में बनने वाली फ़िल्म सिटी में अयोध्या, वाराणसी के घाट, हिमाचल प्रदेश के बाज़ार, ये सब का सेट लगाया जाएगा, ये सही है। और सेकंड है ग्रेटर नोएडा में ईडा द्वारा जो बनाया जा रहा है, Yamuna express way industrial development authority द्वारा मेडिकल डिवाइस पार्क, इसमें गामा रेडिएशन सुविधा उपलब्ध होगी, ये तो करा ही चुके हैं। ऑप्शन नंबर सी यहाँ पे सही है, one and two both correct. उन्नीस से इकतीस जनवरी 2024 तक तमिलनाडु में छठवां खेलो इंडिया यूथ गेम्स का आयोजन हुआ था। इसमें उत्तर प्रदेश ने कुल कितने पदक जीते हैं? तो उत्तर प्रदेश ने कुल बयालीस मेडल इसमें जीते हैं। ऑप्शन नंबर बी यहाँ पर सही है। और किस पोजीशन पर रहा था उत्तर प्रदेश मेडल टैली में? सातवें नंबर पर। तो ग्यारह गोल्ड उत्तर प्रदेश के, तेरह सिल्वर और अट्ठारह ब्रॉन्ज यहाँ पे। ऑप्शन नंबर बी यहाँ पे सही है। फरवरी 2024 में आयोजित खेलो इंडिया विंटर गेम्स 2024 में उत्तर प्रदेश ने कुल कितने स्वर्ण पदक जीते हैं? खेलो इंडिया विंटर गेम्स 2024 में उत्तर प्रदेश ने स्वर्ण पदक कुल जीते हैं यहाँ पे दो, और टोटल मेडल की बात करें तो जीते हैं तीन, एक सिल्वर भी जीता है और इसमें भी उत्तर प्रदेश का स्थान सेवेंथ है। तो खेलो इंडिया विंटर गेम्स में भी उत्तर प्रदेश का स्थान क्या है? मेडल टैली में सेवेंथ है। इसमें आर्मी यहाँ पे टॉप पर था, आर्मी की टीम फ़र्स्ट पे। और फिर जो है इसमें खेलो इंडिया यूथ गेम्स जो तमिलनाडु में हुआ था, इसमें उत्तर प्रदेश अगेन सेवेंथ स्थान पर है, लेकिन मेडल कितने हैं? बयालीस हैं टोटल। तो ये दोनों ध्यान रखिएगा। एक जुलाई 2023 से 25 जनवरी 2024 तक के आंकड़ों के अनुसार ऑपरेशन कन्विक्शन के अंतर्गत उत्तर प्रदेश के किस ज़िले में सर्वाधिक अपराधियों को कन्विक्ट किया गया, यानी कि उनको सजा दिलाई गई? तो सबसे ज़्यादा अपराधियों को सजा दिलाई गई थी बाराबंकी में। ऑप्शन नंबर बी यहाँ पे सही है, बाराबंकी।
इसके बाद उत्तर प्रदेश के की मतलब उत्तर प्रदेश के चंबल अभ्यारण्य की सीमा में एक भारतीय ग्रे वुल्फ को देखा गया था। भारतीय grey wolf, Indian grey wolf को देखा गया था within the regions of national Chambal sanctuary in Uttar Pradesh. तो ये सही है। इसके बाद उत्तर प्रदेश आपदा प्रबंधन में सुधार के लिए भारतीय प्रौद्योगिकी संस्थान रुड़की के साथ एक समझौता ज्ञापन पर हस्ताक्षर किया जाएगा, ये भी सही है। डिजास्टर मैनेजमेंट के लिए आईआईटी रुड़की के साथ सहयोग स्थापित करेगा उत्तर प्रदेश सरकार। बेव्यू प्रोजेक्ट और रियल एस्टेट डेवलपर भूटानी ग्रुप, इन दोनों कॉन्ट्रैक्ट यहाँ पे मिला है इंटरनेशनल फिल्म सिटी जो ग्रेटर नोएडा में बन रही उत्तर प्रदेश में, उसके डेवलपमेंट के लिए, तो ये भी सही है। तो हमारा आंसर इसमें हो जाएगा डी यहाँ पे हो जाएगा, क्योंकि इनकरेक्ट पूछा है, इनकरेक्ट कोई है नहीं, आंसर यहाँ पे हो जाएगा डी। फिर अगला सवाल एक और स्टैटिस्टिक्स पे है। 2017-18 में महिला श्रम शक्ति की भागीदारी महज चौदह दशमलव दो फीसदी थी, पाँच वर्षों में ये बढ़कर के बत्तीस दशमलव एक शून्य फीसदी हो गई है, ये सही है। इसके बाद प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी जी ने India first Ganga Ghat helicopter service का उद्घाटन किया था नमो घाट वाराणसी से, ये भी सही है। हमारा आंसर क्या हो जाएगा इसमें, अगेन यहाँ पे हो जाएगा D, all of the above correct, सारे कथन यहाँ पे सही हैं तीनों। सही कथन का इसमें चयन करना है। जल जीवन मिशन में online billing software electronic measurement bill को 100% लागू करने वाला उत्तर प्रदेश देश का पहला राज्य बना है, सही। अगला स्टेटमेंट है, फरवरी 2024 में उत्तर प्रदेश के शाहजहांपुर जिले के निगोही नामक स्थान पर सिंधु घाटी सभ्यता के समय के 200 से अधिक प्राचीन हथियार खोजे गए हैं, तो ये भी सही है। हमारा आंसर क्या हो जाएगा इसमें, आंसर हो जाएगा C, one and two both correct, C. अगला सवाल है, which district of Uttar Pradesh is at the top position in terms of providing houses to poor under Pradhan Mantri Awas Yojana. Pradhan Mantri Awas Yojana के तहत गरीबों को घर देने के मामले में उत्तर प्रदेश का कौन सा जनपद शीर्ष पर है? तो शीर्ष पर दो है, नोएडा है और गाजियाबाद है, दोनों ही शीर्ष पर हैं, तो आंसर यहाँ पर हो जाएगा डी है। सहारनपुर डिस्ट्रिक्ट ने भी अट्ठानवे फीसदी लक्ष्य का टारगेट अपना पूरा कर लिया, अट्ठानवे परसेंट यहाँ पर काम हो चुका है और चौदहवें स्थान पर है कुल मिलाकर के। देखिए, प्रधानमंत्री आवास योजना की आपसे लॉन्च डेट पूछे तो आप सिंपली याद रखेंगे जून 2015। लेकिन अगर इसमें पूछे प्रधानमंत्री आवास योजना अर्बन वाली कब शुरू हुई, तब भी इसका आंसर जून 2015। प्रधानमंत्री आवास योजना रूरल जब पूछें, प्रधानमंत्री आवास योजना रूरल जब पूछे तब उसकी डेट हो जाएगी एक अप्रैल 2016, एक अप्रैल 2016। क्योंकि ये याद रखना बहुत महत्वपूर्ण है कि इंदिरा आवास योजना जो चल रही थी उसको रीस्ट्रक्चर करके प्रधानमंत्री आवास योजना रूरल कहा जाने लगा था। प्रधानमंत्री आवास योजना रूरल कोई अलग से योजना नहीं थी।
ये आपको ध्यान रखना है। उसके बाद उत्तर प्रदेश की विधानसभा की कार्रवाई डिजिटल प्रारूप में मोबाइल पर देखने के लिए ऐप जो है किसने लॉन्च किया था? पहले तो ऐप का नाम, ऐप का नाम है UPVS intelligent search. UP Vidhan Sabha intelligent search को लॉन्च किया है स्पीकर ऑफ लेजिस्लेटिव असेंबली ने। सिंपल बात है, कोई भी ऐसा एप्लीकेशन या फिर कोई सुविधा विधानसभा के लिए हो तो उसको विधानसभा के अध्यक्ष जी लॉन्च करते हैं। इस समय कौन है? Shri Satish Mahana. Option number D यहाँ पर सही है, सतीश महाना। फरवरी 2024 में भारत का तीसरा और उत्तर प्रदेश का पहला सबसे बड़ा सोलर प्लांट कहाँ शुरू किया गया? 40 मेगावाट सोलर, चालीस मेगावाट कैपेसिटी का सोलर पावर प्लांट यहाँ पे शुरू किया गया है अयोध्या में, ऑप्शन नंबर सी। और इसको एनटीपीसी ग्रीन एनर्जी लिमिटेड द्वारा ऑपरेट किया जाएगा और यूपी नेडा ने लीज पर लिया है एडमिनिस्ट्रेशन से इसको स्टैब्लिश करने के लिए। अगला सवाल है, पहला स्टेटमेंट इसका पढ़ेंगे, गलत कथन का चुनाव इसमें करना है। वाणिज्यिक वाहन बनाने वाली अशोक लीलैंड कंपनी ने उत्तर प्रदेश में भारत का पहला ईवी बैटरी प्लांट लॉन्च करने की घोषणा की है। इससे पहले तमिलनाडु में ये कहा गया था कि ताइवान की एक कंपनी है वो ईवी प्लांट लगाएगी, तो अभी ईवी प्लांट कहीं लगा नहीं है। बात चल रही तमिलनाडु के लिए lithium ion cell manufacturing plant जो है ये गुजरात में लगने की बात कही जा रही है, अभी कहीं पे कुछ लगा नहीं है। तो ये स्पेकुलेशन और घोषणाएं इनको बस देखिएगा इस तरीके से कि commercial vehicle maker Ashok Leyland ने कहा था कि India first EV battery plant ही लगाएंगे उत्तर प्रदेश में, अभी लगाया नहीं गया है। तो अभी के लिए तो स्टेटमेंट सही है, आगे के देखते हैं क्या डेवलपमेंट इसमें होता है। तमिलनाडु वाला पहले खुलता है कि उत्तर प्रदेश वाला। उत्तर प्रदेश गवर्नमेंट ने एक इनिशिएटिव शुरू किया था स्टूडेंट्स के लिए जो बोर्ड परीक्षा दे रहे थे वो कंप्लेन कर सकते थे 112 हेल्पलाइन पर अगर उनकी स्टडी को हैम्पर किया जा रहा हो किसी नॉइज़ के कारण। तो ऑप्शन नंबर डी यहाँ पर सही है, कोई भी स्टेटमेंट गलत नहीं है, दोनों कथन यहाँ पे करेक्ट हैं। फरवरी 2024 में नागरिक उड्डयन मंत्रालय ने नोएडा अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा जो बन रहा है जेवर में, इसके पास आदि योगी शिव की कितनी ऊंची प्रतिमा स्थापित करने की मंजूरी दे दी है। आदि योगी शिव की 242 फीट की प्रतिमा यहाँ पे बनाई जाएगी। ऑप्शन नंबर सी यहाँ पे सही है। अब तक आदि योगी शिव की सबसे बड़ी स्टैचू बनी है कोयम्बटूर में, लेकिन उससे भी बड़ी स्टैचू यहाँ पर स्टैब्लिश की जाएगी नोएडा में। ठीक है, किसके द्वारा की जाएगी? ईशा फाउंडेशन के द्वारा। देश के दूसरे सेमीकंडक्टर पार्क के बारे में क्या सही है? यमुना अथॉरिटी एरिया यानी कि ईडा सिटी में देश का दूसरा सेमीकंडक्टर पार्क का निर्माण किया जाना है, सही। और ये कंपनी जो है इन्वेस्ट करेगी अस्सी हज़ार करोड़ रुपए इंडिया सेकंड सेमीकंडक्टर प्लांट लगाने के लिए। हम लोग जिस कंपनी की बात कर रहे हैं वो कौन सी? हीरानंदानी ग्रुप है, जिन्होंने हाइपर स्केल डेटा सेंटर लगाया था उत्तर प्रदेश में। वही हीरानंदानी समूह ने कहा अस्सी हज़ार करोड़ रुपए यहाँ पर खर्च करके इंडिया सेकंड सेमीकंडक्टर पार्क लगाएंगे। यमुना एक्सप्रेसवे अथॉरिटी में 125 एकड़ की लैंड जो है ताइवानीज कंपनी टार्क को दी गई है, जो ये पार्क मतलब डेवलप करेगा, मतलब फैब्रिकेशन यूनिट वगैरह लगाएगा, क्योंकि ये भी टेक्नोलॉजी जो है वो ताइवानीज कंपनी के पास है। हीरानंदानी ग्रुप इंफ्रास्ट्रक्चर क्रिएट करेगा और ये ताइवान की जो कंपनी है टार्क, ये जो है मैन्युफैक्चरिंग प्लांट लगाएगी। तो इस तरीके से हमारा ये इंडिया का सेकेंड सेमीकंडक्टर।
पार्क बनेगा। अब इंडिया फ़र्स्ट हमेशा पता होना चाहिए आपको जब सेकंड की बात करेंगे। इंडिया का पहला semiconductor fabrication manufacturing plant या यूनिट कहाँ पे लगने जा रहा है? धोलेरा में, गुजरात में। धोलेरा, गुजरात में। तो ये याद रखिएगा, इसके बाद यहाँ बन रहा है उत्तर प्रदेश में। निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है? उत्तर प्रदेश मरीजों को एयर एंबुलेंस की सुविधा देने के लिए एयर एंबुलेंस कंपनियों के साथ स्वास्थ्य विभाग द्वारा समझौता किया जाएगा। दूर दराज क्षेत्रों में यहाँ पर रोड एंबुलेंस नहीं पहुँच सकती, वहाँ पर एयर एंबुलेंस का प्रयास किया जाएगा। एयर एंबुलेंस क्या बेसिकली हेलीकॉप्टर होगा और उसमें मेडिकल सुविधाएँ उपलब्ध होंगी। उत्तर प्रदेश सरकार ने एक एम्बिशियस टारगेट सेटअप किया है कि मलेरिया को एलिमिनेट किया जाएगा 2027 तक। ये टारगेट गलत है 2026 तक उत्तर प्रदेश सरकार एलिमिनेट करना चाहती है, भारत सरकार का लक्ष्य 2027 का। तो हमारा आंसर क्या हो जाएगा इसमें? केवल एक यहाँ पे करेक्ट है, दूसरा इनकरेक्ट है। हाल ही में उत्तर प्रदेश सरकार ने हरित ऊर्जा पहल के हिसाब से या फिर जो अपनी ग्रीन एनर्जी पॉलिसी अप्रूव की है, ग्रीन हाइड्रोजन पॉलिसी अप्रूव की है मार्च 2024 में, उसके हिसाब से कितना टारगेट रखा है ग्रीन हाइड्रोजन प्रोड्यूस करने का पर ईयर। ग्रीन हाइड्रोजन 10 लाख टन पर ईयर जो है बनाने का लक्ष्य रखा गया है उत्तर प्रदेश की नई ग्रीन हाइड्रोजन पॉलिसी के हिसाब से। वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम ने ग्रे हाइड्रोजन में, ब्लू हाइड्रोजन में, टर्कोइज हाइड्रोजन में और ग्रीन हाइड्रोजन में डिफरेंस यहाँ बताया क्या अंतर होता है। बेसिकली प्रोसेस ऑफ मैन्युफैक्चरिंग में यहाँ पे अंतर हो जाता है सोर्स में। जैसे हम लोग स्टीम मीथेन रिफॉर्मिंग का प्रयोग या गैसिफिकेशन का प्रयोग करते हैं ग्रे हाइड्रोजन बनाने में, गैसिफिकेशन विद कार्बन कैप्चर का प्रयोग करते हैं ब्लू हाइड्रोजन में, पायरोलिसिस की टेक्निक का यूज़ करते हैं टर्कोइज हाइड्रोजन में, और इलेक्ट्रोलाइसिस का प्रयोग करते हैं ग्रीन हाइड्रोजन में। तो ग्रीन हाइड्रोजन में जिस टेक्निक का प्रोड्यूस मतलब जो प्रोसेस यूज़ होती है प्रोडक्शन में, वो इलेक्ट्रोलिसिस का ध्यान रखिएगा। ग्रे हाइड्रोजन मीथेन या कोल को जला करके बनता है, ब्लू हाइड्रोजन मीथेन या कोल को जला करके बनता है, टर्कोइज हाइड्रोजन मीथेन को जला करके बनता है, कोल का प्रयोग नहीं होता है, और रिन्यूएबल इलेक्ट्रिसिटी का प्रयोग होता है ग्रीन हाइड्रोजन के मैन्युफैक्चर में। ये अंतर है ग्रे, ब्लू, टर्कोइज और ग्रीन हाइड्रोजन में। उत्तर प्रदेश में इलेक्ट्रिक व्हीकल्स के संबंध में गलत कथन क्या है? उत्तर प्रदेश ने ईवी उपयोग पोर्टल लॉन्च किया है इलेक्ट्रिक व्हीकल्स को प्रमोट करने के लिए। तो ईवी उपयोग ये बहुत ज़रूरी है, ध्यान रखिएगा। हिंदी में भी और इंग्लिश में दोनों में उपयोग टर्म इंपॉर्टेंट है। इसके बाद यहाँ पे कहा गया है उत्तर प्रदेश गवर्नमेंट ने एक टारगेट सेटअप कर रखा है कि जितने व्हीकल्स गवर्नमेंट डिपार्टमेंट यूज़ कर रहे हैं सबको इलेक्ट्रिक व्हीकल्स में ट्रांसफॉर्म किया जाएगा फेज्ड मैनर में 2030 में। जो छोटे-छोटे विभाग हैं, कार्यालय हैं जिसमें गाड़ी बहुत बड़ी-बड़ी रहती हैं, बहुत सारा फ्यूल कंज्यूम करती हैं, उनको इलेक्ट्रिक व्हीकल्स में ट्रांसफॉर्म करने का उत्तर प्रदेश का लक्ष्य है। हाल ही में जल शक्ति मंत्रालय द्वारा जल संरक्षण में अपने प्रयासों के लिए उत्तर प्रदेश राज्य के किस शहर को जल योद्धा की कैटेगरी में सम्मानित किया था? नोएडा को। ऑप्शन नंबर सी यहाँ पर सही है, सी।
फरवरी 2024 में उत्तर प्रदेश सरकार के ने मुख्यमंत्री कन्या सुमंगला योजना की छह श्रेणियों के तहत अनुदान राशि को पंद्रह हज़ार से बढ़ाकर कितना किया? पच्चीस हज़ार किया। ऑप्शन नंबर डी यहाँ पे सही है। और कैसे कैसे बढ़ाया है? जो छह कैटेगरीज में मिलती है राशि, जैसे पहले दो हज़ार मिलती थी बच्चे के जन्म के समय, पाँच हज़ार मिला करेगी। पहले एक हज़ार वैक्सीन लगवाने के बाद मिलते थे, अब दो हज़ार मिला करेंगे। पहली क्लास में एडमिशन के लिए दो हज़ार मिलते थे, अब तीन हज़ार। छठी क्लास में एडमिशन के लिए दो हज़ार मिलते थे, अब तीन हज़ार। नौवीं क्लास में एडमिशन के लिए पहले तीन हज़ार, अब पाँच हज़ार। और दसवीं दसवीं और बारहवीं में एनरोल करने दसवीं और बारहवीं के बाद डिप्लोमा या अंडर ग्रेजुएट कोर्स में एनरोल करने के लिए पहले पाँच मिलते थे, अब सात हज़ार मिलेंगे। ये है। Society of Indian automobiles manufacturers के अनुसार उत्तर प्रदेश राज्य किस अवधि के दौरान वाहन बिक्री में प्रथम स्थान पर रहा है? अक्टूबर, दिसंबर 2023 में। ऑप्शन नंबर बी। वन अग्नि सप्ताह कब से कब तक मनाया गया था? एक फेब दो, एक फेब दो हज़ार चौबीस से सात फेब दो हज़ार चौबीस तक। आरबीआई द्वारा जारी पंचायती राज संस्थानों का वित्त रिपोर्ट के अनुसार उत्तर प्रदेश राज्य में पंचायतों की राजस्व प्राप्तियाँ सबसे अधिक थीं, ये सही। इसके बाद वाराणसी मंडल के बनारस रेलवे स्टेशन के यूटीएस काउंटर पर फेयर रिपीटर में यूपीआई से भुगतान करने की सुविधा सफलतापूर्वक शुरू की गई, मतलब यूपीआई से आप टिकट ले सकते हैं। तो आंसर यहाँ पे सही हो जाएगा C, one and two both correct. बाईस फेब 2024 से उत्तर प्रदेश के ग्रेटर नोएडा में तीन दिवसीय अंतर्राष्ट्रीय पर्यटन एक्सपो का आयोजन किया गया था। इसमें निम्नलिखित में से किस देश को प्रीमियम भागीदार के रूप में चुना गया था? प्रीमियम भागीदार था premium partner Saudi Arab, option number C Saudi Arab. आगे बढ़ेंगे हम लोग। उत्तर प्रदेश का पहला टर्टल कंजर्वेशन रिजर्व किस जिले में स्थापित किया जाएगा? गोंडा में। ऑप्शन नंबर ए गोंडा में। टर्टल कंजर्वेशन रिजर्व उत्तर प्रदेश का पहला स्टैब्लिश होगा गोंडा में। फेब 2024 में प्रधानमंत्री जी ने पहले मानव अंतरिक्ष मिशन गगनयान के चुने गए चार यात्रियों का आ, मतलब कह सकते हैं आ, उनका खुलासा किया था, उनके नामों घोषणा की थी। तो चार में से कौन उत्तर प्रदेश से संबंधित है? शुभांशु शुक्ला और आ, कह सकते हैं अंगद प्रताप, ये दोनों बिलोंग करते हैं उत्तर प्रदेश से। ऑप्शन नंबर सी यहाँ पे सही है। तो अंगद प्रताप लखनऊ से हैं और शुभांशु शुक्ला जो हैं ये प्रयागराज से हैं। उत्तर प्रदेश भारत का ग्रोथ इंजन कैसे है, इसमें कई सारी चीज़ें हम ऑलरेडी डिस्कस कर चुके हैं। और जीडीपी में योगदान कितना है, महाराष्ट्र के बाद सेकंड पर है, ठीक है। ईज ऑफ डूइंग बिजनेस में अचीवर state है। इसको एक बार अच्छे से आप देख लीजिए। पीडीएफ में भी इसी वजह से हमने सब नोट करा के दे दिया है। मेंस के लिए भी बहुत ज़रूरी पॉइंट्स हैं और प्रीलिम्स में भी डायरेक्टली पूछे जा सकते हैं। उत्तर प्रदेश नए भारत का ग्रोथ इंजन कैसे है, सारे फैक्ट इसमें बताए गए हैं, इनको एक बार अच्छे से आप लोग देख लीजिए। इंग्लिश मीडियम में भी गिवन है, अच्छे से आप लोग इसका अवलोकन कर लीजिए और इनको अभी ध्यान रखिए, जो भी कुछ इसमें अपडेट होगा वो आपको करंट अफेयर में बताया जाता रहेगा आगे।
अपॉइंटमेंट सेक्शन देखेंगे सबसे पहले। पूर्व डीजीपी राजकुमार विश्वकर्मा नए सीआईसी यानी कि चीफ इंफॉर्मेशन कमिश्नर मुख्य सूचना आयुक्त के रूप में नियुक्त हुए उत्तर प्रदेश में। मुख्य सूचना आयुक्त राजकुमार विश्वकर्मा, इसके अलावा दस नए सूचना आयुक्त भी नियुक्त किए गए हैं। इनकी नियुक्ति जो है राज्य सरकार द्वारा की जाती है। मुख्य सूचना आयुक्त और सूचना आयुक्तों की नियुक्ति state के आरटीआई एक्ट के तहत राज्य सरकार द्वारा की जाती है। तीन वर्ष के लिए इनको नियुक्त किया गया है। आगे बढ़ते हैं हम लोग। अवार्ड्स एंड ऑनर्स में उत्तर प्रदेश माटी कला पुरस्कार उत्तर प्रदेश माटी कला बोर्ड के द्वारा दिया जाता है। उत्तर प्रदेश माटी कला बोर्ड कहाँ पर स्थित है? लखनऊ में। कृष्ण कुमार प्रजापति गोरखपुर से टेराकोटा के लिए, धर्मू सोनभद्र से मृदभांड और नक्काशीदार फूलदान बनाने के लिए पुष्पा प्रजापति को आजमगढ़ से ये पुरस्कार मिला है, माटी कला पुरस्कार। मुख्यमंत्री जी ने जो अभी इंटरनेशनल ट्रेड शो का आयोजन किया गया था, उसकी कर्टेन रेजर सेरेमनी में, यानी कि उद्घाटन समारोह में लखनऊ की शबाना खातून को, अमरोहा के कृष्णपाल को, मेरठ के शीशपाल को उत्तर प्रदेश खादी और ग्रामोद्योग बोर्ड के द्वारा राज्य स्तरीय ग्रामोद्योगी पुरस्कार सम्मानित किया था। तो ये पुरस्कार एक बार देख लीजिए। इसके बाद पुरस्कार है उत्तर प्रदेश संस्कृत संस्थानम पुरस्कार। इसमें कुछ कैटेगरीज हैं। उत्तर प्रदेश संस्कृत संस्थान द्वारा दिया जाता है। विश्व भारती पुरस्कार डॉक्टर राहस बिहारी द्विवेदी को जबलपुर जबलपुर मध्य प्रदेश से इन्हें मिला है। महर्षि वाल्मीकि पुरस्कार देवी साहेब पांडे दीप को अयोध्या से इन्हें, और महर्षि व्यास पुरस्कार ये मिला है प्रोफेसर आंजनेय शास्त्री को वाराणसी से, और नारद पुरस्कार मिला है गोप बंधु को, ये भी वाराणसी से। तो ये प्राप्तकर्ता और ये जो चार पुरस्कार हैं ये मैचिंग में आ सकते हैं, तो इसको एक बार देख लीजिए। पहले कभी नहीं पूछा गया लेकिन आगे पूछा जा सकता है। स्कीम्स कैंपेन हमेशा ही जरूरी होते हैं state करंट अफेयर में। तो हरित हाइड्रोजन परियोजना मार्च 2024 में उत्तर प्रदेश कैबिनेट ने अपनी पाँच वर्षीय हरित हाइड्रोजन नीति मतलब पॉलिसी को, ग्रीन हाइड्रोजन पॉलिसी को अप्रूव कर दिया है। इसका उद्देश्य क्या है? राष्ट्रीय हरित हाइड्रोजन मिशन जो है, नेशनल ग्रीन हाइड्रोजन मिशन जो केंद्रीय स्तर पर चल रहा है, जिसका उद्देश्य 2030 तक पाँच मिलियन टन वार्षिक उत्पादन तक पहुंचने का है। हमारी इस नीति का उत्तर प्रदेश कैबिनेट द्वारा अप्रूव की गई ग्रीन हाइड्रोजन पॉलिसी का लक्ष्य है कि जो नेशनल टारगेट है उसका पांचवा हिस्सा पूरा कर लें कम से कम, यानी कि नेशनल हाइड्रोजन मिशन के तहत जो 2030 तक पाँच बिलियन टन का हमको वार्षिक उत्पादन करना है, उसका एक बटे पाँचवां हिस्सा अचीव करना है। ये उद्देश्य है उत्तर प्रदेश की हाइड्रोजन नीति का। आई होप आपको समझ में आ गया होगा। एम युवा योजना के बारे में अगर देखें तो उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री जी ने मुख्यमंत्री युवा उद्यमी विकास अभियान की शुरुआत की है। सबसे पहले तो फुल फॉर्म इसमें याद रखिएगा, मुख्यमंत्री युवा उद्यमी विकास अभियान, ये है फुल फॉर्म। फुल फॉर्म से क्वेश्चन आ रहे हैं आजकल सभी एग्जाम में। इस योजना का लक्ष्य क्या है? हर साल एक लाख युवा उद्यमियों को पाँच लाख रुपए तक का ब्याज मुक्त ऋण प्रदान करना। तो ये ऋण देने की योजना है। अब इसके लाभार्थी कौन कौन होंगे उनकी लिस्ट हमने लास्ट कॉलम में लगा दी है। इसमें एक जिला एक उत्पाद प्रशिक्षण एवं टूल किट योजना के जो लाभार्थी हैं, अनुसूचित जाति, अनुसूचित जनजाति, अन्य पिछड़ा वर्ग प्रशिक्षण योजना के जो लाभार्थी हैं, कौशल विकास मिशन द्वारा संचालित कौशल उन्नयन कार्यक्रम में जो लोग ट्रेनिंग प्राप्त करे हुए हैं वो युवा, इसके अलावा डिप्लोमा डिग्री जिनके पास है वे सभी इसके हकदार होंगे। क्योंकि आजकल आप देख रहे हैं कि इसे माइन्यूटली डिटेल पूछी जाती है। इसमें दो स्टेटमेंट बना देंगे, एक कह देंगे कि मुख्यमंत्री युवा योजना में इतना राशि दी जाएगी पाँच लाख रुपए, और इसमें केवल और केवल डिप्लोमा धारक या वन डिस्ट्रिक्ट वन प्रोडक्ट से प्रशिक्षण लिए हुए युवा पात्र होंगे, तो सेकंड स्टेटमेंट गलत हो जाएगा। तो इस तरीके से आपको इसमें याद करना है। एम युवा योजना जरूरी है ये। रैंक्स रिपोर्ट्स इंडेक्स में जीडीपी वृद्धि रिपोर्ट आई थी State Bank of India research के द्वारा। जीडीपी वृद्धि रिपोर्ट में कहा गया कि अगर भारत की जीडीपी वृद्धि को हम लोग 235 बेसिस पॉइंट मान लें तो उसमें उत्तर प्रदेश का योगदान 40 पॉइंट्स का है और महाराष्ट्र का योगदान सर्वाधिक है छप्पन पॉइंट्स का, ये इसमें आया था। तो जीडीपी वृद्धि में भारत का भारत की जीडीपी वृद्धि में उत्तर प्रदेश और महाराष्ट्र का महत्वपूर्ण योगदान रहता है। एयरपोर्ट की रैंकिंग आई थी in terms of customer satisfaction, ध्यान रखिएगा, मतलब ग्राहक संतुष्टि के मामले में जो रिपोर्ट आई थी जुलाई 2023 से दिसंबर 2023 तक के इसमें आंकड़े लिए गए थे। इसमें airport airport authority of India ने आंकड़े जारी किए थे। इसमें टॉप टेन हवाई अड्डे कस्टमर सेटिस्फैक्शन के मामले में आए थे। उसमें गोरखपुर का हवाई अड्डा रखा गया था सेकंड पर, एट्थ पर बरेली का हवाई अड्डा, चकेरी नाइन्थ पर और प्रयागराज का टेंथ पर, ये यहाँ पे आया था। भोपाल का जो एयरपोर्ट है मध्य प्रदेश का, ये फर्स्ट प्लेस पर आया था कस्टमर सेटिस्फैक्शन के मामले में। ऐसा ही एक और इंडेक्स है एयरपोर्ट काउंसिल इंटरनेशनल के द्वारा एयरपोर्ट सर्विस क्वालिटी रैंकिंग। इसमें यात्रियों को बेहतर सुविधा और माहौल देने के मामले में वाराणसी का लाल बहादुर शास्त्री अंतर्राष्ट्रीय एयरपोर्ट भारत में तीसरा स्थान इसने प्राप्त किया था और वैश्विक स्तर पर तैंतालीसवां स्थान लाल बहादुर शास्त्री इंटरनेशनल एयरपोर्ट ने प्राप्त किया था। ये है यहाँ पे ईयर 2022-23 में वाराणसी पहले स्थान पर आया था भारत में। इसके बाद आ जाते हैं, आ, कह सकते हैं क्वेश्चंस पर। पहला क्वेश्चन है, उत्तर प्रदेश सरकार द्वारा राज्य के युवाओं को एम युवा योजना के तहत धनराशि ब्याज मुक्त ऋण की धनराशि देने के लिए राज्य के बजट 2024-25 में कितने रुपए की राशि एलोकेट की गई है? तो ये 1000 करोड़ रुपए की राशि एलोकेट की गई है एम युवा योजना के इम्प्लीमेंटेशन के लिए। ऑप्शन नंबर सी यहाँ पर करेक्ट है। गलत कथन का चयन करना है। मार्च 2024 में अंतर्राष्ट्रीय प्रकाशन संस्था हुरून के द्वारा ग्लोबल रिच लिस्ट जारी की गई थी, जिसमें कानपुर के दो जो उद्यमी उद्यमी या उद्योगपति हैं, मलिक मुरलीधर ज्ञान चंदानी, बिमल ज्ञान चंदानी, इनको सोलह सौ बत्तीसवां और दो हज़ार दो सौ उन्यासीवां स्थान प्राप्त हुआ है। तो ये स्थान नहीं जरूरी, लेकिन ये आ सकता है कि कानपुर के दो उद्यमी किस लिस्ट में शामिल किए गए हैं, हुरून की ग्लोबल रिच लिस्ट में शामिल किए गए हैं। वाराणसी में दो दिवसीय कार्यक्रम मसान होली खेली जाती है। तो वाराणसी में मसान होली हर बार होती है होली के समय। तो आंसर यहाँ पर हो जाएगा डी। दोनों ही स्टेटमेंट करेक्ट है, तो इनकरेक्ट कोई है नहीं, तो आंसर यहाँ पर हो जाएगा डी। आगे बढ़ते हैं हम लोग। मार्च मंथ 2024 में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने कहाँ से उत्तर प्रदेश में आगरा मेट्रो का वर्चुअल तौर पर उद्घाटन किया था? कोलकाता में एक कार्यक्रम में आगरा मेट्रो के छः किलोमीटर वाले कॉरिडोर का शुभारंभ पीएम मोदी जी ने किया था, तो इसका आंसर कोलकाता हो जाएगा। और उत्तर प्रदेश साथ ही ऐसा पहला राज्य बन गया जिस पर मैक्सिमम शहरों में उपलब्ध है मेट्रो सर्विसेज। कहाँ कहाँ पे उपलब्ध हो गई है? एक तो आगरा का हो गया, लखनऊ राजधानी में, ग्रेटर नोएडा, गाजियाबाद में और कानपुर में। यहाँ पर मेट्रो सर्विसेज अब अवेलेबल हैं। मार्च मंथ 2024 में बुंदेलखंड क्षेत्र में 10 सौर ऊर्जा परियोजनाओं का शुभारंभ इसमें किया गया था। निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है? 10 सौर ऊर्जा परियोजनाएँ लगाई गई हैं जालौन डिस्ट्रिक्ट में, झांसी में, ललितपुर, बांदा और चित्रकूट में और महोबा में। ये सब किस क्षेत्र में आते हैं? सारे डिस्ट्रिक्ट बुंदेलखंड रीजन में आते हैं, उत्तर प्रदेश में सही है। पहला सही। दूसरा हो गया कि 3000 मेगावाट इलेक्ट्रिसिटी यहाँ पर जनरेट की जाएगी इन सोलर पावर प्लांट से, यह भी सही है। तीसरा यहाँ पर है कि तीन सोलर यूनिट पावर यूनिट अकेले झांसी डिस्ट्रिक्ट में लगाए गए हैं, यह भी सही है। तो हमारा आंसर इस पर हो जाएगा डी। सारे कथन इसमें सही है, all of the above correct, उपयुक्त सभी। उत्तर प्रदेश जल्द ही तहसील स्तर पर अग्निशमन केंद्र बनाने वाला देश का पहले राज्य बन जाएगा। उत्तर प्रदेश में UP fire and emergency services की स्थापना कब की गई थी? इमरजेंसी फायर एंड सर्विसेज की स्थापना तब की गई थी जब उत्तर प्रदेश यूनाइटेड प्रोविंस के नाम से जाना जाता था, यानी आज़ादी से भी पहले वर्ष 1944 में। Option number A. Uttar Pradesh सरकार ने प्रोजेक्ट प्रवीण के माध्यम से राज्य में इकसठ हज़ार से अधिक लड़के लड़कियों को कौशल प्रशिक्षण प्रदान किया है। यह परियोजना राज्य के उच्चतर माध्यमिक विद्यालयों में पढ़ने वाले किस कक्षा के छात्रों के लिए ला, लाई गई थी? मतलब किस क्लास ग्रुप को टारगेट करती है स्कीम? ये टारगेट करता है प्रोजेक्ट प्रवीण क्लास नाइन से ट्वेल्थ तक के बच्चों को। ऑप्शन नंबर सी यहाँ पर सही है। इसका उद्देश्य है स्किल अपग्रेडेशन, स्किल ट्रेनिंग देना और साथ ही कह सकते हैं जो एजुकेशन सिस्टम का करिकुलम है, यानी कि जो पाठ्यक्रम है उसको इम्प्रूव करना, पाठ्यक्रम में प्रैक्टिकलिटी ऐड करना, उसमें स्किल ट्रेनिंग वगैरह शामिल करना थ्योरी के साथ साथ। निम्नलिखित में से उत्तर प्रदेश का कौन सा जिला 2018 से मार्च 2024 तक लगातार छह वर्षों में आकांक्षी जिला कार्यक्रम के समग्र प्रदर्शन में 112 जिलों में से शीर्ष पाँच जिलों में शामिल रहा है? तो शीर्ष पाँच जिलों में सोनभद्र शामिल रहा है, कभी फर्स्ट पर आ जाता था, कभी सेकंड पर, कभी थर्ड पर, लेकिन शीर्ष पाँच में शामिल रहा है। ऑप्शन नंबर बी यहाँ पर सही है, सोनभद्र। एस्पिरेशनल डिस्ट्रिक्ट प्रोग्राम यानी कि आकांक्षी जिला कार्यक्रम है, ये जनवरी मंथ 2018 में शुरू किया गया था और इसमें जो वेटेज दिया जाता है, रैंकिंग्स जो निकाली जाती है नीति आयोग के द्वारा, उसमें सबसे सर्वाधिक वेटेज किसका है? हेल्थ और न्यूट्रिशन का और एजुकेशन का तीस तीस परसेंट है, बीस परसेंट एग्रीकल्चर वाटर रिसोर्सेज का है, फाइनेंशियल इंक्लूजन और स्किल डेवलपमेंट का दस परसेंट है और बेसिक इंफ्रास्ट्रक्चर का दस परसेंट है। तो ये वेटेज भी ध्यान रखिएगा। Health, nutrition, education, agriculture and water resources, financial inclusion, skill development और बेसिक इंफ्रास्ट्रक्चर इसमें शामिल होता है। उत्तर प्रदेश में मक्का उत्पादन के बारे में कौन सा कथन सही है? पहला कथन, उत्तर प्रदेश सरकार ने टारगेट रखा है कि दो हज़ार उनतीस तीस तक चार दशमलव एक मिलियन टन से अधिक का उत्पादन किया जाएगा। ये स्टेटमेंट इनकरेक्ट है। दो हज़ार सत्ता, दो हज़ार सत्ताईस अट्ठाईस तक।
ये टारगेट रखा गया है कि जो उत्पादन है वो कितना करना है, 3.2 मिलियन टन करना है, जबकि यहाँ पे 4.1 दिया हुआ, तो ये स्टेटमेंट रॉन्ग हो गया। मेज़ यानी कि मक्का का उपयोग कहाँ कहाँ पे किया जाता है? पोल्ट्री में भोजन के लिए, ईंधन के रूप में, अनाज आधारित इथेनॉल या फिर कह सकते हैं ग्रेन बेस्ड इथेनॉल तैयार किया जा सकता है मक्के से। इसका उपयोग फार्मास्यूटिकल में भी है, टेक्सटाइल में भी है, कागज़ और अल्कोहल उद्योग में भी मक्का का इस्तेमाल किया जाता है। तो पहला स्टेटमेंट यहाँ पे रॉन्ग हो गया, दूसरा स्टेटमेंट यहाँ पे करेक्ट हो गया। तो इसमें हमसे करेक्ट वाला पूछा तो ओनली टू यहाँ पे करेक्ट है, बी। सात मार्च 2024 को केंद्रीय मंत्री श्री हरदीप सिंह पुरी ने समावेशी विकास की दिशा में एक और कदम बढ़ाते हुए उत्तर प्रदेश के किस जिले में वर्चुअल तौर पर एक सौ सतहत्तर विकास परियोजनाओं का उद्घाटन और शिलान्यास किया था? सोनभद्र में एक सौ सतहत्तर परियोजनाओं का शिलान्यास और उद्घाटन किया था हरदीप पुरी ने। ऑप्शन नंबर सी यहाँ पर सही है, सोनभद्र। उत्तर प्रदेश के किस रेलवे स्टेशन पर क्यू आर कोड से टिकट खरीदने की सुविधा शुरू की गई? तो वाराणसी रेलवे स्टेशन से, ऑप्शन नंबर ए यहाँ पर सही है। फेयर रिपीटर में क्यू आर कोड सुविधा उपलब्ध कराने वाला वाराणसी रेल मंडल का पहला स्टेशन बन गया है। मार्च 2024 में उत्तर प्रदेश सरकार ने कितने अविकसित शहरों में विकास गति लाने के लिए आकांक्षी नगर कार्यक्रम की शुरुआत की है? Aspirational city programme Uttar Pradesh state ने अपना खुद का चलाया है। तो हंड्रेड यू एल बीज़ में यानी कि अर्बन लोकल बॉडीज़ में ये कार्यक्रम चलाया जाएगा शुरू में। हंड्रेड यू एल बीज़ को टारगेट किया जाएगा इसमें। तीन मार्च 2024 को ओखला पक्षी अभ्यारण्य द्वारा विश्व वन्यजीव दिवस यानी कि यहाँ पर मनाया गया था world wild life day, world world wild life day 2024 मनाया गया इस बार ओखला बर्ड सेंचुरी उत्तर प्रदेश में। ये कहाँ पे स्थित है बताना है। ये स्थित है गौतम बुद्ध नगर में। ऑप्शन नंबर ए यहाँ पर सही है, गौतम बुद्ध नगर। तो आपसे ये पूछेंगे कि इस साल का जो वर्ल्ड वाइल्ड लाइफ डे है वो कहाँ पर मनाया गया? ओखला पक्षी अभ्यारण्य में। और इस बार की जो थीम थी वो भी एक बार देख लीजिए। थीम है connecting people and planet, exploring digital innovation in wild life conservation. Green hydrogen policy के संबंध में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है? तो ग्रीन हाइड्रोजन पॉलिसी अप्रूव की गई मार्च 2024 में, ये आपको बता ही चुके हैं। और इस पर टारगेट रखा गया है कि 10 lakh metric ton green hydrogen annually यहाँ पर बनाया जा सकेगा वर्ष 2028 तक। Green hydrogen, grey hydrogen, blue hydrogen, turquoise hydrogen में क्या अंतर होता है, इसको एक बार हमको देख लेना चाहिए। एसएमआर प्रोसेस या गैसिफिकेशन से ग्रे हाइड्रोजन सृजित किया जाता है स्टीम मीथेन रिफॉर्मिंग से। ब्लू हाइड्रोजन यहाँ पर बनता है कार्बन कैप्चर से और एसएमआर से, टर्कोइज हाइड्रोजन पायरोलिसिस से, और ग्रीन हाइड्रोजन का निर्माण होता है इलेक्ट्रोलाइसिस की प्रक्रिया से। सोर्स क्या होता है ग्रीन हाइड्रोजन का? रिन्यूएबल इलेक्ट्रिसिटी होती है, जबकि टर्कोइज हाइड्रोजन का जो सोर्स होता है मीथेन है। मीथेन या कोयला ब्लू हाइड्रोजन का है, मीथेन या कोयला ग्रे हाइड्रोजन का है। तो सबसे अच्छा कौन हुआ जो रिन्यूएबल इलेक्ट्रिसिटी यूज़ करेगा हाइड्रोजन के सृजन में, यानी कि ग्रीन हाइड्रोजन। तो इसी वजह से यहाँ पे ग्रीन हाइड्रोजन को अच्छा माना जाता है। तो उत्तर प्रदेश की ग्रीन हाइड्रोजन पॉलिसी के बारे में दोनों ही कथन यहाँ पे सही है। आंसर हो जाएगा C, one and two both correct, C.
केंद्रीय गृह मंत्रालय ने उत्तर प्रदेश के अमेठी ज़िले के कितने रेलवे स्टेशन का नाम बदलने की मंजूरी प्रदान कर दी है? तो आठ ऐसे रेलवे स्टेशन हैं अमेठी में जिनके नाम बदले जाएँगे। ऑप्शन नंबर सी यहाँ पर सही है। निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है? मार्च 2024 में उत्तर प्रदेश पुलिस ने अपराधियों पर नकेल कसने के लिए और जाँच में मदद करने के लिए क्रिमिनल इन्वेस्टिगेशन को डिजिटाइज करने के लिए, टेक्नोलॉजिकली एडवांस करने के लिए पुलिस पुलिस को त्रिनेत्र ऐप लाए हैं। त्रिनेत्र 2.0 ये सही है। इसके बाद उत्तर प्रदेश पहला ऐसा राज्य बन गया है जिसने पाँच करोड़ आयुष्मान कार्ड्स जो है जारी कर लिए हैं। आयुष्मान कार्ड्स ध्यान रखिएगा, ये पर पर्सन नहीं बनते हैं, पर फैमिली के हिसाब से बनते हैं। मतलब एक फैमिली का एक होता है, हर पर्सन का एक नहीं होता है। तो करेक्ट स्टेटमेंट यहाँ पर हो जाएगा one and two both correct C. Uttar Pradesh सरकार ने राज्य के किस क्षेत्र के सात जिलों की सभी तहसीलों सहित हंड्रेड सर्वाधिक सूखाग्रस्त तहसीलों में सूखे की स्थिति पर नज़र रखने के लिए टेलीमेट्रिक वेदर स्टेशन की स्थापना करने की घोषणा की है। तो सूखाग्रस्त सबसे ज़्यादा क्षेत्र कौन सा है? वही आप चुन लीजिए, वही यहाँ पर सही उत्तर है, बुंदेलखंड यहाँ पर आंसर हो जाएगा। यहाँ की सौ तहसीलों में टी डब्ल्यू एस यानी कि टेलीमेट्रिक वेदर स्टेशन स्थापित किए जाने हैं। ऑप्शन नंबर डी यहाँ पर सही है। उत्तर प्रदेश सरकार ने आगामी लोकसभा चुनाव और त्योहारों को देखते हुए राज्य की राजधानी लखनऊ में कब तक दंड प्रक्रिया संहिता की धारा 144 लागू कर दी है? तो धारा 144 19 अप्रैल से 1 जून तक लागू की गई थी। ऑप्शन नंबर ए यहाँ पर सही है, ए। निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है? उत्तर प्रदेश फार्मास्यूटिकल उत्पादों का प्रमुख उत्पादक और निर्यातक बनने की दिशा में तेजी से आगे बढ़ रहा है, ये सही है। और उत्तर प्रदेश गवर्नमेंट एक फार्मा पार्क बनाने वाली है 2000 एकड़ में ललितपुर में। कहाँ बनेगा ललितपुर में? Madan Mohan Malviya university of technology में बनेगा। फार्मेसी बिल्डिंग ये बन रही है Madan Mohan Malviya university of technology में, बड़े बड़े से कैंपस में ये पार्क बनेगा। यहाँ पर आंसर हो जाएगा all of the above correct, D. तीनों ही कथन यहाँ पे सही है, डी यहाँ पर सही हो जाएगा। निम्नलिखित में से उत्तर प्रदेश में किस नदी के किनारे नए वाटर वर्क्स का निर्माण किया जाना है? तो वाटर वर्क्स का निर्माण किया जाएगा यमुना रिवर के किनारे, option number B. Yamuna river में वाटर वर्क्स बनाए जाएँगे आगरा के यमुना पार क्षेत्र में। उत्तर प्रदेश के किस पार्क में जल्दी दर्शकों के लिए 55 फीट ऊँचे डायनासोर के मॉडल लगाए जाएँगे? जनेश्वर मिश्र पार्क में एक कह सकते हैं डायनासोर पार्क बन रहा है, तो वहाँ पर 55 फीट ऊँचा डायनासोर के मॉडल का निर्माण किया जाएगा। कहाँ पे किया जाएगा? जनेश्वर मिश्र पार्क में, लखनऊ में। ऑप्शन नंबर बी यहाँ पर सही है। यहाँ पर Godzilla, King Kong, woolly mammoth, इन सब के लाइफ साइज स्टैचूज यहाँ पे लगाए जाएँगे, जिसमें एडवांस सेंसर लगे होंगे। गौतम बुद्ध नगर के पूर्व DM Suhas L Y Thailand में ओपन बैडमिंटन चैंपियनशिप में पटाया में गोल्ड मेडल जीतने के बाद देश के अधिकारी वर्ग में सर्वाधिक गोल्ड जीतने वाले आईएएस ऑफिसर बन गए हैं। सुहास एल वाई कहाँ बिलोंग करते हैं? शिमोगा कर्नाटक से आते हैं। उत्तर प्रदेश कैडर में 2007 बैच के आईएएस ऑफिसर हैं सुहास एल वाई। तो यहाँ पर आंसर हो जाएगा C, Karnataka. Option number C यहाँ पर सही है।
पहले ऑटोमेटेड ड्राइविंग test ट्रैक के संदर्भ में निम्नलिखित में से गलत कथन या कथनों का चयन करना है। मारुति सुजुकी इंडिया द्वारा अयोध्या में पहला ऑटोमेटेड ड्राइविंग test ट्रैक खोला गया। ऑटोमेटेड ड्राइविंग test ट्रैक ध्यान रखिएगा, ये मतलब गाड़ियों की टेस्टिंग के लिए नहीं है, ये ड्राइवरों की टेस्टिंग के लिए है। Automated driving test track track में क्या होगा कि जो ड्राइवर्स अप्लाई करते हैं लाइट मोटर व्हीकल्स के लिए, एलएमवी के लिए, एचएमवी के लिए, ड्राइविंग लाइसेंस के लिए अप्लाई करते हैं, तो उनका test एक ऑटोमेटेड ट्रैक पर हो सकेगा और देखा जाएगा कि वाकई ड्राइवर इस लाइसेंस के लिए योग्य हैं या फिर नहीं है, उनमें रोड स्किल्स है कि नहीं, रोड एटिकेट्स हैं कि नहीं, रोड रूल्स वो जानते हैं कि नहीं, ठीक है। तो इसलिए ये मारुति सुजुकी इंडिया ने ये completely automated driving test track खोला है अयोध्या में। Automated driving test track driver training and testing institute में खोला गया है, ये भी सही है। इसको इनॉग्रेट किया था चीफ मिनिस्टर ने, ये रॉन्ग है। परिवहन मंत्री जी ने इनको, दयाशंकर सिंह ने इसका इनॉग्रेशन किया था। तो गलत स्टेटमेंट इसमें फाइंड करना गलत हो जाएगा ओनली थ्री। सी यहाँ पर सही, मुख्यमंत्री जी ने इसका उद्घाटन नहीं किया है। 10 मार्च 2024 में बीसीसीआई के उपाध्यक्ष राजीव शुक्ल ने उत्तर प्रदेश के चौथे अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट स्टेडियम का शिलान्यास कहाँ पे किया था? इसका शिलान्यास किया था गाजियाबाद में। गाजियाबाद के राजनगर में एक अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट स्टेडियम बनेगा, यूपीसीए का है और यूपीसीए ही इसका निर्माण करेगा, ठीक है। और बाकी उत्तर प्रदेश में इंटरनेशनल क्रिकेट स्टेडियम कहाँ कहाँ पे है ये आपको पता होना चाहिए। एक तो हो गया green park, green park Kanpur नगर में, फिर आपका इकाना जहाँ पर आईपीएल मैचेस चल रहे हैं, वर्ल्ड कप के भी मैचेस हुए थे कुछ लखनऊ में, और एक वाराणसी में निर्माणाधीन है स्टेडियम, इसका उद्घाटन अभी मतलब कह सकते हैं शिलान्यास पीएम मोदी जी ने किया था, उसका निर्माण शुरू हो चुका है। और ये आगरा और ये आपका डी गाजियाबाद में ये नया बन रहा है। 10 मार्च 2024 को भारत के प्रधानमंत्री जी ने उत्तर प्रदेश के किस जनपद से भारत के 15 हवाई अड्डा परियोजनाओं का उद्घाटन किया था? आजमगढ़ से कई हवाई अड्डा परियोजनाओं का उद्घाटन किया था, जिसमें कुछ नए टर्मिनल भवन विभिन्न हवाई अड्डों के शामिल हैं, कुछ नई बिल्डिंग शामिल हैं, ठीक है। तो ये यहाँ पे दिया हुआ है। लखनऊ भी एक कह सकते हैं एयरपोर्ट है जिसकी नई बिल्डिंग या टर्मिनल का उद्घाटन पीएम मोदी जी ने किया था। आंसर यहाँ पे डी हो जाएगा। कौन सा कथन सही है? आईआईटी कानपुर में देश का पहला हाइड्रोन थेरेपी सेंटर शुरू किया गया। हाइड्रोन थेरेपी का इस्तेमाल होता है कैंसर के उपचार में। भारत का पहला हाइड्रोन थेरेपी सेंटर है और वैश्विक स्तर पर एकमात्र सेवेंथ है, मतलब वैश्विक स्तर पर सेवेंथ, इंडिया का पहला हाइड्रोन थेरेपी सेंटर कहाँ पे खोला गया है? आईआईटी कानपुर में। तो दोनों स्टेटमेंट यहाँ पर करेक्ट हो गए, सी यहाँ पर सही है। निम्नलिखित में से कौन सा कथन गलत है? इलाहाबाद उच्च न्यायालय की लखनऊ पीठ ने उत्तर प्रदेश मदरसा शिक्षा बोर्ड अधिनियम 2004 को असंवैधानिक करार दे दिया है, सही। उत्तर प्रदेश जल्द ही एक मेजर प्रोड्यूसर और एक्सपोर्टर बन जाएगा फार्मास्यूटिकल प्रोडक्ट्स का, ये भी सही है। Former governor of Uttar Pradesh Aziz Qureshi नहीं रहे, ये भी सही है। आंसर यहाँ पर हो जाएगा डी। इनकरेक्ट पूछा, इनकरेक्ट कोई है ही नहीं, आंसर यहाँ पे डी होगा।
उत्तर प्रदेश एक्सप्रेसवे औद्योगिक विकास प्राधिकरण ने Adani Total Energies e Mobility Limited के साथ चार एक्सप्रेसवे पर चार्जिंग इंफ्रास्ट्रक्चर स्थापित करने के लिए मंजूरी प्रदान कर दी है। तो कहाँ पर ये एक्सप्रेसवे में चार्जिंग इंफ्रास्ट्रक्चर क्रिएट नहीं किया जाएगा? प्रयागराज लिंक एक्सप्रेसवे शामिल नहीं है, जहाँ के लिए ये कॉन्ट्रैक्ट किया गया है। आगरा लखनऊ एक्सप्रेसवे हो गया, Bundelkhand expressway, Purvanchal expressway, Agra Lucknow expressway, Gorakhpur link expressway पर ये चार्जिंग इंफ्रास्ट्रक्चर बनाए जाएंगे। 26 चार्जिंग स्टेशन यहाँ पर बनाए जाएंगे, जिससे इलेक्ट्रिक व्हीकल्स को वहाँ पर चार्ज किया जा सकेगा। फरवरी 2024 में निम्नलिखित में से किस ने एस टू नामक भारत की पहली hyper velocity expansion tunnel test सुविधा का सफलतापूर्वक स्था-, स्थापना और परीक्षण किया है? ये किया है आईआईटी कानपुर ने। अगेन ऑप्शन नंबर बी यहाँ पर सही है। ये क्या है? ये है India first hyper velocity expansion tunnel test facility. इसका नाम रखा गया है एस टू और इसको एक निक नेम दिया गया है जिगर थंडा। जिगर थंडा, जिगर थंडा नाम से एक मूवी भी आई थी साउथ की, तो इससे आप एसोसिएट कर सकते हैं। 24 मीटर फैसिल-, लंबी फैसिलिटी है हाइपरसोनिक एक्सपेरिमेंटल एरोडायनामिक्स लेबोरेटरी जो है डिपार्टमेंट ऑफ एरोस्पेस इंजीनियरिंग के अंतर्गत आईआईटी कानपुर में, वहाँ पर इसको स्थापित किया गया है। भारत का ये पहली ऐसी फैसिलिटी है। तो ऑप्शन नंबर बी यहाँ पर सही है। उत्तर प्रदेश स्पेशल करंट अफेयर यहाँ पर हम लोग कवर करेंगे अप्रैल मंथ 2024 का। सबसे पहला एग्रीमेंट यहाँ पर यूनिसेड और आरईसी लिमिटेड के बीच हुआ है। यूनिसेड क्या है? Unit for science and educational development. UNICED कोई सरकारी ऑर्गेनाइजेशन नहीं है, आईआईटी कानपुर के अंतर्गत काम करने वाला एक ऑर्गेनाइजेशन है। एक इनिशिएटिव है आईआईटी कानपुर के कंप्यूटर और इंजीनियरिंग विभाग का। इससे एच सी वर्मा भी जुड़े हुए हैं। पचहत्तर हज़ार पाँच सौ चिल्ड्रन जो सिद्धार्थनगर डिस्ट्रिक्ट उत्तर प्रदेश को बिलोंग करते हैं, उनकी एजुकेशन को ये दोनों मिलकर सपोर्ट करने वाले हैं। आरईसी लिमिटेड इसमें फंड करेगा, यूनिसेड उनके एजुकेशन की व्यवस्था करेगा। सशस्त्र बल चिकित्सा सेवा और आईआईटी कानपुर के बीच एक समझौता हुआ है। सशस्त्र बल चिकित्सा सेवा ने भारतीय प्रौद्योगिकी संस्थान के साथ समझौता किया है। आईआईटी कानपुर दुर्गम क्षेत्रों में सैनिकों के सामने आने वाली स्वास्थ्य समस्याओं के समाधान की दिशा में टेक्नोलॉजिकल डेवलपमेंट करने वाला है कि क्या ऐसी टेक्नोलॉजी डेवलप करें, क्या ऐसे प्रौद्योगिकी अनुसंधान के माध्यम से क्या हम सैनिकों को कुछ ऐसी सुविधाएं उपलब्ध करा सकते हैं कि दुर्गम इलाकों में भी उनको स्वास्थ्य समस्याएं ना हो, क्या कुछ उनको कोई इक्विपमेंट दे सकते हैं या फिर उनको अलग से कोई ट्रेनिंग दे सकते हैं। तो इसके लिए आईआईटी कानपुर और सशस्त्र बल चिकित्सा सेवा के बीच समझौता हुआ है। आर्म्ड फोर्सेस मेडिकल सर्विसेज ये किसके अंतर्गत काम करता है? मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस के अंतर्गत। अवार्ड्स एंड ऑनर्स में देखेंगे, अवार्ड्स ज़्यादा है नहीं। 2022-2023 के लिए संगीत नाटक अकेडमी फेलोशिप अवार्ड अनाउंस किए गए थे विभिन्न यहाँ पे देश भर के आर्टिस्ट के लिए। तो डॉक्टर पी सिन्हा जो हैं, डी पी सिन्हा, उत्तर प्रदेश से रंगमंच कलाकार, इन्हें ये पुरस्कार मिला। डीपी सिन्हा इनका नाम है, डॉक्टर नहीं है, माफ़ कीजिएगा। डीपी सिन्हा उत्तर प्रदेश से बिलोंग करते हैं, इंडियन थिएटर से। भारतीय रंगमंच कलाकार हैं, इनको मिला है साहित्य अकेडमी का फेलो या साहित्य अकेडमी रत्न पुरस्कार। विभिन्न लोगों को मिला है, हमने इनका नाम लिया क्योंकि उत्तर प्रदेश से हैं। करीब बानवे आर्टिस्ट को देश देश भर में मिला है, लेकिन एकमात्र जो उत्तर प्रदेश को बिलोंग करते हैं ये हैं डीपी सिन्हा। समिट्स या कॉन्फ्रेंसेस देख लेते हैं। Seventh ICAR coordination committee. ICAR क्या है यहाँ पे? अंतर्राष्ट्रीय चावल अनुसंधान संस्थान। उत्तर प्रदेश के वाराणसी में इसका जो है कह सकते हैं क्षेत्रीय कार्यालय है। किसका? दक्षिण एशिया क्षेत्रीय केंद्र। इंटरनेशनल राइस रिसर्च इंस्टीट्यूट का साउथ एशिया रीजनल सेंटर कहाँ पे है? वाराणसी में है, उत्तर प्रदेश में। तो यहाँ पर जो है मार्च 2024 में एक कॉन्फ्रेंस हुई थी। तो इसमें बांग्लादेश, भारत, श्रीलंका और नेपाल के वरिष्ठ कृषि अधिकारियों ने भाग लिया था। डिफेंस सेक्शन में देखते हैं अप्रैल मंथ 2024 में सबसे हल्का बुलेट प्रूफ जैकेट ये विकसित किया गया है कानपुर में, उत्तर प्रदेश में। डीआरडीओ की defence material stores and research and development establishment Kanpur में है। इन लोगों ने अब तक का भारत का सबसे हल्का बुलेट प्रूफ जैकेट विकसित कर लिया है, जो विभिन्न प्रकार विभिन्न प्रकार का जो एमिनेशन होता है, यानी गोली बारूद होता है, उसको अब कह सकते हैं भेदने में सक्षम ये गोली बारूद नहीं रहेगा लाइटेस्ट जैकेट को। बुलेट प्रूफ जैकेट्स में किस मटेरियल का इस्तेमाल किया जाता है, ये आपको पता होना चाहिए। केवलार का इस्तेमाल होता है, ये कई बार एग्जाम में आ भी चुका है। बुलेट प्रूफ विंडोज़ बनाने में, बुलेट प्रूफ विंडो का कांच बनाने में किसका इस्तेमाल किया जाता है, ये जल्दी से आप कमेंट करके बताएंगे। रैंक्स रिपोर्ट इंडेक्स में जल जीवन मिशन की बात करेंगे। जल जीवन मिशन जल शक्ति मंत्रालय के अंतर्गत लागू किया जा रहा है। देश भर के शीर्ष दस जिलों की रैंकिंग यहाँ पे आई थी। वैसे तो टोटल सेंट्रल गवर्नमेंट ने देश भर में दो सौ निन्यानवे जिलों की सूची जारी की थी जहाँ पर इसको लागू किया जा रहा है। प्रगति रिपोर्ट क्या है, तो इसमें टॉप टेन की जो रिपोर्ट आई है, इसमें ये जो हाईलाइटेड डिस्ट्रिक्ट है उत्तर प्रदेश के, टॉप टेन में उत्तर प्रदेश के कितने डिस्ट्रिक्ट है? महोबा है, मेरठ है, ललितपुर है, मिर्ज़ापुर है, हापुड़ है, हमीरपुर है, बुलंदशहर है। यहाँ पर जल जीवन मिशन तेज़ी से लागू करने का काम किया जा रहा है। ऑफिशियली इसको अनाउंस किया गया था पंद्रह अगस्त 2019 में जल जीवन मिशन, उस वर्ष के बजट में जो है अनाउंस कर दिया गया था इसको। टारगेट इसकी बात करें, टारगेट था 2024 तक देश भर के सभी हाउस होल्ड में टैप वाटर कनेक्शन प्रोवाइड करवाना, tap water to every household. अभी डेटा आया है कि तेरह दशमलव नौ दो करोड़ घरों को, ध्यान रखिएगा लोगों नहीं घरों को नल का जल प्रोवाइड किया जा चुका है इस मिशन के अंतर्गत। एमसीक्यू सेक्शन देखेंगे। चौदह मार्च 2024 को उत्तर प्रदेश के जालौन जिले में कॉयर शोरूम की आधारशिला किसने रखी थी? तो कॉयर शोरूम की आधारशिला रखी थी भानु प्रताप सिंह वर्मा ने। भानु प्रताप सिंह वर्मा ने, ऑप्शन नंबर डी यहाँ पर सही है। मिनिस्ट्री ऑफ एमएसएमई इस समय देख रहे हैं उत्तर प्रदेश में, मतलब एमएसएमई डिपार्टमेंट देख रहे हैं।
ये कॉयर शोरूम खोला गया है कोच नामक जगह पर जालौन डिस्ट्रिक्ट उत्तर प्रदेश में, चौदह मार्च 2024 को, ये ध्यान रखिएगा। निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है? हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स लिमिटेड ने हाल ही में दो डॉर्नियर हिंदुस्तान 288 विमान गोयाना देश को निर्यात किए हैं, इन्हें कानपुर प्लांट में तैयार किया गया है। ठीक है, ये सही है। उत्तर प्रदेश का first bow and arrow shape यानी कि धनुष बाण के आकार का स्काई वॉक ब्रिज या glass sky walk bridge Tulsi Shabari waterfall, Tulsi Sabri जलप्रपात जो है वहाँ पे चित्रकूट में खोला गया है, मतलब उसके ऊपर लगाया गया है ग्लास स्काई वॉक ब्रिज। तो ये भी सही है, ये बहुत पहले से हमने आपको बताया था कि उत्तर प्रदेश का पहला स्काई वॉक ग्लास ब्रिज बनने जा रहा है उत्तर प्रदेश में, तो हमारा आंसर यहाँ पे सही हो जाएगा C, one and two both correct, C. किस वर्ष तक उत्तर प्रदेश की वार्षिक पर्यटन आगमन संख्या 850 मिलियन तक पहुँच जाने का अनुमान है? तो पिचासी करोड़ या 850 मिलियन पहुँचने का अनुमान है वर्ष 2028 तक। ऑप्शन नंबर सी यहाँ पर सही है। उत्तर प्रदेश का टारगेट है बत्तीस हज़ार करोड़ रुपए यहाँ पर हॉस्पिटैलिटी और टूरिज्म सेक्टर में इन्वेस्टमेंट प्राप्त करना। होम्यो शक्ति 2024 कार्यक्रम के बारे में गलत कथन चुनना है। पहला कथन है कि इसका आयोजन लखनऊ के गोमती नगर में किया गया था 10 अप्रैल 2024 को। उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी जी ने वैश्विक होम्योपैथी दिवस उद्घाटन समारोह का कह सकते हैं, मतलब ये आयोजन समारोह का उद्घाटन किया, ये रॉन्ग है सेकंड वाला। थर्ड है कि इस बार के वर्ल्ड होम्योपैथी दिवस की थीम थी होम्यो परिवार वन हेल्थ वन फैमिली। पहला कथन सही है, दूसरा कथन गलत है, तीसरा कथन सही है। इसको इनॉग्रेट किसने किया था? उप मुख्यमंत्री ब्रजेश पाठक जी ने इनॉग्रेट किया था। योगी आदित्यनाथ जी यहाँ पर नहीं पहुँचे थे। तो हमारा आंसर यहाँ पर हो जाएगा only two, only two incorrect है, बाकी फर्स्ट वाला करेक्ट है, थर्ड वाला स्टेटमेंट करेक्ट है, सेकंड इनकरेक्ट है। इसके बाद मार्च 2024 में भारत के उत्तर प्रदेश राज्य के कितने उत्पादों को भौगोलिक संकेतक या जीआई टैग प्रदान किया गया था? उत्तर प्रदेश में 21 नए उत्पादों को जीआई टैग प्रदान किया गया है। तो कुल मिलाकर उत्तर प्रदेश देश का ऐसा state बन गया है जहां पर जीआई टैग्ड प्रोडक्ट्स की संख्या सबसे ज़्यादा है। तमिलनाडु अब सेकंड पे आ गया है। उत्तर प्रदेश में कुल मिलाकर पिछहत्तर जीआई टैग प्रोडक्ट्स हो चुके हैं आज की डेट तक। जो इक्कीस नए उत्पाद जुड़े हैं उनका एक बार नाम देख लीजिएगा। और उत्तर प्रदेश के किस डिस्ट्रिक्ट में सबसे ज़्यादा जीआई टैग अब हो गए हैं? वाराणसी में। जीआई टैग्ड प्रोडक्ट सबसे ज़्यादा वाराणसी के हैं, बत्तीस हैं। कुल मिलाकर पिछहत्तर में से बत्तीस तो वाराणसी से ही है, तो ये याद रख सकते हैं। तो कौन कौन से जीआई टैग्ड प्रोडक्ट्स हैं? बनारस ठंडाई, बनारस तबला, बनारस सहनाई, बनारस लाल भरवा मिर्च, बनारस चिरई गांव करौंदा, बनारस का लाल पेड़ा, बनारस का भित्ति चित्र, बनारस की तिरंगा बर्फी, बनारस की मेटल क्राफ्ट, जौनपुर की इमरती, मथुरा का सांझी शिल्प, बुंदेलखंड का काठिया गेहूं, पीलीभीत की बांसुरी।
संभल का अस्थि शिल्प, गुजरात मतलब ये चित्रकूट के लकड़ी के शिल्प और खिलौने जो कि वहाँ पर फ़ेमस भी हैं और वन डिस्ट्रिक्ट वन प्रोडक्ट में भी आए हैं। मूंज शिल्प, रामपुर का पैच वर्क, लखीमपुर खीरी का थारू कढ़ाई बरेली की बेंत और बाँस शिल्प, बरेली की जरदोजी शिल्प और Pilkhuwa hand block print textile. ये सब जी I tag नए प्रोडक्ट्स हैं उत्तर प्रदेश के। हाल ही में केंद्र सरकार ने तीन गैर पारंपरिक राज्यों में गेहूँ खरीदने की उल्लेखनीय वृद्धि करने की घोषणा की है। गैर पारंपरिक राज्य का मतलब क्या हुआ? जहाँ से सेंट्रल गवर्नमेंट कम गेहूँ खरीदती थी उनको नॉन ट्रेडिशनल state कहा गया है। तो वो नॉन ट्रेडिशनल state कौन से हैं? ये नॉन ट्रेडिशनल स्टेट्स हैं जहाँ से कम गेहूँ प्रोक्योर किया जाता था, उत्तर प्रदेश, राजस्थान, बिहार। लेकिन अब कहा है कि यहाँ से अब ज़्यादा गेहूँ सेंट्रल गवर्नमेंट खरीदेगी इस मार्केटिंग ईयर में 2024-25 में। इसमें कहा गया कि 16 परसेंट गेहूँ जो प्रोक्योर किया जाएगा वो इन तीन राज्यों से लिया जाएगा। ऑप्शन नंबर ए यहाँ पर सही है। आगे बढ़ते हैं, निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है? अप्रैल 2024 में उत्तर प्रदेश के अतिरिक्त महाधिवक्ता यानी कि A A G additional advocate general of Uttar Pradesh Ardhendu Mauli Kumar Prasad ने इस्तीफा दे दिया है। ये सही है। उत्तर प्रदेश गवर्नमेंट ने अभी सोलह हज़ार मदरसों का लाइसेंस कैंसिल कर दिया है। क्यों किया है? क्योंकि इलाहाबाद हाईकोर्ट ने मदरसा अधिनियम 2004 को अनकॉन्स्टिट्यूशनल घोषित कर दिया है और ये कहा है कि ये वायलेटिव था। आर्टिकल 14, आर्टिकल 15, आर्टिकल 21 ए जो है संविधान का उसका वायलेशन कर रहा था। तो सुप्रीम कोर्ट ने मतलब ये हाई कोर्ट ने, इलाहाबाद हाई कोर्ट ने ना सिर्फ मदरसा अधिनियम को अवैध घोषित किया, असंवैधानिक घोषित किया, साथ ही यह भी कहा कि जो बच्चे स्टडी कर रहे थे उनको दूसरे एजुकेशन सिस्टम में फिट किया जाए। तो यहाँ पर दोनों कथन सही है, one and two both correct. हाल ही में राष्ट्र निर्माण में योगदान देने के लिए अग्नि सुरक्षा सुनिश्चित करने के लिए अग्नि सुरक्षा सुनिश्चित करने विषय के तहत राष्ट्रीय अग्निशमन सेवा दिवस 2024 में कब मनाया गया था? ये चौदह अप्रैल को मनाया जाता है, जिस दिन अंबेडकर जयंती भी होती है। ऑप्शन नंबर बी यहाँ पर सही है। आठ फरवरी 2024 को उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ और केंद्रीय मंत्री श्री हरदीप सिंह पुरी ने उत्तर प्रदेश के किस जिले में कंप्रेस्ड बायोगैस प्लांट का लोकार्पण किया था? तो दोनों ने मिलकर के लोकार्पण किया था गोरखपुर में। गोरखपुर में कंप्रेस्ड बायो बायोगैस प्लांट का लोकार्पण केंद्रीय मंत्री श्री हरदीप सिंह पुरी और उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी जी ने किया है। Option number A. Uttar Pradesh Madrasa board अधिनियम 2004 के बारे में सही कथन क्या है? 22 मार्च 2024 को असंवैधानिक इसको घोषित कर दिया इलाहाबाद हाईकोर्ट ने और इसमें कहा था कि आर्टिकल 14, आर्टिकल 15, आर्टिकल 21 है जो कॉन्स्टिट्यूशन का है उसको वायलेट करता है अधिनियम। तो ये जो है सुभाष विद्यार्थी विवेक चौधरी की बेंच ने ये फैसला सुनाया था। तो हमारा आंसर इसमें हो जाएगा डी, यहाँ पे सही है, one and two both correct, D.
अप्रैल 2024 में उत्तर प्रदेश के किस नगर में पहली राष्ट्रीय स्कूली हैंडबॉल हैंडबॉल अंडर 17 प्रतियोगिता आयोजित की गई? उत्तर प्रदेश में वाराणसी में इसका आयोजन किया गया था। ऑप्शन नंबर सी यहाँ पर सही है, वाराणसी। धरोहर काशी के कार्यक्रम के संबंध में कौन सा कथन सही है? भारतीय अल्पसंख्यक फाउंडेशन द्वारा 13 और 14 अप्रैल 2024 को उत्तर प्रदेश के वाराणसी में धरोहर काशी की नामक एक भव्य कार्यक्रम का आयोजन किया गया था। तो इंडियन माइनॉरिटी फाउंडेशन, अच्छा ध्यान रखिएगा अल्पसंख्यक मंत्रालय के अंतर्गत नहीं काम करता है, एक प्राइवेट संस्था है। तो इन्होंने आयोजन किया था धरोहर काशी की। इसका कुल मिलाकर उद्देश्य होता है कि हैंडीक्राफ्ट और हैंडलूम प्रोडक्ट्स जो है उसको शोकेस करना और जो ये प्रोडक्ट्स बनाते हैं उनको प्रमोट करना। तो हमारा आंसर हो जाएगा इसमें C, one and two both correct, C. Hunar Haat वगैरह का आयोजन होता है उस्ताद स्कीम के तहत, वो अलग है, लेकिन ये इंडियन माइनॉरिटी फाउंडेशन एक प्राइवेट संस्था, इन्होंने ऑर्गेनाइज करवाया था इसको। निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है? लोकसभा चुनाव 2024 के दौरान बरेली नगर निगम ने अपना एक ऐप लॉन्च किया था, my booth app. My booth app से आप मतदान केंद्रों में जो मतदाताओं की कतार लगी है उसमें कितना इंतज़ार आपको करना पड़ सकता है, इसके बारे में जानकारी आपको मिलती थी। उत्तर प्रदेश सरकार द्वारा 2022 में शुरू की गई महादेवी वर्मा श्रमिक पुस्तक क्रय धन योजना का उद्देश्य स्नातकोत्तर की पढ़ाई कर रही लड़कियां जो कि निर्माण श्रमिकों श्रमिकों की बेटियां हैं अगर, तो उनको एक मुश्त अनुदान दिया जाता था साढ़े सात हज़ार रुपये का, पचहत्तर सौ रुपये का अनुदान मिलता है इस योजना के तहत। निर्माण श्रमिकों की उन बेटियों को जो पोस्ट ग्रेजुएशन अपना परस्यू कर रही हैं, साढ़े सात हज़ार रुपये किताबें खरीदने के लिए राशि दी जाती थी ये, तो ये ध्यान रखिएगा। तो ये भी सही है, ये भी सही है, ये भी सही है। हमारा आंसर इसमें हो जाएगा D, all of the above correct, answer हो जाएगा डी। उत्तर प्रदेश के बेसिक शिक्षा परिषद के अनुसार अब कक्षा एक में प्रवेश के लिए छात्र या छात्रा की आयु कितनी होनी चाहिए? अभी एक पेपर में इससे संबंधित सवाल पूछा गया था, उत्तर प्रदेश में पूर्व माध्यमिक शिक्षा की आयु कितनी निर्धारित है? उत्तर प्रदेश में पूर्व माध्यमिक शिक्षा की आयु निर्धारित है तीन से पाँच वर्ष के लिए और प्राथमिक शिक्षा की आयु निर्धारित है छः से ग्यारह वर्ष के लिए। तो प्रथम कक्षा में प्रवेश के लिए कितनी आयु चाहिए? छः वर्ष। तो हमारा आंसर इसमें बी सही है और इसमें हमारा आंसर सी सही है। क्लास वन में प्रवेश के लिए कितनी आयु चाहिए? सिक्स ईयर चाहिए, सिक्स ईयर। उत्तर प्रदेश के प्रयागराज में भव्य महाकुंभ का आयोजन कब किया जाना है? भव्य महाकुंभ अब अगला होना है नेक्स्ट ईयर 2025 में, ऑप्शन नंबर ए यहाँ पर सही है। हाल ही में चर्चा में रहे श्री राम परिवार भक्ति आंदोलन के संबंध में सही कथन का चयन करना है। रामनवमी के अवसर पर विशाल भारत संस्थान ने राम पंथ के सहयोग से, राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ के सहयोग से इस आंदोलन की शुरुआत की थी। वाराणसी के लमही गांव में महादीक्षा संस्कार आयोजित किया गया था। इसके अंतर्गत क्या करते हैं कि दलित, ट्राइबल्स, मुसाहर और ट्रांसजेंडर वुमेन को ऑर्डेन किया जाता है, उनको जो है पुजारी बनाया जाता है, पुजारी के रूप में नियुक्त किया जाता है, ठीक है, दीक्षा दी जाती है उनको। तो हमारा आंसर इसमें हो जाएगा C, one and two both correct, C यहाँ पर सही है।
आगे देखेंगे निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है। भारतीय दलहन अनुसंधान संस्थान कानपुर के वैज्ञानिकों ने दृष्टि नामक प्रोटीन से भरपूर उड़द की नई प्रजाति विकसित की है। ये सही है, इसका नाम क्या रखा गया है? दृष्टि। ये प्रोटीन से भरपूर उड़द की दाल की प्रजाति है, इसका नाम है दृष्टि। पिचानवे छात्रों को अभी रेस्क्यू किया गया उत्तर प्रदेश से, जो कथित तौर पर बिहार ले जाए जा रहे थे। उत्तर प्रदेश चाइल्ड कमीशन के द्वारा इनको रेस्क्यू करने का काम किया गया है। ये भी सही है। हमारा आंसर इसमें हो जाएगा C, one and two both correct, C. हाल ही में Uttar Pradesh power corporation limited UPPCL ने पावर बैंकों के माध्यम से कितने राज्यों को 5500 मिलियन यूनिट बिजली का व्यापार किया? तो 11 राज्यों में 5500 यूनिट बिजली का व्यापार किया है यूपीपीसीएल ने। हमारा आंसर इसमें हो जाएगा सी। उत्तर प्रदेश सरकार ने वंचित बच्चों की शिक्षा के लिए धनराशि वितरित की थी अभी हाल में, इस संबंध में कौन सा कथन सही नहीं है? 205 करोड़ रुपए की धनराशि इसमें कहा गया वितरित की है निजी स्कूलों में पढ़ने वाले तीन लाख बच्चों के लिए, तो ये गलत है। निजी स्कूलों में पढ़ने वाले तीन लाख बच्चों के लिए ढाई सौ करोड़ रुपए की राशि अभी सरकार ने जारी की है। अब आप सोचेंगे निजी स्कूलों के लिए राशि क्यों देती है उत्तर प्रदेश सरकार? निजी स्कूलों के लिए जो अनप्रिविलेज्ड छात्र हैं उनके लिए पर छात्र साढ़े चार सौ रुपये बजट की व्यवस्था करती है सरकार, जिससे निजी मतलब उनका जो मतलब कह सकते हैं फीस तो वो लोग दे रहे हैं, अदर चीज़ों में अगर लैक कर जाते हैं तो सरकार उनकी चीज़ों को फंड करती है, जैसे यूनिफॉर्म हो गया, कई बार कई बार किताबें वगैरह हो गई, ये सब। तो हमारा आंसर इसमें आ, क्या होगा? हमारा आंसर इसमें हो जाएगा ए। ए वाला इनकरेक्ट है, बाकी स्टेटमेंट यहाँ पर सही है। मई 2024 मंथ का करंट अफेयर यहाँ पर बाइलिंगुअल फॉर्मेट में हम लोग डिस्कस करेंगे। सबसे पहले एग्रीमेंट सेक्शन पे आते आ जाते हैं। Uttar Pradesh nodal technical university और आईबीएम कॉरपोरेशन के बीच समझौता हुआ है। क्या समझौता हुआ है? भविष्य के कार्यबल को आधुनिक उद्योग 4.0 संकल्पना के साथ संरेखित करने की दिशा में एआई और क्लाउड कंप्यूटिंग परीक्षण प्रदान करने के लिए। Uttar Pradesh nodal technical university IBM के साथ मिलकर के एआई और क्लाउड कंप्यूटिंग की ट्रेनिंग यहाँ पर वर्कफोर्स को देना चाहता है, जिससे इंडस्ट्री 4.0 का जो कॉन्सेप्ट है, मॉडर्न इंडस्ट्री 4.0 कॉन्सेप्ट, उसके तहत वर्कफोर्स, फ्यूचर वर्कफोर्स जो है उसको ट्रेनिंग मिल सके। इंडस्ट्री 4.0 की बात करें तो फोर्थ इंडस्ट्रियल रिवॉल्यूशन भी इसको बोल सकते हैं। फोर्थ इंडस्ट्रियल रिवॉल्यूशन में हम लोग किस चीज़ की चीज, किस किस चीज़ों की यूज़ करने वाले हैं? हम लोग सिस्टम इंटीग्रेशन का आईओटी, इंटरनेट ऑफ थिंग्स का यूज़ करने वाले, और साइबर सिक्योरिटी का यहाँ पे महत्व रहेगा, क्लाउड कंप्यूटिंग, एआई का तो निश्चित तौर पर रहेगा, ठीक है, ऑगमेंटेड रियलिटी का, बिग डेटा का रहेगा, और ऑटोनॉमस मशीन्स का, सिमुलेशंस का, ये सब का दौर रहेगा इंडस्ट्री 4.0, और इसमें एआई का बहुत बड़ा महत्व है। काशी विश्वनाथ धाम और उत्तर प्रदेश संगीत नाटक अकादमी के बीच यहाँ पर समझौता हुआ है। सांस्कृतिक कार्यक्रमों को बढ़ाने के लिए श्री काशी विश्वनाथ धाम ने उत्तर प्रदेश संगीत नाटक अकादमी के साथ यहाँ पर समझौता किया है। गौतम बुद्ध यूनिवर्सिटी ग्रेटर नोएडा ने जून 2024 तक परिसर में एक डिजिटल फॉरेंसिक प्रयोगशाला स्थापित करने के लिए साइबर टिक इंडिया प्राइवेट लिमिटेड के साथ समझौता किया। सीआईपीएल नामक कंपनी है, प्राइवेट लिमिटेड कंपनी, इसके साथ समझौता किया 10 मई को कि जून 2024 तक गौतम गौतम बुद्ध यूनिवर्सिटी ग्रेटर नोएडा में एक डिजिटल फोरेंसिक प्रयोगशाला स्थापित की जाए। डिजिटल फोरेंसिक लैब स्थापित करने के लिए समझौता किया गया है सीआईपीएल के साथ।
आ जाएंगे अवार्ड्स एंड ऑनर्स के सेक्शन पे। अवार्ड्स एंड ऑनर्स में अमल क्लूनी महिला सशक्तिकरण पुरस्कार, अमल क्लूनी महिला सशक्तिकरण पुरस्कार ये चार्ल्स थर्ड जो किंग ऑफ यूनाइटेड किंगडम है उनके द्वारा दिया गया था कुछ लोगों को। उनमें से एक शामिल है आरती, उत्तर प्रदेश राज्य के बहराइच जिले की पिंक ई रिक्शा चालक आरती को ये पुरस्कार दिया गया, अनाउंस किया गया है। आप हमको ये कमेंट करके बताइए कि जैसे इंटरनेट ऑफ थिंग्स की हमने बात की, इसमें किस टेक्नोलॉजी का हम लोग यूज़ करते हैं। विश्वविद्यालय अनुदान आयोग यूजीसी द्वारा प्रथम श्रेणी का दर्जा किसे मिला है? महात्मा ज्योतिबा फुले रोहिलखंड यूनिवर्सिटी बरेली। महात्मा ज्योतिबा फुले रोहिलखंड यूनिवर्सिटी बरेली को यहाँ पर क्लास वन का स्टेटस मिला है यूजीसी की तरफ से। 2023-2024 के कथक बाल वर्ग में प्रथम स्थान किसे मिला है? परिधि घोष को। कथक केंद्र प्रयागराज की कथक नृत्यांगना परिधि घोष को उत्तर प्रदेश संगीत नाटक अकादमी लखनऊ की तरफ से यहाँ पर फर्स्ट पोजीशन मिला है। पंडित लच्छू महाराज पुरस्कार ये पंडित गजेंद्र गंगानी को मिला है, पंडित गजेंद्र गंगानी को। लच्छू महाराज की की स्मृति में स्थापित ये पुरस्कार 2014 से नहीं दिया गया था, फाइनली अब दिया गया है। तो यहाँ पर 10 हस्तियों को इस बार सम्मानित करने का निर्णय लिया, यानी 2014 से 2024 तक की सारी 10 हस्तियों को। तो हेमा मालिनी को मिला 2018 वर्ष के लिए, सायरा बानो को 2019 के लिए, असीम बंधु भट्टाचार्य को 2023 के लिए और 2024 के लिए पंडित राजेंद्र गंगानी को। ठीक है, तो ये पंडित लच्छू महाराज अवार्ड के बारे में ध्यान रख सकते हैं। आ जाते हैं हम लोग अपॉइंटमेंट सेक्शन पर। मई 2024 में नाहिद आफरीन जो असम से और करीना कपूर खान यूनिसेफ की इंडिया की एम्बेसडर बनाई गई हैं, यूनिसेफ इंडिया एम्बेसडर। कुछ और लोग भी इनके साथ नियुक्त किए गए हैं, जैसे मध्य प्रदेश से गौरांशी शर्मा, उत्तर प्रदेश से कार्तिक वर्मा और तमिलनाडु से विनीशा उमाशंकर। नरसिंह पंचम यादव की बात करेंगे, ये पूर्व पहलवान वाराणसी उत्तर प्रदेश से, भारतीय कुश्ती महासंघ एथलीट आयोग के अध्यक्ष बनाए गए, chairperson of the wrestling federation of India athletes commission. Narsingh Pancham Yadav भारतीय कुश्ती महासंघ के एथलीट आयोग के अध्यक्ष बनाए गए हैं। प्रोफेसर मोहम्मद रिहान तीन वर्षों के लिए राष्ट्रीय सौर ऊर्जा संस्थान के महानिदेशक बनाए गए हैं, अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी के प्रोफेसर हैं। मई 2024 के समिट सेक्शन में देखेंगे सामूहिक चित्रकला प्रदर्शनी योग सूत्र बी एच यू उत्तर प्रदेश की तरफ से ये मतलब प्रदर्शनी लगाई गई थी। ग्रुप पेंटिंग एग्जीबिशन योग सूत्र इसको नाम दिया गया था। बी एच यू के छात्रों ने इसमें अपनी पेंटिंग्स यहाँ पर एग्जीबिट की थी। अब पहला अंतर्राष्ट्रीय कृषि व्यापार मेला सी आई आई कृषि भारत 2024। यहाँ पर सी आई आई का मतलब है कन्फेडरेशन ऑफ इंडियन इंडस्ट्रीज, यानी कि भारतीय उद्योग परिसंघ। तो भारतीय उद्योग परिसंघ ने लखनऊ उत्तर प्रदेश में पहली बार अंतर्राष्ट्रीय कृषि मेला भारत 2024 का आयोजन किया था। इसका उद्देश्य कृषि में तकनीक का संवर्धन करना है। डिफेंस सेक्शन में देखते हैं, देखते हैं भारतीय वायुसेना को पहला स्वदेशी रूप से निर्मित क्रैश फायर टेंडर प्राप्त हुआ है। नोएडा स्थित भारतीय एमएसएमई फर्म द्वारा निर्मित पहले स्वदेशी रूप से डिजाइन और विकसित किए गए क्रैश फायर टेंडर सीएफटी की डिलीवरी भारतीय वायुसेना को कर दी गई है। इसको विकसित करने में दो सौ इक्यानवे करोड़ रुपए की लागत आई है। स्वदेशी मोबाइल अस्पताल भीष्म क्यूब का एयर ड्रॉप परीक्षण यहाँ पर किया गया है आगरा उत्तर प्रदेश से।
भारतीय वायुसेना ने आगरा में उड़ान के समय आपातकालीन लैंडिंग लैंडिंग एयरड्रॉप के लिए अत्याधुनिक स्वदेशी मोबाइल चिकित्सा सुविधा भीष्म क्यूब का परीक्षण किया है। Development of a drone named Kalam. Kalam नामक एक ड्रोन का विकास किया गया है भारतीय प्रौद्योगिकी संस्थान कानपुर के द्वारा, आईआईटी कानपुर। एआई से लेस कलाम ड्रोन 1000 किलोमीटर 100 किलोमीटर तक दूर दुश्मन को तबाह कर सकता है। ड्रोन 4 किलोमीटर की ऊंचाई तक उड़ान भर सकता है। इसकी रफ्तार 40 मीटर प्रति सेकंड या 144 किलोमीटर प्रति घंटा है। ठीक है, इसको A P J K C six C hundred के नाम से जाना जाएगा और कॉमन नेम इसका रहेगा कलाम। अबिचरी सेक्शन में आ जाएंगे महेश्वर तिवारी, प्रसिद्ध साहित्यकार और गीतकार ही नहीं रहे। श्री अतुल कुमार अंजान भारतीय कम्युनिस्ट पार्टी सीपीआई के वरिष्ठ नेता ही नहीं रहे। मॉडर्न हिस्ट्री में हम जैसा कि पढ़ते हैं 1925 में कानपुर नगर में ही इंडियन कम्युनिस्ट कॉन्फ्रेंस हुआ था। इंडियन कम्युनिस्ट कॉन्फ्रेंस, भारतीय कम्युनिस्ट सम्मेलन हुआ था कानपुर में। और रैंक्स रिपोर्ट्स और इंडेक्स पे आ जाएंगे हम लोग। वायु प्रदूषण रोकथाम में सुधार पर जो रिपोर्ट आई है, सेंट्रल पोल्यूशन कंट्रोल बोर्ड ने एक रिपोर्ट जारी की है। वित्तीय वर्ष 2023-24 की अंतिम तिमाही यानी कि जो था आ, कह सकते हैं फोर्थ क्वार्टर है, इसमें राष्ट्रीय रैंकिंग में वायु गुणवत्ता और प्रदूषण रोकथाम प्रयासों के लिए सूचकांक में शीर्ष स्थान पर रहने वाले 131 शहरों की इसमें सूची जारी की गई थी। इसमें पहले स्थान पर प्रदूषण कम करने के प्रयासों के मामले में है कानपुर नगर, फिर ठाणे है महाराष्ट्र से, फिर दिल्ली, फिर कोलकाता और पांचवें पर गाजियाबाद है। तो दो सिटी हैं, कानपुर और एक Ghaziabad. National clean air programme के बारे में आपको पता होना चाहिए। National clean air programme launch किया गया था जनवरी 2019 में। इसमें total cities all over India कितनी शामिल है? 131। उत्तर प्रदेश से कितने सिटी शामिल हैं? 17 सिटी इसमें शामिल हैं, ये ध्यान रखिएगा। आगरा, इलाहाबाद, गाजियाबाद, कानपुर, लखनऊ, मेरठ, वाराणसी, अनपारा, बरेली, फिरोजाबाद, गजरौला, गोरखपुर, झांसी, खुर्जा, मुरादाबाद, नोएडा, रायबरेली, ये सब शामिल है। ये ध्यान रखिएगा, 17 सिटी कुल मिलाकर शामिल है। हाइड्रोजन आधारित ईंधन के संबंध में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है? भारतीय रेलवे और भारतीय प्रौद्योगिकी संस्थान कानपुर मिलकर हाइड्रोजन ईंधन से चलने वाला देश का पहला ट्रेन इंजन निर्माण करेंगे। आईआईटी इंडियन रेलवेज और IIT Kanpur first railway engine जो हाइड्रोजन से चलेगा उसका निर्माण करेंगे। इसके लिए state of art centre for railway research की स्थापना यहाँ पर आईआईटी कानपुर के भीतर की गई है। ये लैब टेक्नोलॉजी डेवलप करेगी, इंजन जो हाइड्रोजन चलेगा उस, उसके लिए टेक्नोलॉजी डेवलप करेंगे, यहाँ पर इंडिजिनसली डेवलप करेंगे इसको। Centre for railway research lab ये टेक्नोलॉजी यहाँ पर डेवलप करेगी एक multi level silicon carbide traction converter की भी हाइड्रोजन पावर्ड रेलवे इंजन के साथ ही। तो तीनों स्टेटमेंट यहाँ पर सही है। आंसर यहाँ पर हो जाएगा C, one two and three both correct, C.
इसका निर्माण जो है कहाँ पे होगा? ट्रेन इंजन को विकसित करने के लिए, उन्नत तकनीकों की खोज के लिए इस बार बजट में पाँच हज़ार करोड़ रुपए का फंड आया था। इस इंजन को बनाया कहाँ जाएगा? ये कानपुर में ही बनाया जाएगा। इलेक्ट्रिक लोको शेड जो फजलगंज में है कानपुर में, वहाँ पे बनाया जाएगा। ग्यारह से पंद्रह जुलाई 2024 तक उत्तर प्रदेश कबड्डी लीग का पहला संस्करण कहाँ पर आयोजित किया गया था? आयोजित किया जाएगा एक्चुअली ग्यारह से पंद्रह जुलाई 2024 को आयोजित किया जाएगा ये नोएडा में। ऑप्शन नंबर सी यहाँ पर सही है, नोएडा। उत्तर प्रदेश के किस ज़िले में स्थित कोरवा में असेंबल्ड, असेंबल की गई सत्ताईस हज़ार रूसी A K two zero three assault राइफलें भारतीय सेना को सौंपी गई हैं। तो रशिया के सहयोग से जो हमने यहाँ पर एक फैसिलिटी लगाई है, कहाँ पे? अमेठी में, कोरवा अमेठी में जो A K two zero three assault rifles बन रही है, इसकी पहली यूनिट या पहली खेप दे दी गई है इंडियन आर्मी को। तो ये राइफल्स कहाँ पे बन रही हैं? Russian A K two zero three rifles का मैन्युफैक्चर हो रहा है अमेठी में, ऑप्शन नंबर बी। चौदह मई 2024 को प्रसिद्ध विद्वान और भगवान कृष्ण के भक्त श्री वल्लभाचार्य की जयंती मनाई गई थी। श्री वल्लभाचार्य का जन्म चौदह सौ उन्यासी में उत्तर प्रदेश के किस नगर में हुआ था? एक तेलुगु ब्राह्मण फैमिली में इनका जन्म हुआ था वाराणसी में। ऑप्शन नंबर बी यहाँ पर सही है, वाराणसी। तो पुष्टि मार्ग जो है इन्होंने चलाया था, पुष्टि मार्ग। और ये किस फिलोसफी में विश्वास करते थे, किस दर्शन या फिर फिलोसफी में विश्वास करते थे? ये आ, हम लोग मेडिवल हिस्ट्री में पढ़ते हैं। इनका दर्शन या मत था शुद्ध द्वैतवाद, शुद्ध द्वैतवाद। इसको शुद्ध द्वैत की जगह शुद्धाद्वैत यहाँ पर लिखा जाना चाहिए, ध्यान रखिएगा, ऐसे साथ में लिखेंगे, ठीक है, दीर्घ संधि से शुद्धाद्वैत यानी कि pure non dualism, pure non dualism, शुद्धाद्वैत, शुद्धाद्वैतवाद ये होता है, शुद्धाद्वैतवाद। प्योर मोनिज्म इसको बोलते हैं या फिर प्योर नॉन डुअलिज्म, शुद्धाद्वैतवाद। इनका जन्म वाराणसी में हुआ था, तेलुगु ब्राह्मण फैमिली में। डेंगू वायरस के निदान के लिए निम्नलिखित में से कहाँ पर दूसरा सेंटिनल सर्विलांस हॉस्पिटल लैब स्थापित किया जाएगा? ये कहाँ पे किया जाएगा? प्रयागराज में। प्रयागराज का जो हॉस्पिटल है यहाँ पर केवल एक सेंटिनल सर्विलांस हॉस्पिटल लैब जो है स्थित थी। कहाँ पर? माइक्रोबायोलॉजी डिपार्टमेंट में मोतीलाल नेहरू मेडिकल कॉलेज में। सेंटिनल सर्विलांस हॉस्पिटल लैब ये डेंगू परीक्षण में काम आता है, डायग्नोसिस ऑफ डेंगू वायरस के लिए। तो ये सेकंड लैब यहाँ पर खोल दी गई है, एक थी एक और खोल दी गई है प्रयागराज में। प्रयागराज जिले के मोतीलाल नेहरू मेडिकल कॉलेज के माइक्रोबायोलॉजी विभाग में स्थित एक सेंटिनल सर्विलांस हॉस्पिटल लैब जो है ये स्थित है, स्थित थी, एक और खोल दी गई है। निम्नलिखित में से किस भारतीय प्रौद्योगिकी संस्थान ने बिना खून निकाले ब्लड शुगर की जांच के लिए एक इलेक्ट्रिक पैच डिवाइस बनाया है? इसका निर्माण आईआईटी कानपुर के केमिकल इंजीनियरिंग विभाग के प्रोफेसर ने किया है। इससे क्या होगा कि मतलब आप ब्लड शुगर जो है नाप सकेंगे बिना ब्लड निकाले। जैसे अभी क्या होता है कि आपको एक टिप होती है, नुकीली चीज़ से ब्लड निकालना पड़ता है, फिर आप उसको उसमें रखते हैं स्ट्रिप में, ग्लूकोमीटर स्ट्रिप पर रखते हैं फिर आपका ब्लड शुगर आता है, लेकिन अब आपको जो है खून नहीं निकालना पड़ेगा विदाउट ड्रॉइंग ब्लड। तो यहाँ पर आंसर हो जाएगा IIT Kanpur, option number A. IIT Kanpur के रिसर्चर्स ने टेक्नोलॉजी या पैच बनाया है। तो पैच का मतलब क्या हो गया कि एक स्टिकर आपने लगाया और आपके फ़ोन पर जो है आपका ब्लड शुगर शो करेगा। निम्नलिखित में से कौन सा कथन गलत है? केंद्रीय विद्युत प्राधिकरण सीईए के अनुसार वित्त वर्ष 2024 में राज्य ट्रांसमिशन उपयोगिताओं द्वारा ट्रांसमिशन लाइन के विस्तार के मामले में उत्तर प्रदेश सभी राज्यों में शीर्ष स्थान पर है, तो ये सही है, इनकरेक्ट नहीं है। फिर राष्ट्रीय दूरसंचार नीति अनुसंधान नवाचार और प्रशिक्षण संस्थान जो कि गाजियाबाद में है, इसने वैश्विक दूरसंचार और सूचना समाज दिवस मनाया था, तो ये भी सही है। तो आंसर यहाँ पर हो जाएगा नन ऑफ these, कोई भी इनकरेक्ट नहीं है। आंसर यहाँ पे हो जाएगा डी। 18 मई 2024 को वायुसेना के विशेष बल गरुड़ कमांडो के सफल परीक्षण के समापन समारोह का उत्सव मनाने के लिए मैरून बेरेट सेरेमोनियल परेड का आयोजन कहाँ पे किया गया था? तो गरुड़ कमांडो का जो ट्रेनिंग पीरियड पूरा हुआ था उसके बाद मरून बेरेट का आयोजन किया गया था बागपत में। ऑप्शन नंबर सी यहाँ पर सही है, बागपत। आगे बढ़ते हैं हम लोग। उत्तर प्रदेश के संबंध में निम्नलिखित में से कौन सा या कौन से कथन गलत है? उत्तर प्रदेश राज्य सरकार नागरिक उड्डयन क्षेत्र में दो बिलियन अमेरिकी डॉलर यानी कि सोलह हज़ार करोड़ रुपए से अधिक निवेश की योजना बना रही है, सही है। इसके बाद है कि उत्तर प्रदेश ने वर्ष 2024 में हुए लोकसभा इलेक्शंस के पाँचवें चरण में पूर्वांचल क्षेत्र में 14 कॉन्स्टिट्यूएंसी में छप्पन दशमलव शून्य सात परसेंट मतदान प्रतिशत देखा था, तो ये यहाँ पे गलत है। छठे चरण में एक्चुअली में चौदह निर्वाचन क्षेत्रों में चौवन दशमलव शून्य तीन प्रतिशत मतदान दर्ज किया गया था, तो सेकंड स्टेटमेंट इनकरेक्ट है। हमारा आंसर यहाँ पर हो जाएगा बी, बी यहाँ पे सही है, बी। बोस इंस्टीट्यूट कोलकाता और भारतीय प्रौद्योगिकी संस्थान कानपुर के प्रमुख वैज्ञानिकों द्वारा संयुक्त रूप से अध्ययन के अनुसार वायु प्रदूषण सुंदरबन के लिए एक बहुत बड़ा संकट साबित होगा। एक शीर्षक मतलब ये रिपोर्ट पब्लिश की गई है, acidity and oxidative potential of atmosphere aerosols over a remote mangroves ecosystem during the advection of anthropogenic plumes. ये जो रिपोर्ट है ये दोनों इंस्टीट्यूट ने मिलकर के तैयार की है। स्टडी रिपोर्ट तैयार करने में दो इंस्टीट्यूट शामिल है, बोस इंस्टीट्यूट और आईआईटी कानपुर। तो आंसर यहाँ पर सही हो जाएगा C, one and two both correct, C. निम्नलिखित में से किस जिले में स्थित उत्तर प्रदेश राज्य विश्वविद्यालय का नाम परिवर्तित कर गुरु जम्भेश्वर राज्य विश्वविद्यालय कर दिया है? तो मुरादाबाद में ये उत्तर प्रदेश state यूनिवर्सिटी है, इसका नाम बदल करके गुरु जम्भेश्वर राजकीय विश्वविद्यालय कर दिया जाएगा। यहाँ पर आंसर हो जाएगा ए, मुरादाबाद। गैंगेज डॉल्फिन के संबंध में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है? भारतीय वन्यजीव संस्थान की एक रिपोर्ट आई है, गंगा बेसिन में अभी 4000 से अधिक गंगा डॉल्फिन हैं, जिनमें 2000 से अधिक चंबल रिवर उत्तर प्रदेश में स्थित है। ये रिपोर्ट में कहा गया है। ये सही है, पहले तो ये कथन सही है। दूसरा कथन ये है कि डॉल्फिनों की सुरक्षा के लिए उत्तर प्रदेश सरकार ने चंबल में डॉल्फिन अभयारण्य घोषित किया है, जहाँ पर एक हज़ार एक सौ ग्यारह गैंगेज डॉल्फिन इस समय चंबल डॉल्फिन सेंचुरी में है। ये भी सही है।
तो दोनों स्टेटमेंट यहाँ पर सही हैं। आंसर यहाँ पे हो जाएगा सी, बोथ करेक्ट। और गंगा डॉल्फिन भारत का राष्ट्रीय जलीय जीव है और आपको बता दें कि state एक्वेटिक एनिमल उत्तर प्रदेश का गंगा डॉल्फिन है। State aquatic animal उत्तर प्रदेश राज्य का ये डॉल्फिन ही है, गैंगस डॉल्फिन। हालांकि state फिश यानी राजकीय मछली जो है ये इससे कंफ्यूज नहीं करिएगा कि ये डॉल्फिन है, राजकीय मछली अलग है, चितला है, चितला चितला ये जो है ये state फिश है, state एक्वेटिक एनिमल जो है ये डॉल्फिन है। आंसर यहाँ पे सी सही है। उत्तर प्रदेश के प्रयागराज में कौन से नंबर का रेल कोच रेस्टोरेंट उत्तर प्रदेश का शुरू किया गया है? तो ये छठा है उत्तर प्रदेश का रेल कोच रेस्टोरेंट। यहाँ पर आंसर हो जाएगा डी। अभी कहाँ पे पाँच हैं? लखनऊ में एक है रेल कोच रेस्टोरेंट, और झांसी में है, बरेली में, आगरा में, वाराणसी में। ऑप्शन नंबर डी यहाँ पे सही है। उत्तर प्रदेश राज्य में एक जुलाई 2024 से तीन नए कानून जो अभी भारतीय संसद ने लागू किए हैं, भारतीय न्याय संहिता, भारतीय नागरिक सुरक्षा संहिता और भारतीय साक्ष्य कानून, ये लागू कर दिए जाएंगे। तो फर्स्ट यहाँ पे सही है। चीफ मिनिस्टर योगी आदित्यनाथ जी ने कहा है कि फॉरेंसिक लैब सभी पिछहत्तर डिस्ट्रिक्ट में उत्तर प्रदेश में सेटअप किए जाएंगे। जो लखनऊ में इस समय जो फॉरेंसिक इंस्टीट्यूट है, इसकी सहायता से सभी डिस्ट्रिक्ट में एक एक फॉरेंसिक लैब सेटअप की जाएंगी। हमारा आंसर क्या हो जाएगा इसमें करेक्ट? डी यहाँ पे करेक्ट होगा, one two and three, D यहाँ पे सही है। उत्तर प्रदेश के अमेठी जिले के कितने रेलवे स्टेशनों का नाम बदला गया है? तो आठ रेलवे स्टेशन का नाम बदला गया है। ऑप्शन नंबर सी यहाँ पर सही है, सी। लखनऊ के गोमती रिवर फ्रंट की तर्ज पर उत्तर प्रदेश के किस जिले में गंगा पथ का निर्माण किया जा रहा है? बारह किलोमीटर लंबे गंगा पथ का निर्माण किया जा रहा है कहाँ पे? प्रयागराज में। यहाँ पर आंसर हो जाएगा ए, प्रयागराज, ए यहाँ पे सही है। उत्तर प्रदेश के प्रयागराज में यूपी दर्शन पार्क की तर्ज पर वेस्ट टू वंडर पार्क स्थापित किया जाएगा। यूपी दर्शन पार्क कहाँ पे है? राजधानी में है, आपको पता होना चाहिए, लखनऊ में यूपी दर्शन पार्क। निम्नलिखित में से कौन सा कथन गलत है? गूगल डूडल के द्वारा चार मई 2024 को भारत की पहली पेशेवर महिला पहलवान के रूप में जाने वाली जाने जाने वाली हमीदा बानो का डूडल जारी किया गया था। हमीदा बानो का जन्म नाइन्टीज मतलब नाइन्टी नाइनटीन हंड्रेड में के दशक में हुआ था अलीगढ़ में। तो पहला स्टेटमेंट यहाँ पे करेक्ट है। यमुना एक्सप्रेसवे इंडस्ट्रियल डेवलपमेंट विकास प्राधिकरण ने बिल्डिंग प्लान मैनेजमेंट सिस्टम नामक एक प्रणाली शुरू की है जो चौंतीस हज़ार से अधिक आवासीय भूखंड मालिकों को अनुमोदन के लिए अपनी भवन योजना ऑनलाइन जमा करने में सक्षम बनाती है। यानी कि अपना बिल्डिंग प्लान अप्रूवल के लिए ऑनलाइन सबमिट कर सकते हैं रेजिडेंशियल प्लॉट के owner building plan management system के द्वारा। तो यहाँ पर दोनों स्टेटमेंट सही है। तो इनकरेक्ट पूछा, इनकरेक्ट कोई नहीं होगा, आंसर यहाँ पे डी होगा, none of the above D.
तेरह मई 2024 को अंतर्राष्ट्रीय टेनिस परिसंघ आईटीएफ के जूनियर थर्टी टूर्नामेंट का आयोजन उत्तर प्रदेश के किस शहर में हुआ था? आईटीएफ का ये आईटीएफ जूनियर थर्टी टूर्नामेंट ये कहाँ शुरू हुआ था? लखनऊ से। यहाँ पर आंसर हो जाएगा सी, लखनऊ। हाल ही में पर्यावरण पर्यावरण मंत्रालय ने उत्तर प्रदेश के किस जिले में डिफेंस कॉरिडोर बनाने की अनुमति दे दी है? डिफेंस कॉरिडोर को यहाँ पर एनवायरनमेंट मिनिस्ट्री मिनिस्ट्री से अप्रूवल प्राप्त हो चुका है। यहाँ पर ड्रोन्स, हेलीकॉप्टर्स, कैनन्स और एम्यूनिशंस बनाए जाएंगे। ये साठ हेक्टेयर की जो लैंड है खुटरिया नामक विलेज में करवी चित्रकूट में बनेगा। तो आंसर यहाँ पर सही हो जाएगा ए, डिफेंस कॉरिडोर यहाँ पर बनेगा चित्रकूट में। उत्तर प्रदेश का पहला इको फ्रेंडली कॉरिडोर किस जिले में बनेगा? बदायूं रोड पर बनेगा बरेली में। उत्तर प्रदेश का पहला इको फ्रेंडली कॉरिडोर, आंसर यहाँ पे सी सही होगा।